हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं बच्चों? तो आज हम आपके लिए एक one shot लेकर के आए हैं LOCOMOTION and MOVEMENT चैप्टर पे। चैप्टर इलेवेंथ NCERT में है, zoology में ह्यूमन फिजियोलॉजी के अंदर आता है। और ये चैप्टर क्योंकि थोड़ा छोटा सा है, हम जानते हैं वेटेज भी बहुत ज्यादा नहीं है, यूजुअली होता है कि एक या दो क्वेश्चन आते हैं, तो आप में से कुछ बच्चे इस चैप्टर को एकदम लास्ट मोमेंट के लिए छोड़ के रखते हैं कि भाई ठीक है लास्ट में पढ़ लेंगे। चैप्टर के अंदर दो चीजें आती हैं, एक तो अपने को पढ़ना होता है MUSCLES के बारे में और दूसरा बच्चों हम यहां बात करते हैं स्केलेटन के बारे में। तो अभी हम फिलहाल MUSCLES के बारे में बात कर रहे होंगे। सो लेट्स बिगिन। देखिए यहां मैंने दो टर्म लिख के रखी है, एक टर्म है मेरे पास LOCOMOTION और दूसरी टर्म है बच्चों मेरे पास MOVEMENT। इन दोनों टर्म्स में अंतर क्या होता है, तो पहले उस अंतर को अपन समझें, क्योंकि आप देखिए NCERT में बहुत माइन्यूट चीजों पे ध्यान देते जाना है। NCERT ने यहां बीच में क्या लगाया है, एंड लगाया है, और नहीं लगाया। एंड लगाने का मतलब ही होता है कि दोनों चीजें अलग-अलग हैं। अगर ये सेम होती तो फिर यहां पे एंड की बजाय और लगा होता। तो सबसे पहले समझते हैं कि MOVEMENT क्या होता है। तो MOVEMENT को अगर हम देखें तो ये MOVEMENT बेटा पाया जाता है in case of all living organism, यानी कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं इन सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर क्या मौजूद होता है बच्चों, MOVEMENT प्रेजेंट है। अब MOVEMENT का मतलब क्या हुआ? <clears throat> तो किसी भी ऑर्गेनिज्म की बॉडी में किसी भी सब्सटेंस का एक जगह से दूसरी जगह जाना MOVEMENT कहा जाता है। या अगर ऑर्गेनिज्म अपनी ही जगह पर है और ऑर्गेनिज्म अपने किसी बॉडी पार्ट को मूव करा रहा है तो इसे MOVEMENT कहा जाता है। लाइकवाइज मैं भी यहां खड़ा हूं और मैंने अपने हाथ मूव कराए तो ये चीज क्या कही जाती है, MOVEMENT कही जाती है। यानी कि क्या MOVEMENT में कोई फाइनल डिस्प्लेसमेंट होता है? नहीं, MOVEMENT में कोई फाइनल डिस्प्लेसमेंट नहीं होता। मैंने आपसे कहा टर्म्स को बहुत ध्यान से पढ़ते जाएंगे। यहां पर देखें NCERT ने क्या लिखा है, ऑर्गेनिज्म लिखा है, एनिमल नहीं लिखा। मतलब कि MOVEMENT किसके अंदर पाया जाता है, सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर। भाई जब लिविंग ऑर्गेनिज्म की बात आती है तो सबसे सिंपल आप जो सोच सकते हैं वो प्रोकैरियोट होंगे, बैक्टीरिया है। भाई वहां भी तो जो साइटोप्लाज्म होगा सेल में, उस साइटोप्लाज्म के अंदर साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग हो ही रही होगी ना। तो यहां पर हमने कहा कि MOVEMENT जो है इसका आपको सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म जो दिखाई देता है, ये सिंपलेस्ट फॉर्म आपको यहां पर दिखता है कि साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग हो रही होती है।
साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग का मतलब क्या हुआ कि साइटोप्लाज्म अपनी जगह पर स्टेगनेंट तो है नहीं, साइटोप्लाज्म एक प्लेस से दूसरे प्लेस पर मूव कर रहा है। जब अगर सेल के अंदर ही साइटोप्लाज्म का जो MOVEMENT हो रहा है तो उस MOVEMENT को ही क्या कहा गया है, साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग कहा गया है। तो ये सबसे सिंपलेस्ट टाइप का MOVEMENT है जो कि लिविंग ऑर्गेनिज्म के अंदर पाया जाता है। नाउ दूसरी टर्म पे आते हैं। <clears throat> टर्म आती है अपने पास लोकोमोशन। अब जो लोकोमोशन टर्म है वो आपका क्या बताती है, तो locomotion are such movement, locomotion ऐसे MOVEMENT हैं जिनके अंदर इन्वॉल्व हो, तो अपन ने कहा कि सच MOVEMENT विच इन्वॉल्व डिस्प्लेसमेंट, तो जिनके अंदर बच्चों डिस्प्लेसमेंट अगर होता हो तो ऐसे MOVEMENT को अपन क्या बोलते हैं, लोकोमोशन कहते हैं। नाउ डिस्प्लेसमेंट का मतलब क्या हुआ, तो अगर हम यहां पर देखें कि डिस्प्लेसमेंट का मतलब हुआ, जैसे मान लो अगर मैं यहां पे खड़ा हूं, मैंने क्या किया, अपने एक पैर को, ऑब्वियसली अभी आपको इस कैमरे में नहीं दिखाई दे रहा होगा, क्लासरूम में हम ज्यादा बेहतर देख पाते, तो अगर मैंने अपने एक लेफ्ट लेग को मान लो मैं यहां से यहां तक ले गया, फिर लौट के यहां तक आ गया, क्या MOVEMENT हुआ? तो हमने कहा भाई देखो MOVEMENT हुआ, पर क्या डिस्प्लेसमेंट हुआ? नहीं। अब मैंने क्या किया, पहले अपने लेफ्ट लेग में MOVEMENT कराया, फिर राइट लेग में MOVEMENT कराया। मैं अपनी ओरिजिनल जिस लोकेशन पे खड़ा था वहां से मैं इधर आ गया, क्या डिस्प्लेसमेंट हुआ? तो हमने कहा डिस्प्लेसमेंट हुआ। तो ऐसे MOVEMENT जिनके अंदर डिस्प्लेसमेंट होता हो, जो ऑर्गेनिज्म है वो एज अ होल एक जगह से दूसरी जगह पर पहुंच जाता हो, तो उन मूवमेंट्स को आप क्या बोलते हैं, लोकोमोशन कहते हैं। तो अब यहां पर देखें जो लोकोमोशन है ये पाया जाता है only in case of animals. ये केवल किसके अंदर पाया जाता है बच्चों, एनिमल्स में पाया जाता है। यानी कि ध्यान देंगे, MOVEMENT के बारे में जब मैंने कहा तो मैंने कहा कि सारे ऑर्गेनिज्म में है, जबकि लोकोमोशन में मैंने कहा कि ये किसके अंदर होता है, एनिमल्स के अंदर होता है। यानी कि एनिमल्स विलिंगली अपनी इच्छा से एक जगह से दूसरी जगह जा सकते हैं। हालांकि हम जानते हैं कुछ एनिमल्स सेसाइल भी होते हैं, पर जितने भी एनिमल हैं बच्चों उनकी लाइफ की कोई ना कोई स्टेज ऐसी जरूर होती है जो कि मोटाइल होगी। मतलब किसी भी एनिमल में ऐसा कभी नहीं होता कि एनिमल की लाइफ की सारी स्टेज सेसाइल हो, सारी एक ही जगह पे बनी रहे, नहीं रहेंगी भाई। एनिमल जो है उसका डिस्पर्सल हो ही नहीं पाएगा ना। डिस्पर्सल होने के लिए जरूरी है कि जो एनिमल है वो अपनी ओरिजिनल लोकेशन से दूसरी जगह पे जाए। अब या तो एडल्ट खुद जाता हो <clears throat> या फिर दूसरी पॉसिबिलिटी यह है कि यहाँ लार्वा वगैरह कुछ बने और वो जो लार्वा है ये यहाँ पर अगर मु-, अ, MOVEMENT कर रहा हो या लोकोमोशन करे। तो हमने कहा कि लोकोमोशन किसके अंदर होगा? एनिमल्स में, जबकि MOVEMENT सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म में। अगली बात एनसीईआरटी की एक लाइन समझेंगे। एनसीईआरटी एक लाइन लिखती है जहाँ पर एनसीईआरटी कहती है कि जो लोकोमोटरी स्ट्रक्चर है, these locomotory structures need not to be different, so they need not to be, uh, need not to be different from those involved in movement. यानी कि लोकोमोशन में जो स्ट्रक्चर काम आ रही है वो स्ट्रक्चर MOVEMENT में काम आने वाली स्ट्रक्चर से अलग हो, ऐसा जरूरी नहीं है। समझिएगा, अगर आप देखें तो अमीबा में सीडोपोडिया होता है, यही सीडोपोडिया अमीबा के अंदर लोकोमोशन के काम में आता है, और ये जो सीडोपोडिया है यही सीडोपोडिया इस अमीबा के अंदर काम आ रहा होता है फूड को एनगल्फ करने के, फूड को कैप्चर करने के। जब फूड को कैप्चर किया तो ये क्या था? MOVEMENT था। जब अमीबा एक जगह से दूसरी जगह गया तो ये क्या था? लोकोमोशन था। ऐसे ही आप पैरामीशियम में देखिए, एनसीईआरटी एग्जांपल पैरामीशियम का कोट करती है कि पैरामीशियम में लोकोमोशन के लिए सिलिया पाए जाते हैं और यही सिलिया फूड को साइटोफेरिंक्स तक लेकर के आते हैं। तो क्या एनिमल में लोकोमोशन और MOVEMENT के लिए स्ट्रक्चर्स अलग-अलग होना जरूरी है? तो हम कहेंगे नहीं, इनका अलग-अलग होना जरूरी नहीं है। तो हमने यहाँ पे क्या कहा कि ये स्ट्रक्चर्स अलग-अलग नहीं होती। भाई अपने से याद रखो ना, हमारे अंदर <clears throat> जो MOVEMENT है, जैसे मैं बात करूँगा फूड के MOVEMENT के बारे में, यानी कि पेरिस्टालसिस कौन करा रहा है? मसल। और हमारे अंदर जो लोकोमोशन है ये भी किसने कराया? मसल ने। क्या ये दोनों स्ट्रक्चर अलग-अलग थी? नहीं, दे वर सेम स्ट्रक्चर्स। अब आगे देखिए, एनसीईआरटी की एक और इंपॉर्टेंट लाइन है जिसको मैं यहाँ कोट करूँगा। एनसीईआरटी यहाँ पर एक और बात कहती है कि all locomotions are MOVEMENT. NCERT ने क्या कहा बच्चों? All locomotions are MOVEMENT, but all movements are not locomotion.
But all movements are not locomotion. तो एनसीईआरटी अगली बात यह कहती है, इस लाइन को जरा अच्छे से समझेंगे। क्या कहा एनसीईआरटी ने? कहा कि जितने भी लोकोमोशन होते हैं वो सारे लोकोमोशन तो मूवमेंट होते हैं। जितने भी लोकोमोशन होते हैं वो सारे लोकोमोशन तो मूवमेंट है। समझिएगा, मैं यहाँ से उधर की तरफ जा रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ? लोकोमोशन। क्या ये लोकोमोशन मेरे लिम्ब मसल में मूवमेंट के बिना पॉसिबल था? नहीं। तो जितने भी लोकोमोशन होते हैं वो सारे मूवमेंट होते हैं, पर सारे मूवमेंट लोकोमोशन नहीं होते। मैंने अपनी आर्म के अंदर मूवमेंट कराया, पर क्या इससे लोकोमोशन हुआ? नहीं। तो हमने क्या कहा, जितने भी लोकोमोशन होते हैं वो सारे मूवमेंट हैं, पर जितने मूवमेंट होते हैं वो सारे लोकोमोशन नहीं होते। ये बात अपने को बहुत अच्छे से याद रख लेनी है। इस चीज पर हो सकता है कि कुछ क्वेश्चन फ्रेम करके दिया जाए। अब बच्चों हम बढ़ते हैं अपने आगे वाले पार्ट की तरफ, जहाँ पे एनसीईआरटी बात करती है कि अपनी बॉडी में यानी कि human body के अंदर कौन-कौन से टाइप के मूवमेंट्स पाए जाते हैं। तो जरा उसके बारे में देख लेते हैं। सो हम बात करेंगे about type of movement in human body. तो human body में कौन-कौन से टाइप के मूवमेंट पाए जाते हैं? तो human body में जब एनसीईआरटी डिफाइन करती है बेटा टाइप ऑफ मूवमेंट, तो यहाँ एनसीईआरटी लिखती है कि थ्री टाइप है। इसके टाइप कितने हैं? थ्री टाइप्स हैं। तो कहा कि जो मूवमेंट human body के अंदर होते हैं, ये मूवमेंट कितने टाइप के हो रहे हैं बच्चों? तीन टाइप के मूवमेंट होते हैं। अब ये तीन टाइप के मूवमेंट कौन-कौन से हैं? तो देखिए, सबसे पहला जो मूवमेंट होता है ये हो गया आपका अमीबॉइड। तो फर्स्ट टाइप ऑफ मूवमेंट कौन सा रहेगा यहाँ पर? Amoeboid movement. Amoeboid movement का मतलब क्या हुआ? <clears throat> जब अगर ये मूवमेंट अमीबा के सिमिलर हो तो इस मूवमेंट को आप क्या कहेंगे? Amoeboid movement. अगर ये मूवमेंट अमीबा के सिमिलर है तो इस मूवमेंट को आप क्या कहेंगे? अमीबॉइड मूवमेंट कहेंगे। अमीबा में मूवमेंट किसके थ्रू होता है? तो हम जानते हैं कि अमीबा में फॉर्मेशन किसका होता है बच्चों? सीडोपोडिया। तो यानी कि अमीबॉइड मूवमेंट वो मूवमेंट है जिसके अंदर फॉर्मेशन किसका हो रहा हो? सीडोपोडिया का फॉर्मेशन हो। और सीडोपोडिया का फॉर्मेशन करता कौन है? तो यह एनसीईआरटी कहती है कि सीडोपोडिया का फॉर्मेशन करता है माइक्रोफिलामेंट। कौन करता है फॉर्मेशन? माइक्रोफिलामेंट। अब देखिए, हमने साइटोस्केलेटन के अंदर माइक्रोट्यूब्यूल और माइक्रोफिलामेंट के बारे में पढ़ा है सेल biology के अंदर।
जहाँ पे हम जानते हैं कि एक्टिन और मायोसिन प्रोटीन जो है या कॉन्ट्रेक्टाइल प्रोटीन, ये पाई जाती है माइक्रोफिलामेंट में, माइक्रोट्यूब्यूल में नहीं होती है। एनसीईआरटी को यहाँ बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। एनसीईआरटी नाम माइक्रोफिलामेंट का लेती है, माइक्रोट्यूब्यूल का नाम नहीं लेती है। तो हम यहाँ पर कभी नहीं कहेंगे कि माइक्रोट्यूब्यूल की वजह से है, ये किसकी वजह से होता है? माइक्रोफिलामेंट की वजह से होता है। तो भाई सीडोपोडिया का फॉर्मेशन हुआ, उसके थ्रू अगर मूवमेंट हो रहा है तो ऐसे मूवमेंट को आप क्या कहेंगे? अमीबॉइड मूवमेंट कहेंगे। हमारी बॉडी में कहां-कहां पर अमीबॉइड मूवमेंट पाया जाएगा? तो एनसीईआरटी यहां बच्चों एग्जांपल में पहला लेती है ल्यूकोसाइट। क्या लिया एग्जांपल में? ल्यूकोसाइट, जिसको अपन कॉमनली क्या बोलते हैं? डब्ल्यूबीसी। बताओ जरा डब्ल्यूबीसी का फुल फॉर्म क्या होता है, पूरा नाम क्या है? White blood cell. तो ये जो डब्ल्यूबीसी है इसके अंदर एक प्रॉपर्टी पाई जाती है ना, डायपेडेसिस। डायपेडेसिस का मतलब है कि डब्ल्यूबीसी ब्लड वेसल को क्रॉस करके जा सकती है, ब्लड वेसल से बाहर भी जा सकती है और ब्लड वेसल के अंदर भी आ सकती है। तो अगर ये मूवमेंट हो रहा है तो इसे कौन परफॉर्म करा रहा है? तो अपन कहते हैं कि परफॉर्म हो रहा है with the help of pseudopodia. यहीं पर आप देखें ल्यूकोसाइट के अलावा आप इसके अंदर बच्चों नाम ले सकते हैं मैक्रोफेज का। किसका नाम ले सकते हैं? मैक्रोफेज। यही डब्ल्यूबीसी में आती है मोनोसाइट। मोनोसाइट जब टिश्यू स्पेसेस में चली जाती है तो टिश्यू स्पेस में पहुँच करके यही मोनोसाइट फॉर्मेशन कर देती है मैक्रोफेज का। तो जो मैक्रोफेज है वो कहां पाई जा रही है? टिश्यू स्पेस में। बट फंडामेंटली है क्या? डब्ल्यूबीसी ही है ना, तो इसी के जैसी प्रॉपर्टी शो करेगी। मोनोसाइट, जो मैक्रोफेज है, ये मैक्रोफेज आपने हेल्थ एंड डिजीज के अंदर पढ़ा है, जहाँ पर सेलुलर बैरियर के बारे में हम बात करते हैं तो हम फैगोसाइटिक सेल की बात करते हैं। तो जो मैक्रोफेज है ये क्या कर रहा है बच्चों? फैगोसाइटोसिस किया इसने। यहीं पर हमने कहा कि हमारे पास जो ल्यूकोसाइट यानी कि डब्ल्यूबीसी है, तो ये ल्यूकोसाइट या डब्ल्यूबीसी जो है इसके अंदर मैंने कहा कि एक मूवमेंट होता है जिसको अपन नाम क्या देते हैं बच्चों? डायपेडेसिस कहा जाता है। डायपेडेसिस का मतलब क्या हुआ? ब्लड वेसल के अंदर और बाहर आने जाने की एबिलिटी को आप क्या बोलते हो? डायपेडेसिस। अच्छा, अगर यहीं पर कहीं भी आपको अगर डाउट आ रहा हो तो आप अभी इस लाइव वीडियो में ही कमेंट बॉक्स के अंदर आप लिख सकते हैं। और मैं जरा उतना ज्यादा टेक सेवी आदमी नहीं हूं, तो मैं एक बार जरा यूट्यूब पे एक बार जरा निकाल लेता हूं कि भाई कहाँ वीडियो चल रहा है। सो, अगर आपके कुछ कमेंट्स होंगे तो उनको भी एक बार देख लिया जाएगा। सो, <clears throat> चलिए सो बच्चों अब आगे देखते हैं। देखिए आगे अगर हम बात करें तो अमीबॉइड मूवमेंट के बाद सेकेंड टाइप ऑफ मूवमेंट जो आता है इसको अपन कहते हैं सिलियरी। तो अगला मूवमेंट कौन सा हुआ? Ciliary movement. सिलियरी मूवमेंट का मतलब हुआ कि अगर ये मूवमेंट हो रहा है with the help of cilia, अगर इस मूवमेंट को कौन करा रहा है? सिलिया अगर इस मूवमेंट को कराता है तो इस मूवमेंट को क्या कहा जाता है? सिलियरी मूवमेंट कहा जाता है। कौन करा रहा है? सिलिया। ध्यान से बताएंगे मुझे, सिलिया का नंबर ऑर्गेनिज्म में जैसे कि पैरामीशियम में एक होता है या अनेक होता है? तो बताओ सिलिया एक है या अनेक? तो अपन क्या कहते हैं? सिलिया का नंबर अनेक होता है, बहुत सारे सिलिया पाए जाते हैं। तो कई सारे सिलिया मिलकर के कोऑर्डिनेटेड फैशन में मूव करें, कोऑर्डिनेटेड फैशन में बीट करें, और इनके बीट करने की वजह से अगर ऑर्गेनिज्म में मूवमेंट या लोकोमोशन हो रहा है तो हम उसे क्या बोलते हैं? सिलियरी कहते हैं। हमारी बॉडी में कहां पाया जाता है? तो हमारी बॉडी में देखें सबसे पहला ये पाया जाता है बेटा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में। ये कहां पर मौजूद है? रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट के अंदर प्रेजेंट है। रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट का मतलब है कि आप यहां बात कर रहे हैं ट्रैकिया के बारे में, आप बात कर सकते हैं ब्रोंकी के बारे में, और आप बात कर सकते हैं ब्रोंकियोल के बारे में। तो ट्रैकिया है, ब्रोंकी है, ब्रोंकियोल्स हैं, यहां तक पाया जाता है सिलिया। अब ध्यान देंगे, मैं एनिमल टिश्यू यहां लेकर के आने वाला हूं। यहां देखिए ट्रैकिया और ब्रोंकी पर अगर आप बात करते हैं तो मौजूद होती है pseudo stratified ciliated columnar glandular epithelia. कौन सा एपिथेलिया था? Pseudo stratified ciliated columnar glandular epithelia था। तो यहां पर अपन ने कहा सिलिया प्रेजेंट। अब ध्यान देंगे, एनसीईआरटी जब बेटा सिलिएटेड कॉलमनर एपिथेलियम का एग्जाम्पल कोट करती है तो वहां एनसीईआरटी ब्रोंकी नहीं लिखती है, एनसीईआरटी ने क्या लिखा है? ब्रोंकियोल। तो ब्रोंकियोल पे अपन ध्यान रखेंगे कि यहां कौन सी पाई जाएगी? सिलिएटेड कॉलमनर एपिथेलिया पाई जाती है। तो यहां पर सिलिएटेड कॉलमनर है। अब भाई यहां जो सिलिया है इनका काम क्या है? तो अपन ने जो एयर इनहेल करी उस एयर के अंदर डस्ट पार्टिकल भी मौजूद है, पैथोजेंस भी प्रेजेंट है। अब इस एयर को क्लियर करना या इसको फिल्टर करना हमारे रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में कंडक्शन वाले पार्ट का काम होता है। अब कंडक्शन पार्ट जब इसे क्लियर करता है, इसको जब साफ कर रहा होता है, तो कंडक्शन पार्ट का तरीका क्या है कि उसके पास म्यूकस की कोटिंग है। भाई इस म्यूकस के अंदर ये डस्ट पार्टिकल पैथोजन जाकर के ट्रैप हो गए।
अब ये जो म्यूकस है इसको सिलिया क्या करेगा, बाहर निकालेगा। तो यानी कि सिलिया अब यहां पर बीट करेगा अपवर्ड, ऊपर की तरफ बीट करेगा। सिलिया के ऊपर की तरफ बीट करने से ये डस्ट पार्टिकल लेडन जो म्यूकस है ये ऊपर की तरफ आया, और इस म्यूकस के ऊपर की तरफ आने के बाद जब ये आ जाता है अपने लगभग ग्लॉटिस वाले लेवल पर, तो हम इसे या तो स्पिट आउट कर देते हैं या हम इसे स्वेलो कर जाते हैं। तो यहां पर इसने क्या किया, जो डस्ट पार्टिकल पैथोजेंस वगैरह आए थे उनको क्लियर किया। यहीं पर यह मौजूद होता है बच्चों फैलोपियन ट्यूब पर। सिलिया और कहां पाया जाता है, फैलोपियन ट्यूब पर पाया जाता है। फैलोपियन ट्यूब यानी कि ओविडक्ट, फैलोपियन ट्यूब या ओविडक्ट में हम जानते हैं कि इसके अंदर अलग-अलग पार्ट पाए जाते हैं। पहला इन्फंडिबुलम वाला पार्ट, बीच में एम्पुला, इधर की तरफ यूट्रस की तरफ वाले पार्ट को आप इस्थमस कह देते हैं। तो यहां पर ये जो पार्ट्स हैं इनमें अंदर की तरफ क्या प्रेजेंट है, सिलिया प्रेजेंट। अब जो सिलिया है यहां पे ओवरी लोकेटेड है। ओवरी से जो ओवम आया वो ओवम पहले आया सीलोम में, सीलोम से कहां गया, इसने एंटर कहां पे किया, सबसे पहले इन्फंडिबुलम वाले पार्ट पर, फिर कहां पहुंचा, एम्पुला पर, एम्पुला के बाद जाकर के कहां पहुंचेगा, इस्थमस वाले पार्ट पर। तो यानी कि ओवम MOVEMENT कर रहा है, हाँ ओवम के अंदर MOVEMENT हो रहा है, ठीक, पर क्या ओवम खुद MOVEMENT कर रहा है? नहीं, ओवम खुद से MOVEMENT नहीं कर रहा है। ओवम को अगर मैं कहूं तो क्या ओवम खुद से मूव करता है? नहीं, ओवम खुद से मूव नहीं करता। पर क्या ओवम स्टेशनरी है? नहीं, ओवम स्टेशनरी भी नहीं है, यानी कि खुद मोटाइल भी नहीं है और स्टेशनरी भी नहीं है। दोनों बातों को समझिएगा। क्या ओवम यहां से यहां तक खुद आया? नहीं। क्या ओवम यहां से यहां तक आया? हां। लेकर के कौन आया? सिलिया। तो अपन ने क्या कहा कि ओवम ना तो स्टेशनरी है और ना ही खुद से मोटाइल है, इसके अंदर MOVEMENT कौन करा रहा है? सिलिया। तो अपन ने कहा फैलोपियन ट्यूब पर जो सिलिया पाए जाते हैं, ये सिलिया क्या कराएंगे बेटा? तो इनका काम होता है MOVEMENT ऑफ ओवम। तो इनका काम क्या रहेगा? MOVEMENT ऑफ ओवम इनका काम होता है। अब देखिए <clears throat> ciliary के बाद तीसरे टाइप का MOVEMENT जो हमारे अंदर सबसे ज्यादा कॉमन है, ये MOVEMENT अपना आ जाता है मस्कुलर। तो अपनी बॉडी में सबसे कॉमनली जो MOVEMENT पाया जाता है वो कौन सा रहेगा? मस्कुलर MOVEMENT, जो हमें अपनी बॉडी में सबसे ज्यादा दिखाई देता है। चाहे हम अपने हाथ पैरों की बात करें या हम अपने, अ, लंग्स के MOVEMENT की हम बात करें या एलिमेंट्री कैनाल में फूड के MOVEMENT के बारे में हम बात करें या अपने अंदर ब्लड के सर्कुलेशन के बारे में हम बात करें, ये सारे MOVEMENT कौन लेकर के आ रहा है? तो ये सारे MOVEMENT लेकर के आती है MUSCLES. तो यानी कि जो मस्कुलर MOVEMENT है वो हमारे अंदर सबसे ज्यादा डोमिनेंट है, हमारे अंदर सबसे ज्यादा दिखाई देने वाला MOVEMENT कौन सा है? मस्कुलर MOVEMENT. तो आपने कहा कि साहब ये तीन टाइप का हुआ। अब NCERT इसके अलावा एक और टाइप लिखती है जिसके बारे में बात की है कि यह है फ्लैजिलर।
एनसीईआरटी ने बच्चों एक और कौन सा लिखा? फ्लैजिलर। ठीक, एनसीईआरटी ने क्या किया, पहले तीन टाइप एक्सप्लेन कर दिए, फिर अगला सेक्शन जहाँ से MUSCLES के बारे में बात करना शुरू किया वहाँ शुरुआत में फ्लैजिला के बारे में लिखा है। अब देखो एक कंफ्यूजन उत्पन्न होता है। कंफ्यूजन कहाँ उत्पन्न होता है कि अगर हम जब एनसीईआरटी पढ़ रहे हैं तो पहले एनसीईआरटी ने क्या लिखा कि कितने टाइप का होता है, तीन। अब यहाँ एनसीईआरटी जब समझा रही है तो तीन के बाद चौथा कौन सा लिख रही है, फ्लैजिलर। तो अब हम कहेंगे कि भाई एनसीईआरटी ने वहाँ पे लिखा था तीन, यहाँ एक्सप्लेन करते टाइम ये चौथे टाइप का लिखा। तो मैं तुमसे ये कहूँगा कि क्या एनसीईआरटी ने थ्री टाइप लिखने के बाद ओनली लगाया था? लगाया क्या? नहीं ना। जब ओनली नहीं लगाया तो तुम अपने मन से क्यों लगा रहे हो? एनसीईआरटी ने बस यही कहा ना कि तीन टाइप का होता है। हाँ भाई ठीक है, तीन टाइप का होता है। जब भी हमसे कहा जाएगा कितने टाइप का होता है, हम कहेंगे कि तीन टाइप का होता है। पर अगर हमसे कहा जाए कि क्या फ्लैजिलर MOVEMENT हमारे अंदर होता है, हाँ। फ्लैजिलर MOVEMENT कहाँ पाया जाता है, तो ये फ्लैजिलर MOVEMENT बेटा मौजूद होता है स्पर्म के अंदर। आपने ह्यूमन रिप्रोडक्शन के अंदर स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्म या स्ट्रक्चर ऑफ स्पर्मेटोजोआ पढ़ा है। स्पर्म का सबसे लंबा पार्ट इसका टेल होता है। जो टेल वाला पार्ट है वहाँ पर कौन मौजूद है, फ्लैजिला। अब देखिए क्या ये फ्लैजिला पूरी तरीके से प्लाज्मा मेम्ब्रेन से कवर्ड है? डायग्राम याद करना। नहीं, ये पूरी तरह प्लाज्मा मेम्ब्रेन से कवर्ड नहीं होता, इसका लास्ट वाला पार्ट फ्री होता है। तो ये जो फ्लैजिला है ये स्पर्म के अंदर MOVEMENT करा रहा है। तो अब ध्यान दें, जब भी मैं कहूँगा कि ओवरऑल कितने तरीके के MOVEMENT हमारे अंदर पाए जाते हैं, तो हम कहेंगे कि ओवरऑल हमारे अंदर MOVEMENT कितने टाइप के होते हैं बच्चों, चार। फिर जब भी कहा जाएगा कि मेनली कितने टाइप के होते हैं, तो हम कहेंगे मेनली हमारे अंदर MOVEMENT होते हैं कितने टाइप के, तीन। तो यहाँ तक हमने बात की कि हमारी बॉडी में टाइप ऑफ MOVEMENT कौन-कौन से होते हैं। अगर आपको ये टाइप ऑफ MOVEMENT वाली बात समझ में आ रही है तो फिर इसके आगे अपन बात करेंगे, अ, अबाउट MUSCLES. तो एक बार मैं देख लेता हूँ कि क्या किसी बच्चे ने आगे कोई क्वेश्चन वगैरह कुछ पूछा है या क्या कहानी है। सो, हम्म, चलिए, सो अब बढ़ते हैं अपन आगे। अगले पोर्शन पे जब हम आते हैं तो हम बच्चों अब बात करेंगे MUSCLES के बारे में ना। तो जरा देखें, अपन बात करने वाले हैं अबाउट MUSCLES. सबसे पहले NCERT कहती है कि जो MUSCLES है इनका ओरिजिन कैसा होता है, मीसोडर्मल। तो मसल के बारे में कहा कि मसल का ओरिजिन कैसा रहेगा बच्चों, मीसोडर्मल ओरिजिन होता है। तो सबसे पहली बात, MUSCLES का ओरिजिन कैसा हुआ, मीसोडर्मल। मीसोडर्मल ओरिजिन से मतलब क्या है, तो हम जानते हैं कि गैस्ट्रुला स्टेज में तीन जर्म लेयर बनती है, एक्टोडर्म, मीसोडर्म, एंडोडर्म। ये तीनों जर्म लेयर से ही हमारी बॉडी के अलग-अलग टिश्यूज का, अलग-अलग ऑर्गन्स का फॉर्मेशन होता है। इसमें से हमारी मसल किससे डेवलप होती है, तो हम कहेंगे कि हमारी MUSCLES का जो डेवलपमेंट होता है वो मीसोडर्म से होता है, यानी कि मस्कुलर टिश्यू का ओरिजिन कैसा रहेगा बच्चों, मीसोडर्मल। अगली बात NCERT कहती है कि ये जो MUSCLES हैं they form almost 40 to 50%, 40 to 50% of body weight बनाती है। तो एक मिनट देखिए, यहां हमने कहा कि जो MUSCLES हैं ये बना रही हैं 40 टू 50% ऑफ बॉडी वेट। तो हमारा जो टोटल बॉडी वेट है उसका कितना बनाती है, 40 टू 50%। ध्यान रखें, आप पता है zoology या biology आप मोस्टली रट रहे होते हैं, इसलिए रटते हैं क्योंकि आप चैप्टर्स को कनेक्ट करके नहीं पढ़ते, आप ढूँढने की कोशिश नहीं करते हैं कि इससे आसपास का रेफरेंस कहां क्या दिया हुआ है। तो आप ध्यान दें, MUSCLES के बारे में NCERT ने एनिमल टिश्यू में भी दिया हुआ है, वहीं से हम एक चीज कोट करेंगे। आप देखिए कनेक्टिव टिश्यू में NCERT लिखती है कि connective tissue is most abundant tissue in human body. Connective tissue में क्या कहा, most abundant tissue in human body. और मसल के अंदर क्या कह रही है कि ये हमारे बॉडी वेट का लगभग कितना बनाते हैं, 40 टू 50% बनाते हैं। नाउ अगर कोई टिश्यू सबसे ज्यादा अबंडेंट है तो कोई दूसरा टिश्यू उससे ज्यादा बॉडी वेट कैसे बना सकता है? दो अलग-अलग कंट्रोवर्शियल बातें हो गई ना। कनेक्टिव टिश्यू में आपने कहा कि 42, अ, जो है मोस्ट अबंडेंट है, और मस्कुलर में आप कह रहे हैं कि 40 टू 50% ऑफ बॉडी वेट बनाता है। तो इस पूरी कहानी को कुछ ऐसे समझो, अगर आपके पास 1 किलोग्राम ऑफ आयरन हो, 1 किलो आयरन यानी कि लोहा हो, और 1 किलो आपके पास कपास हो यानी कि कॉटन हो, तो वॉल्यूम वाइज ज्यादा कौन होगा, कॉटन।
और अगर अपन बात करें वेट वाइज क्या दोनों बराबर हैं, तो हाँ। तो कनेक्टिव टिश्यू में क्या होता है कि बीच-बीच में स्पेसेस पाए जाते हैं, तो उसका वेट उतना ज्यादा नहीं होता, तो इस वजह से वॉल्यूम का ज्यादा बड़ा पोर्शन बनाता है। पर वेट वाइज अगर हम बात करेंगे तो ज्यादा कौन रहेगा, तो अपन ने कहा मस्कुलर टिश्यू ज्यादा पाया जाता है। तो हमारे अंदर बॉडी वेट में के वाइज अगर हम बात करते हैं तो बॉडी वेट का सबसे ज्यादा पार्ट कौन बनाता है, मस्कुलर टिश्यू। अब अगली बात आती है कि ये जो MUSCLES हैं, इन MUSCLES की अपनी कुछ होती हैं प्रॉपर्टीज। तो मैंने क्या कहा बच्चों कि MUSCLES की अपनी प्रॉपर्टीज हैं। प्रॉपर्टीज का मतलब हुआ कि जो मस्कुलर टिश्यू है उसके अपने कुछ कैरेक्टर्स होते हैं। कौन-कौन से कैरेक्टर्स हैं उनको जरा एक बार देख लिया जाए। अगर हम देखते हैं मस्कुलर टिश्यू के कैरेक्टर्स को, तो सबसे पहली प्रॉपर्टी में हमें यहां पे मिलता है, इसके अंदर होती है एक्साइटेबिलिटी। तो पहली प्रॉपर्टी को मैंने क्या कहा बच्चों, एक्साइटेबिलिटी कहा। अब आप ध्यान दें, एक्साइटेबिलिटी का मतलब है कि अगर स्टिमुलस मिलेगा, बाहर कहीं से सिग्नल मिलेगा, तो सिग्नल मिलने पर ये मसल एक्टिवेट हो जाएंगी, MUSCLES अपना काम करने लगेंगी। इसी प्रॉपर्टी को आपने क्या कहा है, एक्साइटेबिलिटी कहा। तो एक्साइटेबिलिटी का मतलब क्या हुआ कि जैसे ही सिग्नल मिलेगा MUSCLES अपना काम करना स्टार्ट कर देते हैं। अब ध्यान देंगे, मैंने आपसे कहा ना चैप्टर्स को कोरिलेट करो। नर्वस सिस्टम वाले चैप्टर में आप ध्यान दें, जब NCERT generation and conduction of nerve impulse आपको पढ़ाती है तो वहां एनसीईआरटी कहती है कि neuron is excitable as its plasma membrane is in polarised state. तो इसका मतलब हुआ कि अगर ये मसल एक्साइटेबल है तो इसका मतलब हुआ कि मसल की प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी तो पोलराइज्ड स्टेट में होनी चाहिए, तभी तो एक्साइटेबल है। तो हमने कहा कि एक्साइटेबिलिटी पाई जाती है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि इसकी जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होगी, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या रहेगा बच्चों, तो अपन ने कहा कि ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन एक्स, अ, जो है पोलराइज्ड होगी। तो मसल की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन बच्चों क्या होता है, पोलराइज्ड होती है। तो आपने कहा कि ये पोलराइज्ड है और इसके पोलराइज्ड होने की वजह से ही मस्कुलर टिश्यू के अंदर प्रॉपर्टी होती है एक्साइटेबिलिटी। एक्साइटेबिलिटी के बाद दूसरी प्रॉपर्टी आती है कॉन्ट्रैक्टिलिटी। तो अगली प्रॉपर्टी बच्चों कौन सी आ गई, कॉन्ट्रैक्टिलिटी आ गई। कॉन्ट्रैक्टिलिटी का मतलब है कि जब ये एक्टिवेट होंगे, जब इनको सिग्नल मिलेगा, तो सिग्नल मिलने पर मसल अपनी ओरिजिनल लेंथ के कंपैरिजन में छोटे हो जाते हैं।
क्योंकि सिग्नल मिलने पर अपनी ओरिजिनल लेंथ के कंपैरिजन में छोटे हो जाते हैं, तो इसी प्रॉपर्टी को आपने क्या कह दिया? कॉन्ट्रैक्टिलिटी कहा। तो पहली प्रॉपर्टी क्या हुई? एक्साइटेबिलिटी पाई जाती है। एक्साइटेबिलिटी के बाद दूसरी प्रॉपर्टी इनके अंदर क्या पाई गई? तो अपन ने कहा कि कॉन्ट्रैक्टिलिटी पाई जाती है। कॉन्ट्रैक्टिलिटी के बाद अब तीसरी प्रॉपर्टी मसल के अंदर होती है जिसको हम बोलते हैं एक्सटेंसिबिलिटी। तो अगली प्रॉपर्टी क्या हुई? Extensibility. Now what is meant by extensibility? तो एक्सटेंसिबिलिटी वर्ड का मतलब है कि muscles एक्सटेंसिबल है। मतलब कि मान लो एक मसल है जिसकी लंबाई इतनी है, अगर इस मसल को खींचा जाएगा तो खींचने पर मसल अपनी ओरिजिनल लंबाई के कंपैरिजन में थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, यानी कि ये एक्सटेंड हो सकती है। तो मसल न केवल अपनी ओरिजिनल लेंथ के कंपैरिजन में छोटी हो सकती है बल्कि ये एक्सटेंड भी हो सकती है, और एक्सटेंड होने की इसी प्रॉपर्टी को अपन क्या बोलते हैं? एक्सटेंसिबिलिटी कहा जाता है। तो हमने कहा कि पहली प्रॉपर्टी अपने पास क्या आई? एक्साइटेबिलिटी। दूसरी प्रॉपर्टी का नाम contractility, third is extensibility and fourth is elasticity. तो चौथी प्रॉपर्टी कौन सी आ गई बच्चों? इलास्टिसिटी। इलास्टिसिटी का मतलब हुआ कि मसल को इसकी ओरिजिनल लेंथ से चाहे आप छोटा कर दो, चाहे ओरिजिनल लेंथ से बड़ा कर दो, दोनों कंडीशन में मसल लौट करके अपनी ओरिजिनल लेंथ पर आ जाती है। तो चाहे आप छोटा करें या फिर आप बड़ा कर दें, दोनों कंडीशन में मसल लौट करके अपनी ओरिजिनल लेंथ अटेन कर लेगी। इसी प्रॉपर्टी को आपने क्या कहा? इलास्टिसिटी कहा। तो बताओ मसल की प्रॉपर्टी कितनी हुई? चार। पहली प्रॉपर्टी का नाम एक्साइटेबिलिटी, मतलब क्या हुआ कि अगर बाहर से सिग्नल मिला तो मसल एक्टिवेट होगी, मसल अपना काम करेगी। दूसरी प्रॉपर्टी को आपने क्या नाम दिया? तो सेकंड को आपने कहा कॉन्ट्रैक्टिलिटी। जैसे ही सिग्नल मिलेगा तो सिग्नल मिलने की वजह से मसल अपने साइज में छोटी होगी। ध्यान दें, जब ये मसल छोटी होगी तभी तो बच्चों फोर्स जनरेट करेगी। तो मसल के पास जो एक स्पेशल पावर है या स्पेशल अपन कहें कि प्रॉपर्टी है फोर्स जनरेट करने की, तो वो किसकी वजह से आती है? कॉन्ट्रैक्टिलिटी की वजह से। फिर हमने कहा एक्सटेंसिबिलिटी। आपने देखा होगा कि जब भी आप वर्कआउट करने जाते हैं उससे पहले आप स्ट्रेचिंग करते हैं, तो स्ट्रेचिंग का पर्पज ही होता है कि आपकी बोन के बीच में जो लिगामेंट है उन लिगामेंट को थोड़ा स्ट्रेच किया जाए, थोड़ा MUSCLES को स्ट्रेच किया जाए, जिसके, जिससे कि, आ, किसी भी तरीके के स्प्रेन वगैरह से बचा जा सके। तो अपन ने एक्सटेंसिबिलिटी की बात की, और इलास्टिसिटी क्या कहती है कि मसल लौट करके अपनी ओरिजिनल लेंथ पर आ जाती है। इस प्रॉपर्टी को ही अपन क्या बोलते हैं? इलास्टिसिटी कहते हैं। तो मसल के अंदर प्रॉपर्टी कुल मिलाकर के कितनी हुई? चार। क्या ये चारों प्रॉपर्टीज अपने को समझ में आ गई कि मसल की इन चारों प्रॉपर्टीज के मतलब क्या-क्या होते हैं? एक बार आप मुझे जल्दी से कमेंट करके बताएँ जरा, जिससे कि फिर अपन आगे बढ़ें।
जल्दी से बताओ फटाफट। राहुल भाई मेरा बर्थडे नहीं है आज, ये तुमने गलत विश कर दिया। चलो कोई नहीं, जिस दिन बर्थडे आएगा उस दिन, उस दिन वापस से आपको थैंक यू बोला जाएगा। चलिए आगे बढ़े। सो, अब जरा ध्यान देंगे। देखिए अब अपने को बात करनी है कि अपने पास बेटा MUSCLES हैं कौन-कौन सी। तो हमारी बॉडी में MUSCLES कहां पर अटैच्ड हैं, उसके बेसिस पर हम मसल को तीन अलग-अलग टाइप में क्लासिफाई करते हैं। अब ये तीन टाइप कौन-कौन से हैं MUSCLES के, उन तीनों टाइप के बारे में एक बार जरा देख लेते हैं। तो देखिए मैंने यहां पे NCERT से तीनों डायग्राम मैंने उठाए हैं। अब ये जो तीनों डायग्राम लिए हैं इनके अंदर क्या-क्या बातें हैं उनको जरा देखते हैं। तो जरा मुझे फटाफट आप रिकॉग्नाइज करके बताएंगे। ये जो पहला डायग्राम है ये कौन सी मसल का है? तो बच्चों ये डायग्राम है स्केलेटल मसल का। तो कौन सी मसल का डायग्राम है? स्केलेटल मसल का डायग्राम। क्यों कहा skeletal muscle? As it is attached to skeleton. तो स्केलेटन के साथ जुड़ी होती है, इसीलिए आपने क्या कहा? स्केलेटल मसल कहा। दूसरा डायग्राम किसका है? ये डायग्राम है विसरल मसल का। विसरल मसल क्यों कहा गया? क्योंकि ये हमारे विसरा में, हमारे इंटरनल ऑर्गन्स के अंदर पाई जाती है, इसीलिए आप इस मसल को नाम क्या देते हैं? विसरल मसल कहते हैं। ये जो मसल है इसे कहा जाता है कार्डियक मसल। और जो कार्डियक मसल है ये नाम इसलिए मिलता है क्योंकि ये एक्सक्लूसिवली हमारे हार्ट के अंदर ही पाई जाती है। तो हमने कहा हमारे पास based on place of their presence muscles कितने टाइप की हो गई? तीन। पहला skeletal which are attached to skeleton, second is visceral which are present in visceral organ, and the third one is cardiac. Cardiac muscle आपने उसे कहा जो कि कहां पर प्रेजेंट है? हार्ट में। अब यहां देखें, अगर हम इन तीनों के बारे में देखते हैं तो यहां देखो आपको ये जो बेटा लंबा लंबा दिख रहा है ना, ये एक मसल फाइबर है। ये क्या है? मसल फाइबर या मसल सेल है। आप इस मसल सेल को देखो, यहां कितने दिखाए हैं? एक, दो, तीन, चार। चार दिखाए ना, ऊपर भी काउंट करो, एक, दो, तीन, चार, चार दिखाए हैं। मैंने काउंट इसलिए कराया क्योंकि अगर आप देखें क्या यहां ब्रांचिंग है? नहीं, नहीं है ना भाई। जब नीचे फाइबर चार ऊपर चार तो ब्रांचिंग कहां आई? फिर अगली बात समझिएगा, यहां पर अगर आप शेप देखो तो आपको सिलेंड्रिकल दिख रहा है, शेप वाइज कैसा दिख रहा है? सिलेंड्रिकल। अब आपने कहा स्केलेटल मसल में सबसे पहले आपने कहा कि इनका शेप कैसा रहेगा, तो आपने कह दिया कि साहब शेप में ये सिलेंड्रिकल होते हैं। अगली बात, सिलेंड्रिकल के बाद आपने क्या कही कि ये कैसे होते हैं? अनब्रांच्ड हैं, इनके अंदर ब्रांचिंग नहीं पाई जाती है। अब जरा आते हैं विसरल मसल पर। तो विसरल मसल को आप देखिए, इसका जो बीच वाला पोर्शन है ये कंपैरेटिवली थिकर है, जबकि अपने दोनों किनारों पर ये कंपैरेटिवली पतली है। ऐसी मसल जो कि बीच में या ऐसी कोई भी स्ट्रक्चर जिसकी थिकनेस बीच में ज्यादा हो और अपने एंड्स पर वो कंपैरेटिवली पतली हो, तो ऐसी शेप को हम बोलते हैं स्पिंडल शेप। तो अपन कहेंगे कि ये कैसा है बच्चों? स्पिंडल शेप्ड है, या इसी को एक नाम मिलता है फ्यूजीफॉर्म। तो स्पिंडल शेप का ही दूसरा नाम आपके पास क्या हो जाता है? फ्यूजीफॉर्म। फिर आपने कहा कि अगली मसल आपके पास कौन सी है? कार्डियक। अच्छा, यहां पर देखिए हमने शेप देखा, ब्रांचिंग देखते हैं। देखो क्या ये आपको ब्रांच दिख रही है? नहीं है ना। इसको जरा देखो, क्या ब्रांचिंग है? नहीं। यानी कि आपने कहा कि इट विल रिमेन अनब्रांच्ड, इसके अंदर ब्रांचिंग नहीं होती है। अब आते हैं कार्डियक पे। कार्डियक पे देखिए शेप वाइज आपको कैसी दिख रही है? सिलेंड्रिकल दिखाई देती है। मोर ओवर अगर आप देखें क्या इसके अंदर ब्रांचिंग है, तो आप कहेंगे ब्रांचिंग होती है, तो यानी कि इसका शेप कैसा रहेगा? सिलेंड्रिकल है। और फिर इसके बाद आपको दिखेगा कि ब्रांचिंग है, तो आपने कहा हां इसके अंदर ब्रांचिंग पाई जाती है और ये ब्रांच्ड होती है। यहां देखिए इसके ब्रांच्ड होने का एक बड़ा इंपॉर्टेंट पर्पस होता है। बाकी जगह पे बेटा अगर आप देखेंगे तो जहां कहीं भी स्केलेटल या विसरल मसल लगी होगी तो मसल को जो फोर्स एप्लीकेट करना होता है या मसल पे जो फोर्स एप्लीकेट होता है वो हमेशा एक पर्टिकुलर डायरेक्शन के अंदर होता है। तो मसल पर जो फोर्स एप्लीकेट होगा वो एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में एप्लीकेट हो रहा होगा। यानी कि जैसे अगर मैं बात करूं, सपोज मान लो मैंने कोई भी ऑब्जेक्ट उठाया और ऑब्जेक्ट को उठाने पर मेरी बाइसेप मसल जो फोर्स अप्लाई करेगी ना, वो हमेशा इसी ओरिएंटेशन में फोर्स अप्लाई करेगी और जीवन भर इस पर जो फोर्स लगता है वो इसी ओरिएंटेशन में ही लगेगा। यानी कि मसल अगर आप ऐसे इससे काम करा रहे हो तो बहुत ताकतवर है, ठीक, सारे काम कर लेगी। पर वहीं अगर आप इस मसल को बोलें कि ऐसे करके काम करना है तो ये मसल ऐसे काम नहीं कर सकती है, क्योंकि मसल ऐसे अरेंज है ही नहीं। वहीं पर हार्ट के चैम्बर्स में देखिए, तो हार्ट के चैम्बर्स में जब इसे ब्लड पंप करना है।
तो हार्ट के चैम्बर्स में जब बेटा ब्लड पंप करना है और उसके लिए वेंट्रिकल ने स्क्वीज किया, तो वेंट्रिकल के स्क्वीज करने पर अंदर जो ब्लड है उसको आप जितने फोर्स से दबाएँगे तो ब्लड भी तो उतना ही ज्यादा फोर्स यहाँ वॉल पे अप्लाई करेगा ना, और ब्लड जो फोर्स अप्लाई करेगा वो तो सारी डायरेक्शन में अप्लाई करेगा। तो अगर ये कार्डियक मसल कहीं सारी सीधी सीधी होती तो उस केस में जो फोर्स ऐसे सीधे लगता उसको तो बियर कर जाते, पर हार्ट चैम्बर्स में क्या ये फोर्स सीधे एक ही डायरेक्शन में लगने वाला था? नहीं, ये अलग-अलग डायरेक्शन में लगने वाला था। तो अलग-अलग डायरेक्शन में लगने वाला जो फोर्स होता वो क्या करता, हमारी इन कार्डियक MUSCLES में टीयरिंग करा देता। तो MUSCLES में टीयरिंग ना हो इसके लिए जरूरी है कि कार्डियक मसल कैसी हो, ब्रांच्ड होनी चाहिए, जिससे कि क्या हो, नॉर्मली अपन ने कहा कि मसल ऐसे ऐसे करके, इसके ब्रांच्ड होने से फायदा क्या हुआ, एक मसल ये दूसरे ये, इन्होंने ऐसे करके एक दूसरे को क्रिस क्रॉस करके पकड़ लिया, और अब चाहे जिस डायरेक्शन में आप फोर्स लगाओ आप इनका कुछ नहीं कर सकते हैं, अब ये आराम से कॉन्ट्रेक्शन करा लेंगे। तो ध्यान रखिएगा, यहाँ जो अपन बात कर रहे हैं कि हमने कहा कि कार्डियक मसल ब्रांच होती है, मैं फिर से एनिमल टिश्यू की लाइन आपको याद दिलाऊं, पहले पेज पर NCERT लिखती है कि structure of cell vary according to function, यानी कि महत्वपूर्ण चीज क्या होती है, फंक्शन या स्ट्रक्चर। तो हम कहेंगे महत्वपूर्ण होता है फंक्शन। कार्डियक मसल का फंक्शन था कि इसे एक फ्लूइड को बहाना था, फ्लूइड पर फोर्स एप्लीकेट करना था, और फ्लूइड पर जब फोर्स एप्लीकेट होगा तो फ्लूइड बदले में उतना ही फोर्स इस पर लगाएगा और हर डायरेक्शन में लगाएगा। तो हर डायरेक्शन में जो फोर्स लगेगा ना, उससे बचने के लिए या उसको बियर करने के लिए जरूरी था कि कार्डियक मसल ब्रांच्ड हो। इसीलिए कार्डियक मसल कैसी होती है, ब्रांच्ड होती है, जबकि बाकी दोनों MUSCLES के अंदर ब्रांचिंग नहीं पाई जाती है। क्या हमें इतनी बात समझ में आ गई है? अगर बच्चों इतनी बात अपने को समझ में आ रही है तो हम बढ़ते हैं अब इसके आगे। आगे देखें, इनके न्यूक्लियस को जरा देखते हैं। तो आप देखो, ये सेल का न्यूक्लियस है, ठीक, इसका न्यूक्लियस ये है और इसका न्यूक्लियस ये है, तो ये इसका न्यूक्लियस हो गया। यहां देखिए, ये जो मसल है ना, इसमें एक्चुअली क्या होता है, तो बच्चों जब ये मसल फाइबर का डेवलपमेंट हो रहा होता है तो डेवलपमेंट के टाइम पर यहां पे क्या होता है कि जैसे अगर मैं लेट से मैं एक मसल फाइबर की अभी अगर बात कर लूं, जैसे मान लेते हैं हम इस एक मसल फाइबर की बात कर लेते हैं, ठीक, हमने कहा कि साहब ये एक मसल फाइबर ये है, तो जब डेवलपमेंट हो रहा होता है तो उस टाइम पर यहाँ पर एक ना होकर के ये कितने चार मसल फाइबर मौजूद थे, मान लेते हैं। क्या हुआ कि इनका जो न्यूक्लियस था, इसका न्यूक्लियस ये था, इसका ये था, इसका न्यूक्लियस ये, इसका न्यूक्लियस यहाँ पर। बाद में क्या हुआ कि डेवलपमेंट के दौरान इनके बीच के जो पार्टीशन है ना, वो गायब हो जाते हैं। तो डेवलपमेंट के दौरान इनके बीच के पार्टीशन क्या हुआ, गायब हुए। अब देखो, बीच के पार्टीशन गायब होने की वजह से अब क्या हुआ कि अब आपके पास जो फाइबर यहाँ बना, अब इस फाइबर के अंदर आपको न्यूक्लियस कितने दिखाई दे रहे हैं, चार। कितने न्यूक्लियस है, चार। तो यानी कि क्या हुआ कि एम्ब्रियोनिक स्टेज में जब इस सेल का डेवलपमेंट हो रहा होता है तब हर सेल के पास कितने न्यूक्लियस होते हैं, एक। बाद में कई सारी यूनिन्यूक्लिएटेड सेल्स के फ्यूज हो जाने की वजह से मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन आती है, और जो मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन आएगी उस मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन के अंदर क्या होने वाला है कि अपन ने कहा कि जो मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन आएगी वो मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन में यहाँ पर क्या हो जाएगा कि आ, कई सारे न्यूक्लियस इसके पास आ जाएँगे। अब यहाँ जो कई सारे न्यूक्लियस इसके पास आए तो उनके बारे में एक बार देखते हैं। एक मिनट, चले देखिए, आपने कहा मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन आ जाएगी। तो बच्चों आपने प्लांट वर्ल्ड को पढ़ते हुए आपने दो टर्म पढ़ी है, एक तो सिंसाइशियम पढ़ा है और एक सीनोसाइटिक पढ़ा है। सीनोसाइटिक का मतलब है एक सेल है जिसमें एक न्यूक्लियस है, बाद में इसके अंदर क्या हुआ, कैरियोगेमी हुई, यानी कि न्यूक्लियर डिवीजन हुए पर सेल डिवीजन नहीं हुए। तो न्यूक्लियस के कई बार डिवाइड करने की वजह से क्या हुआ, एक मल्टी न्यूक्लिएटेड सेल बनी। दूसरी कंडीशन, आपके पास आ, कई सारी यूनिन्यूक्लिएटेड सेल थी, ये यूनिन्यूक्लिएटेड सेल आपस में फ्यूज हुई और इनके फ्यूज होने की वजह से एक मल्टी न्यूक्लिएटेड सेल बनी। तो दूसरी जो कंडीशन है उसको हम बोलते हैं सिंसाइशियम। तो यहाँ पर ध्यान रखेंगे, ये बेटा मल्टी न्यूक्लिएटेड है। आप अगर ध्यान दें, मैं सिर्फ आपको NCERT का डायग्राम पढ़ा रहा हूँ, मैं सिर्फ और सिर्फ आपको NCERT का डायग्राम पढ़ा रहा हूँ। अभी तक हमने एक भी मूवमेंट पर NCERT के बाहर एक लाइन बात नहीं की है। सिर्फ हम NCERT का पोस्टमार्टम कर करके खोद खोद के हम चीजें निकालने की कोशिश कर रहे हैं कि NCERT से कितनी ज्यादा से ज्यादा चीजें डराइव की जा सकती हैं। ये चीज NCERT ने ही मुझे बताई है कि मल्टी न्यूक्लिएटेड है और मल्टी न्यूक्लिएटेड है, साथ में NCERT लिखती है कि सिंसाइशियम है। तो हो सकता है कि आपसे कभी पूछा जाए कि सिंसाइशियम है या सीनोसाइटिक होता है, तो ये अपने को याद रखना है कि सिंसाइशियम है। और डायग्राम को देखो ध्यान से, यहां पर न्यूक्लियस तुम्हें सेल के बीच में दिखता है कि पेरीफेरी पर? कहां दिखा न्यूक्लियस? सेल के बीच में दिखा या पेरीफेरी पर दिखाई दिया? तो मुझे तो इसका न्यूक्लियस पेरीफेरी पर दिखाई देता है, तो इसलिए मैंने कहा कि न्यूक्लियस कहां होगा? पेरीफेरी पर। तो अपन ने कहा कि सिंसाइशियम होगा और इसका जो न्यूक्लियस रहेगा, this nucleus will be at periphery. तो न्यूक्लियस ध्यान रखेंगे बच्चों, पेरीफेरी पर पाया जाता है। क्यों होता है अभी मैं आपको समझाऊंगा कि ऐसा होता क्यों है। अब देखिए <clears throat> आगे अपने को बात करनी है विसरल मसल के बारे में। देखो सेल में एक न्यूक्लियस सेल के लगभग सेंटर पे है, कोई खास बात है ही नहीं, तो हमने कहा कि यूनिन्यूक्लिएटेड है। और अगला हमने कहा कि न्यूक्लियस एट सेंटर, तो न्यूक्लियस यहां पर पाया जाता है सेंटर पे, तो न्यूक्लियस सेंटर पर है। अब आते हैं कार्डियक में। तो कार्डियक मसल के बारे में पहली बात आप सुनेंगे कि कार्डियक मसल होती है यूनिन्यूक्लिएटेड। कैसी होती है बच्चों? यूनिन्यूक्लिएटेड होती है। अब आप कहेंगे कि सर ये तो यूनिन्यूक्लिएटेड नहीं है। यहां पर जैसे कि अगर मैं मान लो इस वाली कार्डियक मसल को देखूं, ध्यान दो, ये बच्चों एक कार्डियक मसल हुई ना, यहां से लेके यहां तक, तो मुझे तो इसके अंदर दो न्यूक्लियस दिखाई दे रहे हैं। तो मैं यहां पे कहूंगा कि NCERT का ये डायग्राम उतना ही सही है, ये वाला डायग्राम इस चैप्टर में उतना ही सही है जितना कि स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन, यानी कि इसी चैप्टर में NCERT का जो पहला डायग्राम है, जहां NCERT ने सिंपल कॉलमनर एपिथेलिया का डायग्राम दिखाया है और वहां जो न्यूक्लियस बनाए हैं, कुछ के न्यूक्लियस नीचे कुछ के ऊपर बना दिए हैं, बीच में एक आध सेल ऐसी भी रखी है जिसके अंदर न्यूक्लियस ही गायब कर दिया है। जबकि वहीं NCERT थ्योरी में लिखती है कि सबके न्यूक्लियस बेस के पास होते हैं, तो वहां NCERT ने थ्योरी में सही लिखा है, जबकि डायग्राम बनाया है गलत। तो जिस आदमी ने डायग्राम बनाया वो, उसी आदमी ने डायग्राम बनाया ये, गलती उस वाले डायग्राम में है तो गलती इस वाले डायग्राम में भी है। तो हम यहां याद रखेंगे कि ये डायग्राम को देख करके आपको मल्टी न्यूक्लिएटेड नहीं मान लेनी है, होती ही नहीं है। और NCERT ने कहीं लिखा भी नहीं है कि मल्टी न्यूक्लिएटेड है, बस डायग्राम दिया है। तो जब अगर कोई चीज नहीं लिखी है तो फिर हम एकदम सही बात को ही मानेंगे, और सही बात यह है कि यूनिन्यूक्लिएटेड है। कार्डियक मसल कैसी होती है? यूनिन्यूक्लिएटेड। मोरओवर यहां जो न्यूक्लियस रहेगा So this nucleus is at centre of cell. तो न्यूक्लियस कहां पाया जाता है? सेल के सेंटर पर प्रेजेंट होता है। तो अपन ने कहा कि न्यूक्लियस यहां सेल के सेंटर पर लगभग पाया जा रहा होगा। तो ये न्यूक्लियस की पोजीशन हो गई। अब अगला हम देखते हैं <clears throat> कि भाई हमने देख लिया पहले कि अटैचमेंट कहां है, फिर हमने देखा है कि इनकी स्ट्रक्चर क्या है, फिर हमने समझा कि इनके न्यूक्लियस की कहानी क्या है। अब न्यूक्लियस के बाद आगे अगर मैं आता हूं तो यहां पर जो स्केलेटल मसल है इसको बेटा कहा जा सकता है कि वॉलेंट्री है। वॉलेंट्री का मतलब क्या हुआ? हम अपनी विल के अकॉर्डिंग इनसे काम करा सकते हैं। जब मैंने चाहा मेरा हाथ ऐसे हुआ, जब मैंने चाहा ऐसे हो गया। वहीं पर ध्यान दें, जब NCERT लिखती है डाइजेशन में कि फूड आपके स्टमक में चार से पांच घंटे रहता है, तो जब फूड आपके स्टमक में है तब क्या आप चाह के भी फूड का डाइजेशन रोक पाएंगे? क्या आप चाह के भी चर्निंग मूवमेंट को रोक पाएंगे? नहीं रोक सकते हैं। तो इसका मतलब हुआ कि जो स्मूथ मसल है ये कैसी होती है बच्चों? इनवॉलेंट्री है, इसका कंट्रोल हमारे हाथ में नहीं है। तो देखिए यहां पर ये जो स्केलेटल मसल है, इस स्केलेटल मसल को रेगुलेट करता है कौन? हमारा सीएनएस। तो रेगुलेट करने वाला इसके अंदर कौन है? सीएनएस है, जो कि इसे रेगुलेट कर रहा होता है। वहीं पर अगर हम बात करते हैं विसरल मसल के बारे में, तो विसरल मसल को रेगुलेट करना काम होता है हमारे ऑटोनॉमस नर्वस सिस्टम का। और जो हमारा ऑटोनॉमस नर्वस सिस्टम यानी कि एएनएस है, इसका कंट्रोल हमारे अपने हाथ में नहीं होता, ये अपने हिसाब से काम करता है। इसीलिए मैंने क्या कहा कि इनवॉलेंट्री है। और भैया समझिएगा, आपको बहुत बेसिक बेसिक से ही काम है आप जो आपकी बॉडी ने आपके अपने कंट्रोल में छोड़ रखे हैं। बाकी जितने भी क्रिटिकल काम हैं वो बॉडी ने कहा कि भैया तुमसे ना हो पाएगा, तुम मत करो ये काम, हम खुद ही अपने आप संभाल लेंगे। तो अब देखिए हार्ट अपने आप में बहुत सेंसिटिव मुद्दा है, क्योंकि बहुत सेंसिटिव मुद्दा है तो क्या आपको इस पे कंट्रोल करने दिया जाए? नहीं। इसीलिए हम कहेंगे कि यहां पर भी ये कैसा होता है? इनवॉलेंट्री होता है। और यहां जो कंट्रोल है वो कंट्रोल अगर आप देखें तो ये सीएनएस के पास भी है और एएनएस के पास भी है। कैसे समझिएगा। कार्डियक सेंटर कहां है? ब्रेन के मेडुला पार्ट में। और ब्रेन किसके अंदर आता है? सीएनएस में। कार्डियक सेंटर से सिग्नल लेकर के कौन जाता है? सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक नर्व्स। सिंपैथेटिक नर्व जब काम करती है तो ये हमारे अंदर हार्ट रेट बढ़ा देती है। पैरासिम्पैथेटिक जब काम करेगी तो हार्ट रेट को घटा देगी, हार्ट रेट को कम कर देगी। तो हमने कहा कि सीएनएस और एएनएस दोनों का कंट्रोल होता है, या दोनों कंट्रोल किसे करते हैं? तो अपन ने कहा कि कार्डियक को कंट्रोल कर रहे होते हैं। तो MUSCLES के हमारे पास टाइप कितने हुए अभी तक? तीन। पहला स्केलेटल, दूसरा विसरल, तीसरा कार्डियक। आगे अंतर देखिएगा।
स्केलेटल मसल में अगर आप बात करें तो हम यहाँ पर कह सकते हैं they soon get fatigued. Skeletal muscle में बच्चों फैटीग आ जाता है कंपैरेटिवली जल्दी, यानी कि अगर हम कंटिन्यूअसली आधा एक घंटा अगर हम चल लें, रनिंग कर लें, या हम लगातार मान लो, सपोज लेट से 10 मिनट तक भी हम एक छोटी सी बुक ही अपने हाथ में ऐसे उठा के रखें, तो हमारे स्केलेटल MUSCLES के अंदर क्या होगा, पेन होना शुरू हो जाएगा, यानी कि फैटीग जल्दी आ रहा है। वहीं देखो, इसके बारे में तो आपने कहा अभी कि भाई स्टमक में फूड 4 से 5 घंटे रहता है। ध्यान रखना, मैं सिर्फ और सिर्फ NCERT की बातें ही कोट कर रहा हूं, इसलिए बहुत ध्यान से सुनते चलेंगे। तो जब आपने कहा कि स्टमक में फूड लगभग 4 से 5 घंटे रहता है, तो यानी कि उतने टाइम तो इसे काम करना है, तो ये काम कर रही है कंपेटिवली जल्दी, तो इसलिए हमने कहा कि डू नॉट गेट फैटीग्ड, इसके अंदर फैटीग नहीं आता। तो यहाँ पर बच्चों फैटीग नहीं आता। और फिर जब बात आई कार्डियक के बारे में, तो कार्डियक में हमने कहा कि इट नेवर गेट फैटीग्ड। इसके बारे में तो हम कहते हैं कि इसके अंदर फैटीग आता ही नहीं है, so it never get fatigued. समझना, इसके अंदर फैटीग आने का मतलब है जिंदगी में फैटीग आ जाना। इसके अंदर फैटीग आने के बाद फिर कहानी खत्म है, इसीलिए इसके अंदर फैटीग नहीं आता। और क्यों नहीं आता है, तो फिर से आप ध्यान करेंगे, आपको याद होगा कि जॉइंट डायस्टोल की ड्यूरेशन 0.4 सेकेंड थी, एट्रियल सिस्टोल 0.1 सेकेंड का था और वेंट्रिकुलर सिस्टोल 0.3 सेकेंड का था। यानी कि एट्रिया को सिस्टोल करने में लगता है 0.1 सेकेंड और रिलैक्स करने या डायस्टोल के लिए टाइम मिलता है 0.7 सेकेंड। वेंट्रिकल को सिस्टोल में टाइम लगता है 0.3 सेकेंड और डायस्टोल के लिए टाइम मिलता है 0.5 सेकेंड। यानी कि उसने अपने पास अरेंजमेंट बना के रखा है कि वो जितने टाइम काम कर रही है उससे ज्यादा टाइम रिलैक्स करती है, पर इसके अंदर फटीग तो नहीं आ रहा ना, तो इसलिए हमने क्या कहा कि इट नेवर गेट फटीग्ड। तो हमारे पास बच्चों MUSCLES कितने टाइप की हो गई, तीन। पहले टाइप की मसल का नाम क्या हुआ अपने पास, skeletal. Second one is smooth muscle और विसरल मसल, इसे अपन ने क्या कहा, कार्डियक मसल। अगला हम एक और प्रॉपर्टी देखेंगे जो हमें डायग्राम में दिख रही है। डायग्राम में से ही मतलब निकालते हैं। देखो यहाँ आपको क्रॉस स्ट्राइएशन दिख रहे हैं ना, यहाँ भी दिख रहे हैं, यहाँ नहीं दिखाई दे रहे हैं, नहीं दिख रहे ना। तो इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो स्केलेटल मसल है इसके बारे में कह सकता हूँ कि स्ट्राइएटेड है। क्यों है यह भी हम बात करेंगे। इसके बारे में हमने कहा कि ये नॉन स्ट्राइएटेड है या स्मूथ है। भाई इसके अंदर मुझे स्ट्राइएशन नहीं दिखाई दे रहे, पूरा साइटोप्लाज्मिक जैसा ही दिख रहा है। और इसके बारे में मैंने कहा कि ये स्ट्राइएटेड है।
यानी कि कौन कौन स्ट्राइएटेड है? कार्डियक और स्केलेटल। नॉन स्ट्राइएटेड कौन है? विसरल। कार्डियक मसल में 2012 में ही, 22 में ही एक क्वेश्चन पूछा गया था। यहां जो NCERT लिखती है ना, junction between adjacent cells, adjacent cells के बीच का जो ये जंक्शन है, इस जंक्शन का नाम होता है बच्चों इंटरकैलेटेड डिस्क। तो इस जंक्शन का नाम क्या है? इंटरकैलेटेड डिस्क इसका नाम होता है। तो यहां जो जंक्शन है इसका नाम होता है इंटरकैलेटेड डिस्क। तो यहां पर इंटरकैलेटेड डिस्क मौजूद होगी और ये जो इंटरकैलेटेड डिस्क है ना, ये बच्चों होती है गैप जंक्शन। ध्यान रखना ये क्या है? गैप जंक्शन है। और आपको याद होगा कि गैप जंक्शन से होकर के, गैप जंक्शन जो है, यहां गैप जंक्शन से होकर के, एक मिनट, हम्म, देखिए ये जो गैप जंक्शन है, यहां से होकर के आपको याद होगा कि ions, small molecules and sometimes big molecule भी यहां से होकर के ट्रांसफर हो जाते हैं, यहां से होकर के जाते हैं। तो ये सारी चीजें अपन ने किसके बारे में बात करी? ये अपन ने बात करी डिफरेंट टाइप ऑफ MUSCLES के बारे में। एक बार मुझे बताएंगे कि क्या आपको तीनों टाइप की MUSCLES के बारे में इतनी बातें समझ में आ गई हैं या नहीं, या इसमें कहीं कुछ आपको दिक्कत परेशानी कुछ रही तो वो आप मुझे फटाफट बताएं जिससे कि अपन आगे बढ़ें। चलिए तो आगे बढ़ा जाए। देखें, अच्छा मैं बीच में जरा पानी पी लेता हूं, ध्यान देंगे अब। <clears throat> तो बच्चों अभी तक तो क्या है कि अपन बना रहे थे अपना बेसिक सा एक प्लेटफॉर्म कि हम कहानी समझें कैसे। अब हम आते हैं अपनी मेन मुद्दे की बात पर जो हमें यहां पे समझनी है, जहां हम बात करेंगे अपनी स्केलेटल मसल के बारे में।
जिस पे ज्यादातर क्वेश्चंस आने वाले हैं और जहां से अपने को सबसे ज्यादा चीजें ध्यान रखनी होती है। तो देखिए, मैंने NCERT का ये डायग्राम लिया है जहां NCERT आपको एक स्केलेटल मसल के बारे में बताती है। तो क्या-क्या बातें अपने को पहले तो हम समझ लेते हैं कि क्या जाननी चाहिए और फिर हम ढूंढेंगे NCERT की वो बात जिस पे आप ध्यान नहीं देते हैं। तो देखिए, ये हमारे पास एक पूरा डायग्राम है। इस डायग्राम में आप सबसे पहले बच्चों लोकेट करें मसल फाइबर या मसल सेल को। तो मसल फाइबर किसे कहा गया है? तो आप देखो, ये जो मैंने येलो कलर से मार्क किया ना, ये इतना पार्ट, ये पूरा येलो कलर से मार्क किया हुआ जितना पार्ट, जिसको NCERT ने यहां कुछ पिंक जैसे कलर से कर रखा था, ये वाला पार्ट आपका क्या कहा जाता है? मसल फाइबर कहा जाता है। और बच्चों ये जो मसल फाइबर है ना, इसको हम बोलते हैं कि ये है एनाटॉमिकल यूनिट ऑफ मसल। ये क्या है? Anatomical unit of muscle. ध्यान दें, वैसे तो आपने ये पढ़ा है कि cell is the structural and functional unit of life, और आपने खूब अच्छे से समझा भी है, पर यह बात हमेशा सही नहीं होती है। फॉर एग्जाम्पल, लिवर के केस में याद करो, क्या तुमने हेपेटोसाइट को बोला था यूनिट? नहीं। तुमने किसे बोला था? जल्दी बताओ, किसको बोला था लिवर के केस में? एकदम सही, हेपेटिक लोब्यूल को। किडनी के केस में याद करें, आपने फंक्शनल यूनिट किसे कहा? नेफ्रॉन को। ध्यान देना, NCERT ने नेफ्रॉन को स्ट्रक्चरल यूनिट नहीं लिखा है, नेफ्रॉन के अंदर भी दो पार्ट होते हैं। NCERT नेफ्रॉन को स्ट्रक्चरल यूनिट नहीं लिखती है, NCERT नेफ्रॉन को केवल फंक्शनल यूनिट लिखती है। इस बात को अच्छे से ध्यान रखेंगे। वैसे ही यहां पर ध्यान रखेंगे कि जो ये मसल सेल है, जिसको आप मसल फाइबर कहते हैं, ये मसल सेल या मसल फाइबर क्या है? एनाटॉमिकल यूनिट ऑफ मसल है। यानी कि अगर आपको देखनी है मसल की स्ट्रक्चर तो आप जाओ किसके पास? मसल फाइबर के पास। यहां आपको पूरी स्ट्रक्चर देखने को मिलेगी। अब ये जो मसल फाइबर या मसल सेल यहां पर प्रेजेंट है, तो अब बच्चों देखो, ये जो मसल सेल है इसकी स्ट्रक्चर तो हम समझेंगे आगे। अभी इस मसल सेल के जस्ट बाहर की तरफ जब हम देखते हैं तो हमें यहां पे इसके ठीक बाहर कनेक्टिव टिश्यू की एक कवरिंग दिखाई देती है। इसके बाहर मुझे क्या दिखाई देगा? कनेक्टिव टिश्यू की एक कवरिंग। देखो इसके बाहर भी दिखेगी, ऐसे ही इसके बाहर भी एक कनेक्टिव टिश्यू की कवरिंग दिखाई देगी। तो ये मसल फाइबर के बाहर जो मुझे कनेक्टिव टिश्यू की कवरिंग दिख रही है, इस कनेक्टिव टिश्यू की कवरिंग को अपन नाम देते हैं एंडोमाइसियम। क्या कहा जाता है? एंडोमाइसियम नाम देते हैं। So it is termed as endomysium. क्या कहा इसे? एंडोमाइसियम। किसका बना है? ध्यान देंगे, So it is made up of connective tissue. तो कनेक्टिव टिश्यू की वो लेयर जो कि मसल फाइबर को कवर कर रही होती है, उसको अपन क्या बोलते हैं? एंडोमाइसियम कहते हैं। अब देखो, एंडोमाइसियम से कवर्ड एक फाइबर ये हुआ, दूसरा ये है, तीसरा ये है, ऐसे करके कई सारे फाइबर हैं। कई सारे फाइबर्स के बाहर क्या आपको ये कवरिंग दिख रही है? ये देखो यहां पर, या मैं थोड़ा कलर चेंज कर लेता हूं, तो ये जो मैंने यहां ब्लैक कलर से किया ना, ये वाली एक कवरिंग दिख रही है कि ये पूरा एक बंच बना। ये जो पूरा बंच बना, ये पूरा बंच है क्या? तो ये पूरे बंच को आप कुछ ऐसे मान के चलो कि लेट से मेरे पास एक मसल फाइबर ये, दूसरा ये, फिर ये, ऐसे करके हैं। इन सबके बाहर अपन ने क्या किया कि इसके बाहर लेकर के एक सेलोटेप लपेट दो। सेलोटेप लपेटनी है, जो सेलोटेप लगाई उसका नाम क्या है? एंडोमाइसियम। एक एंडोमाइसियम से कवर्ड फाइबर ये, दूसरा ये, तीसरा ये, ऐसे करके ये कई सारे फाइबर यहां पे एक साथ बंच के फॉर्म में मौजूद है। ये एक साथ क्या है? पूरा बंच। ठीक, ये जो पूरा बंच है, अब इस बंच के ऊपर एक सेलोटेप लगाओ। इसके ऊपर जो सेलोटेप तुम लगाओगे, यानी कि कनेक्टिव टिश्यू की कवरिंग आएगी, उस कनेक्टिव टिश्यू की कवरिंग को अपन नाम देते हैं यहां पर पेरीमाइसियम। क्या नाम दिया जाता है? पेरीमाइसियम नाम देते हैं। तो हमने कहा कि यहां पर जो कनेक्टिव टिश्यू की कवरिंग आई, इस कनेक्टिव टिश्यू की कवरिंग को अपन ने नाम क्या दिया है बच्चों? पेरीमाइसियम नाम दिया है। तो ये क्या है? पेरीमाइसियम है। और ये जो पेरीमाइसियम है, ये पेरीमाइसियम किसका बना हुआ है? तो मैंने फिर से कहा कि it is again composed of connective tissue. अब ध्यान देंगे, ये जो मेरे पास पूरा बंडल था ना, ध्यान दो, ये जो पूरा बंडल था, ये किसका बंडल है? मसल फाइबर का। मसल फाइबर का ये जो बंडल है, इस बंडल को हम यहां पर नाम देते हैं फैसिकल या मसल बंडल। क्या कहा जाता है? फैसिकल या मसल बंडल। यानी कि अगर मुझसे क्वेश्चन पूछता है कि एक मसल बंडल के अराउंड कवरिंग कौन है, तो मेरा आंसर क्या होगा? पेरीमाइसियम। तो मैंने कहा कि perimysium is covering around a muscle bundle. तो एक मसल बंडल के अराउंड जो कवरिंग होती है, इस कवरिंग को अपन नाम क्या देते हैं? पेरीमाइसियम कहते हैं। वहीं एंडोमाइसियम क्या था? तो एंडोमाइसियम आपने कहा कि it was covering around a muscle fibre. तो ये कवरिंग किसके अराउंड है?
तो आपने कहा कि एक मसल फाइबर के अराउंड जो कवरिंग है, इस कवरिंग को आपने नाम क्या दे दिया है? एंडोमाइसियम नाम दिया। अब देखो कई सारे फैसिकल, कई सारे फैसिकल एक साथ देखो, एक फैसिकल ये, दूसरा ये, तीसरा ये, चौथा ये, पांचवा ये, कई सारे फैसिकल मिलकर के मसल बनाएँगे। अब पूरी मसल पर आपको बाहर की तरफ एक कवरिंग दिखाई देगी, पूरी मसल पर आपको बाहर की तरफ एक कवरिंग दिखने वाली है। पूरी मसल पर ये जो बाहर की तरफ कवरिंग आपको दिख रही है, इसको नाम मिलता है इपीमाइसियम। तो इसका नाम क्या हो जाएगा? इपीमाइसियम नाम होगा। और ये जो इपीमाइसियम है, ये इपीमाइसियम भी किससे बना है? So again it is composed of connective tissue. तो इपीमाइसियम बच्चों किससे बना? कनेक्टिव टिश्यू से। तो ये कनेक्टिव टिश्यू यहां पर फॉर्मेशन कर रहा होता है इपीमाइसियम का। तो इपीमाइसियम क्या बन रहा है यहां पर? कनेक्टिव टिश्यू से बना। Epimysium is covering of muscle. Epimysium किसकी कवरिंग है? मसल की। तो मसल की जो कवरिंग है, इस कवरिंग को अपन नाम क्या देते हैं? इपीमाइसियम नाम देते हैं। अब जरा ध्यान देना, एक NCERT की लाइन जिस पर आप उतना ज्यादा ध्यान नहीं देते, मैं एज इट इज आपको उस लाइन को जरा एक बार पढ़ के सुनाता हूं, आप जरा ध्यान से सुनेंगे। देखिए यहां पे अगर अपन बात करें, NCERT कहती है each organized skeletal muscle in our body is made of a number of muscle bundles or fascicles held together by a common collagenous connective tissue layer called fascia. तो क्या कहा कि जो मसल बंडल है held together by a common collagenous connective tissue layer called fascia. अब मुझे बताओ मैं फेशिया किसे नाम दूं? इपीमाइसियम को, पेरीमाइसियम को या एंडोमाइसियम को? फेशिया किसे कहा जाएगा बताएं जरा। फिर से सुनेंगे, एंडोमाइसियम एक मसल फाइबर के अराउंड कवरिंग, पेरीमाइसियम एक मसल बंडल के अराउंड कवरिंग, और इपीमाइसियम क्या है? तो अपन ने कहा कि इपीमाइसियम जो है ये पूरी मसल के अराउंड कवरिंग है। फेशिया की डेफिनेशन में NCERT ने क्या कहा? तो देखो NCERT ने बच्चों यहां पर फेशिया की डेफिनेशन में आपसे कहा कि फेशिया ये क्या है, तो इसमें कहा कि ये कॉमन कोलेजिनस, टर्म से मतलब निकालते जाएंगे अपना, कोलेजिनस वर्ड क्या इंडिकेट कर रहा है कि इसमें कौन से फाइबर पाए जा रहे हैं? कोलेजन फाइबर। भाई स्ट्रेंथ प्रोवाइड करनी है ना, तो आपको क्या लगेगा? कोलेजन फाइबर लगेंगे। तो कहा common collagenous covering अराउंड मसल बंडल्स। तो मसल बंडल्स के अराउंड जो कॉमन कोलेजिनस कवरिंग है, इस कॉमन कोलेजिनस कवरिंग को ही अपन नाम क्या देते हैं? फेशिया कहा जाता है। तो फेशिया क्या है? कॉमन कोलेजिनस कवरिंग है अराउंड मसल बंडल्स। डेफिनेशन में से फिर से देखिएगा, क्या फेशिया एक मसल बंडल के अराउंड की कवरिंग है या एक से ज्यादा मसल बंडल के अराउंड कवरिंग है? तो यहाँ देखो बंडल लिखा है कि बंडल्स लिखा है? क्या लिखा हुआ है? बंडल्स। बंडल्स का मतलब हुआ कि एक से ज्यादा मसल बंडल के अराउंड की कॉमन कवरिंग है। एक से ज्यादा मसल बंडल के अराउंड कॉमन कवरिंग का मतलब हुआ कि यहाँ पर आपको ऐसे ऐसे करके एक कॉमन सी कवरिंग आपको यहाँ दिखेगी ना, यहाँ पर आपको ये देखिए एक कॉमन सी कवरिंग यहाँ दिखती जाएगी, एक कॉमन कवरिंग है। ये जो कॉमन कवरिंग यहाँ पर होगी तो इस कॉमन कवरिंग को अपन क्या बोलते हैं? फेशिया। यानी कि जब भी कहा जाएगा फेशिया तो फेशिया के कैरेक्टर याद रखने हैं दो। पहला कैरेक्टर याद क्या रखेंगे कि फेशिया एक मसल बंडल के अराउंड की कई सारे मसल बंडल्स के अराउंड कॉमन, तो अपन याद रखेंगे कॉमन कवरिंग होती है। दूसरा हम याद रखेंगे कि फेशिया में फाइबर्स कौन से पाए जाते हैं, तो फाइबर्स अपन याद रखेंगे यहाँ कोलेजन फाइबर्स पाए जाते हैं। कुछ इस पूरी कहानी को हम ऐसे समझ सकते हैं कि मान लेते हैं, देखो मेरे पास एक मसल फाइबर ये, दूसरा ये, तीसरा ये, एक और ये हो गया, ये हुआ, ये सारे क्या है? मसल फाइबर्स हैं, ठीक, एक प्रॉपर ट्रांसफर सेक्शन। फिर अपन ने कहा कि इन मसल फाइबर्स के अराउंड कवरिंग होगी, इनके अराउंड जो कवरिंग है, इस कवरिंग का नाम क्या है? एंडोमाइसियम। कवरिंग का नाम क्या है? एंडोमाइसियम। ऐसे ही एंडोमाइसियम से कवर्ड कुछ मसल फाइबर्स आप मान लो यहाँ पर मौजूद हैं, तो अपन ने कहा कि एंडोमाइसियम से कवर्ड कुछ मसल फाइबर यहाँ पर भी पाए जा रहे हैं। तो ऐसे करके मेरे पास यहाँ पर मसल बंडल कितने बने? दो। अब आप ध्यान देंगे, यहाँ पर मेरे पास बच्चों मसल बंडल कितने बने? एक ये बना और दूसरा ये बना, तो कितने मसल बंडल बने? दो। इन मसल बंडल के अराउंड जो इंडिविजुअल कवरिंग होती है, इस इंडिविजुअल कवरिंग का नाम क्या होता है? पेरीमाइसियम। और वहीं पर इनके अराउंड जो एक कॉमन कवरिंग होती है, कॉमन कवरिंग का मतलब हुआ कि ऐसे करके एक कॉमन सी कवरिंग हो जो कि दोनों को कवर कर रही हो, तो ऐसी दोनों को कवर करने वाली जो कॉमन कवरिंग होती है, उस कॉमन कवरिंग का नाम होता है फेशिया। तो फेशिया एक मसल बंडल के अराउंड कवरिंग नहीं होती, कई सारे मसल बंडल्स के अराउंड एक कॉमन कवरिंग होती है जिसको नाम दिया जाता है फेशिया। तो बताएँ जरा, क्या NCERT का डायग्राम समझ में आता है अपने को?
और अगर समझ में आता है तो अब हम बढ़ते हैं इससे आगे। आप ध्यान दें, हम धीमे धीमे करके चीजों को छोटा करेंगे। अभी हमने पूरी मसल को समझा है, अब हम आएंगे मसल फाइबर या मसल सेल पर कि भाई मसल सेल क्या होती है और मसल सेल की स्ट्रक्चर में क्या-क्या चीजें होती हैं, वो अपने को यहां पर देखनी है। सो बढ़ते हैं अब इससे थोड़ा सा आगे। देखें, हमें अब समझना है कि मसल फाइबर है क्या या मसल फाइबर में क्या-क्या चीजें होती हैं। तो इसको समझाने के लिए मैंने कहा कि साहब अभी तक देखो अपन ने कुछ ऐसे कहा था ना कि ये हमारा मसल बंडल था पूरा, ये हमारा पूरा था मसल बंडल। अब इसमें से मैं एक फाइबर को निकालता हूं। अभी NCERT वाली डायग्राम में हमने ऐसे करके देखा, अब हम इस फाइबर को ऐसे करके देखने वाले हैं, है ना। ये फाइबर जब हम ऐसे करके देखेंगे तो अब आप यहां पर देखिए कि इसकी स्ट्रक्चर होती है बच्चों कुछ इस तरीके से। ये हमारा एक मसल फाइबर या मसल सेल है। अब जो मसल सेल है उसके बारे में पहली बात कि मसल सेल की ये क्या है, इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन है। तो मसल सेल की जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है इसको नाम देते हैं सार्कोलेमा। इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन का नाम क्या होता है? सार्कोलेमा नाम होता है। नाउ क्या मैं हर किसी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को सार्कोलेमा कह सकता हूं? हाँ या नहीं? नहीं ना, नहीं कह सकते। तो अब क्वेश्चन मेरा ये है कि भाई इस सार्कोलेमा में ऐसी क्या खासियत है, कौन से सुरखाब के पंख लगे हैं इसमें कि हम इसको सार्कोलेमा कहते हैं बाकी को नहीं कहते? कुछ तो अंतर होना चाहिए ना। जो अंतर है वो ये है कि सार्कोलेमा में पाए जाते हैं कोलेजन फाइबर, बाकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन में कोलेजन फाइबर नहीं होते, जबकि यहां पाए जाते हैं कोलेजन फाइबर। इसके अंदर जो साइटोप्लाज्म होगा, इस साइटोप्लाज्म को आप नाम देते हैं सार्कोप्लाज्म। तो साइटोप्लाज्म क्या कहा जाता है बच्चों? सार्कोप्लाज्म कहा जाता है। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन का नाम क्या हुआ? सार्कोलेमा। और साइटोप्लाज्म को आपने क्या कहा? सार्कोप्लाज्म आपने कह दिया। अब ये जो सार्कोप्लाज्म है इसके अंदर आप और कुछ चीजें देखते हैं। तो देखो, क्या यहां मैंने प्लाज्मा मेम्ब्रेन को एकदम सीधा बनाया? नहीं। प्लाज्मा मेम्ब्रेन में अंदर की तरफ कुछ डिप्रेशन बनाई ना, अंदर की तरफ कुछ डिप्रेशंस बनाए हैं। ये जो अंदर की तरफ के डिप्रेशंस हैं, इन डिप्रेशंस को बच्चों हम नाम देते हैं टी ट्यूब्यूल। क्या कहा जाता है? टी ट्यूब्यूल कहते हैं। और यहां टी का मतलब होता है ट्रांसवर्स, टी का मतलब क्या होता है? ट्रांसवर्स। तो यहां पर कुछ ट्यूब्यूल पाई जाती हैं जिन्हें बोलते हैं ट्रांसवर्स ट्यूब्यूल। अब यहां देखिए ट्रांसवर्स आप क्यों कह रहे हैं? मसल फाइबर की लंबाई तो ऐसे करके है ना, इस लंबाई के परपेंडिकुलर अंदर की तरफ धंसते हुए या अंदर की तरफ इन्वेजिनेशन है, जिनको आप नाम दे रहे हैं टी ट्यूब्यूल। तो T tubule along the length है या ट्रांसवर्स है, तो आप क्या कहेंगे? They are transverse. तो ट्रांसवर्स होने की वजह से इनको नाम क्या मिला? टी ट्यूब्यूल नाम दिया गया। अब ये टी ट्यूब्यूल का फायदा क्या है? आप देखो इसकी वजह से सार्कोलेमा का सरफेस एरिया बढ़ गया ना, यानी कि जब सार्कोलेमा में डीपोलराइजेशन होगा तो ये डीपोलराइजेशन का सिग्नल पूरी मसल के पास ज्यादा बेहतर तरीके से पहुंच पाएगा। फिर आप अगली बात देखिए, यहां पर आपको दिखाई देती है इसकी एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। यहां जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है उसको मैंने कहा कि ये हो गई, ये बेटा मसल की एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है। और मसल की जो एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है उसको हम बच्चों नाम देते हैं सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो मसल की एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का नाम क्या है? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम नाम होता है। तो endoplasmic reticulum is called as sarcoplasmic reticulum, and this sarcoplasmic reticulum is store house of calcium. ये बच्चों स्टोर हाउस किसका है? कैल्शियम का। तो हमने कहा कि साहब ये कैल्शियम का या कैल्शियम आयंस का स्टोर हाउस होती है। तो ध्यान देंगे, मसल कॉन्ट्रेक्शन में आपको कैल्शियम की आवश्यकता है। जब भी आपसे कहा जाए कि मसल कॉन्ट्रेक्शन के लिए कैल्शियम सेल के अंदर से आता है या बाहर से, तो तुम्हारा आंसर क्या होगा कि मसल कॉन्ट्रेक्शन के लिए कैल्शियम सेल के अंदर से ही आता है। तो सेल के अंदर जो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम है वो स्टोर हाउस किसका है बच्चों? कैल्शियम का। तो अपन ने कहा कि sarcoplasmic reticulum is store house of calcium. अब देखिए यहां कैल्शियम है, यहां आना है, तो कैल्शियम को यहां से बाहर लाने का रास्ता चाहिए और कैल्शियम को यहां से ले जाने के रास्ते चाहिए। आपको पता है कि जो पैसेज है वो दो तरीके के होते हैं, एक होता है चैनल और दूसरा होता है पंप। इनमें से आपको पता है चैनल एक्टिव होता है या पैसिव? बताओ जरा, चैनल एक्टिव होता है या पैसिव? तो हम जानते हैं ना कि चैनल पैसिव होता है, जबकि पंप कैसा होता है? एक्टिव। यानी कि चैनल पे जो ट्रांसपोर्ट होगा वो डाउन हिल होगा और पंप पर जो ट्रांसपोर्ट होगा वो अपहिल होगा। तो यहां से कैल्शियम को बाहर लाने के लिए, यहां से देखिए कैल्शियम को यहां से बाहर लाने के लिए आपके पास ये मौजूद है बेटा कुछ कैल्शियम चैनल, यानी कि ये जो चैनल्स हैं सॉरी, यहां से बच्चों कैल्शियम कहां आने वाला है? बाहर। तो अपन ने कहा कैल्शियम यहां से बाहर आता है, कैल्शियम को बाहर लाने वाला यहां कौन है? तो ये हमने कहा कि ये है कैल्शियम चैनल। और जैसे ही मैंने चैनल कहा तो आपको समझ जाना चाहिए कि दे आर पैसिव, मतलब कि सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से सार्कोप्लाज्म में कैल्शियम को लाने के लिए क्या आपको एनर्जी की आवश्यकता है? तो आप कहेंगे नहीं, एनर्जी की आवश्यकता नहीं है। अब देखो, आप कैल्शियम निकाल के बाहर ले आए। अच्छा, एक बात और ध्यान रखेंगे, ये जो कैल्शियम चैनल है ना, इनको अगर आप देखें तो ये बेटा अल्फाबेट एल के जैसे नहीं दिखाई देते। अल्फाबेट एल जैसे देखने की वजह से इनको कई बार एल ट्यूब्यूल भी कहा जाता है। तो हम कभी ये नहीं सोचेंगे कि इसको अगर टी ट्यूब्यूल कहा तो इसके बगल में कुछ ट्यूब्यूल होगी जो ऐसी लंबी घूमी होगी, उसको एल ट्यूब्यूल कहेंगे ना। एल ट्यूब्यूल नाम किसका होता है? ये कैल्शियम चैनल का नाम होता है। अब यहां से आपको कैल्शियम वापस भी ले जाना है जब मसल कॉन्ट्रेक्शन हो जाएगा तब, तब तो आप कैल्शियम को लोअर से हायर कंसंट्रेशन की तरफ ले जाना चाहते हो। अगर कैल्शियम को आप ले जाना चाहते हैं लोअर से हायर कंसंट्रेशन की तरफ, तो इसका मतलब है कि अब आपको जरूरत पड़ेगी पंप की। पढ़िए NCERT, जहां पे डायग्राम दिया है मसल कॉन्ट्रेक्शन का, स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी का लास्ट वाला येलो कलर के बैकग्राउंड वाला डायग्राम, उसके नीचे की लाइन पढ़ना, लिखा है calcium is pumped back to sarcoplasmic reticulum, यानी कि सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में कैल्शियम जब जाता है तो इस कैल्शियम की पंपिंग की जाती है। तो यानी कि यहां से जब आपको कैल्शियम ले जाना होगा वापस से अंदर, तो कैल्शियम को अंदर ले जाने के लिए अब आपके पास होंगे यहां पर पंप, और ये जो पंप है ये कैल्शियम को कहां पहुंचाएंगे बेटा? अंदर। तो हमने कहा कि कैल्शियम को अंदर ले जाने के लिए ये आपके पास क्या हो गया? कैल्शियम पंप है। तो ध्यान रखेंगे, कैल्शियम को बाहर लाना काम है चैनल का, जबकि अंदर ले जाना काम होता है पंप का। अब यहां देखिए, और देखो ध्यान दो, मैं अभी भी NCERT की ही बात कर रहा हूं। NCERT ने समझाया था आपको कि पंप है, अब आपको भूलेगा कभी नहीं कि कैल्शियम का अंदर जाना एक्टिव प्रोसेस है या पैसिव प्रोसेस है। तो ध्यान रखना, कैल्शियम का बाहर आना पैसिव, जबकि कैल्शियम का वापस से अंदर जाना एक्टिव प्रोसेस होती है। अब देखें यहां पर क्या होगा कि इसके अंदर जो पूरा सा, सार्कोप्लाज्म है, इस सार्कोप्लाज्म के अंदर कई सारे पतले पतले फाइब्रिल्स यहां पाए जा रहे होंगे। क्या पाए जाते हैं? फाइब्रिल्स पाए जाते हैं। अब ये जो फाइब्रिल्स यहां पर पाए जा रहे हैं, इन फाइब्रिल्स के बारे में आप देखें तो हमने कहा साहब एक फाइब्रिल ये है, एक और फाइब्रिल ये हुआ। ऐसे ही यहाँ पे बहुत सारे होंगे, ठीक। हम डायग्राम में केवल अभी दो दिखा रहे हैं। तो हमने कहा कि यहाँ पर ये क्या प्रेजेंट है बेटा, फाइब्रिल्स प्रेजेंट है। तो सिलिंड्रिकल स्ट्रक्चर पाई जा रही है which are called as fibrils. अब ये जो फाइब्रिल्स हैं, एक्चुअली यही फाइब्रिल्स वो चीजें हैं जिनके अंदर आपको ऑल्टरनेट लाइट और डार्क बैंड दिखाई देते हैं। अभी बैकग्राउंड ब्लैक है तो अभी आपको लाइट और डार्क नहीं समझ में आएगा। अगले डायग्राम में मैं आपको और बेहतर तरीके से समझा दूँगा कि लाइट और डार्क बैंड कहते किसे हैं। अभी बस आपको इतना समझ लेना है कि मसल कॉन्ट्रेक्शन एक बहुत आसान सा चैप्टर है, बस इसको समझते जाना है, साथ-साथ चलते जाना है, आपको बहुत कुछ याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सो देखिए, मैंने कहा कि ये क्या कर रहा है बेटा कि यहाँ पर ऑल्टरनेट लाइट और डार्क बैंड मौजूद है। ये जो ऑल्टरनेट लाइट और डार्क बैंड है ये पाई किसके अंदर जा रहे हैं, तो आपने कहा कि ये मौजूद हैं मायोफाइब्रिल में। किसके अंदर है? मायोफाइब्रिल। या आपने कहा कि ये पाए जाते हैं मसल फाइब्रिल में, तो मसल फाइब्रिल्स के अंदर ये पाए जाते हैं। तो मसल फाइब्रिल मसल में अलोंग द लेंथ अरेंज। अभी आप देखो मसल फाइब्रिल यहाँ बीच में एकदम फ्री सा सस्पेंडेड है। इस मसल फाइब्रिल को आपको ले जाकर के जोड़ना है। जब मसल फाइब्रिल को आपको जोड़ना है किनारों पर, तो किनारों पर इसको जोड़ने के लिए अब आपको चाहिए होगी कुछ स्ट्रक्चर, और आपको यहाँ जो चाहिए होगा वो एक प्रोटीन चाहिए जिसका नाम है डिस्ट्रोफिन। कौन सी प्रोटीन चाहिए? बोलो प्रोटीन का नाम क्या है? डिस्ट्रोफिन। तो कौन सी प्रोटीन चाहिए अपने को? डिस्ट्रोफिन प्रोटीन है जो कि जोड़ती है। जैसे ही मैं नाम लेता हूँ डिस्ट्रोफिन प्रोटीन का, तो क्या आपको याद आती है एक डिजीज मस्कुलर डिस्ट्रोफी? ध्यान दो, यही हम बात कर लेंगे। मस्कुलर डिस्ट्रोफी याद आई कि नहीं? क्या आपने जेनेटिक्स के अंदर आपने पढ़ा है कि डिस्ट्रोफिन कोडिंग जीन सबसे बड़ा जीन होता है? पढ़ा ना? पर उसका मतलब यह मत निकाल लेना कि डिस्ट्रोफिन सबसे बड़ी प्रोटीन होती है ना। डिस्ट्रोफिन सबसे बड़ी प्रोटीन नहीं है। मसल में डिस्ट्रोफिन से भी कहीं ज्यादा बड़ी-बड़ी प्रोटीन्स पाई जाती हैं। जैसे मसल में सबसे बड़ी प्रोटीन होती है टाइटन। तो डिस्ट्रोफिन कोडिंग जीन सबसे बड़ा है, डिस्ट्रोफिन प्रोटीन सबसे बड़ी नहीं है। ध्यान दें, अगर ये डिस्ट्रोफिन प्रोटीन न बने तो इसके न बनने पर क्या ये मायोफाइब्रिल सार्कोलेमा से अटैच हो पाएँगे? नहीं।
डिस्ट्रोफिन अगर नहीं बन रही तो कब नहीं बनेगी? जब डिस्ट्रोफिन कोडिंग जीन के अंदर हो जाए म्यूटेशन। अगर म्यूटेशन हुआ तो डिजीज कैसी है? जेनेटिक। पन्ना पलट के देखो, क्या NCERT लिखती है कि मस्कुलर डिस्ट्रॉफी जेनेटिक डिसऑर्डर है? मस्कुलर डिस्ट्रॉफी के अंदर कहा कि प्रोग्रेसिव डीजनरेशन ऑफ मसल होता है। भाई समझिए, ये चीज है जिसे कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करना है, ये चीज है जो कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करेगी। अगर आपने इसे मसल के प्लाज्मा मेम्ब्रेन के साथ ठीक से नहीं जोड़ा और ये फ्रीली अगर मूव करती रहेगी तो इसके फ्रीली मूव करने के केस में अब क्या होगा कि यहां पर धीमे धीमे करके ये इसकी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को डैमेज कर देगी ना। तो प्लाज्मा मेम्ब्रेन डैमेज ना हो या इस डैमेजिंग से बची रहे तो इस चीज को इंश्योर करने के लिए जरूरी है कि प्रोटीन हो। तो कौन सी प्रोटीन जोड़ रही है? डिस्ट्रोफिन। अब देखिए आगे, जब इसके अंदर ज्यादातर यही मायोफाइब्रिल भरे होंगे तो बेटा न्यूक्लियस वगैरह सारे एकदम पेरीफेरी पर ये पहुंच जाएंगे ना। तो हमने कहा कि यहां पर जो न्यूक्लियस पाया जाता है, ये न्यूक्लियस बच्चों कहां मौजूद रहेगा? तो अपन ने कह दिया कि न्यूक्लियस साहब ये आ गया यहां पेरीफेरी पर। देखिए जैसे ही बात आती है मसल कॉन्ट्रेक्शन के बारे में, तो मसल कॉन्ट्रेक्शन में अपने को लगता है कि इसमें खर्च होगी एनर्जी, और अगर इसके अंदर खर्च होनी है एनर्जी तो अब आपको जरूरत किसकी पड़ेगी? एटीपी की। और अगर आपको चाहिए एटीपी तो एटीपी बना करके कौन देगा? तो अपने दिमाग में याद आता है तुरंत माइटोकॉन्ड्रिया। तो यहां पर ये माइटोकॉन्ड्रिया भी खूब सारे पाए जाएंगे। तो अब देखिए इसके अंदर क्या हुआ कि अपन ने कहा कि ये आ, एक मिनट बेटा, सो देखिए ये मैंने कहा कि इसका न्यूक्लियस है जो कहां पाया जाता है? पेरीफेरी पर। साथ में हमने कहा कि ये जो सेल ऑर्गेनल है ये है माइटोकॉन्ड्रिया, और इस माइटोकॉन्ड्रिया का काम क्या रहेगा? एटीपी का सिंथेसिस करना। तो एटीपी बनाना इसका काम है। तो क्या अपने को यहां पर इतनी बात समझ में आई कि भाई एक मसल फाइबर की स्ट्रक्चर में क्या-क्या चीजें होती हैं? तो आप ध्यान दो, हमने पूरी मसल देखी, फिर हमने फैसिकल यानी मसल बंडल समझा क्या है, अब हमने समझा कि मसल फाइबर क्या है या मसल सेल क्या है। अब हम आगे समझेंगे कि इसके अंदर जो मसल फाइब्रिल पाए जा रहे हैं, ये मसल फाइब्रिल क्या होते हैं। तो ये जो मसल फाइब्रिल हैं, इन्हीं के अंदर ये जो बेटा इतना पोर्शन है ना, इसी पोर्शन को हम बोलते हैं सार्कोमियर। तो ये सार्कोमियर क्या है, मसल फाइब्रिल क्या होता है, इस चीज को अपने को समझना है। पर पहले यहां तक की बात आपको समझ में आई है या आपको कहीं कोई डाउट आ रहा है तो वो आप मुझे फटाफट बता दें, जिससे कि अपन आगे बढ़ें।
बताओ भाई, यहाँ तक कहीं कोई दिक्कत परेशानी? हम्म, चलिए। सो, अब बच्चों बढ़ जाते हैं अपन फटाफट आगे। देखो यहाँ पे अपने को समझना है, ये जो पूरा है ना, जो ब्लैक वाला पोर्शन अपने को दिख रहा है, ये अपना पूरा मसल फाइब्रिल है, ठीक। अब इस मसल फाइब्रिल को मान लो कि एक तरफ सार्कोलेमा से यहाँ जुड़ा है, एक तरफ इधर जुड़ा हुआ है। यहाँ पे अपने को जो स्ट्रक्चर दिखेगी वो है सार्कोमियर। पहले तो आप देखिए कि सार्कोमियर है कहाँ से कहाँ तक। तो NCERT ने आपको सार्कोमियर ये दिखाया है, NCERT का डायग्राम साथ में लेके बैठेंगे तो हमने सार्कोमियर ये देखा। अब ये जो सार्कोमियर है, इस सार्कोमियर में देखिए आपको क्या-क्या चीजें दिखने वाली हैं वो हम जरा देखते हैं। तो पहले तो ये जो सार्कोमियर है इसमें आपको दो तरीके के फिलामेंट दिखाई देते हैं। कौन-कौन से हैं? पहला ये और दूसरा ये वाले फिलामेंट। अब देखो ये जो पूरे रेड हैं और दूसरा ये वाले हैं, ये दोनों जो फिलामेंट हैं, इन फिलामेंट में से जो ये रेड कलर के फिलामेंट आपको बीच में बच्चों दिख रहे हैं, इन फिलामेंट्स को अपन नाम देते हैं थिक फिलामेंट। तो इसे क्या कहा जाता है? थिक फिलामेंट नाम देते हैं। थिक फिलामेंट को एक और नाम दिया जाता है, it is also called as myosin filament. तो थिक फिलामेंट का एक और नाम क्या होता है? मायोसिन फिलामेंट इसका नाम होता है। तो यह हुआ आपका मायोसिन फिलामेंट या थिक फिलामेंट। वहीं पर दूसरा जो फिलामेंट है इसे कहा जाता है थिन फिलामेंट और थिन फिलामेंट का एक और नाम होता है, इसे कहा जाता है एक्टिन फिलामेंट। अब जरा ध्यान देते जाएँगे साथ में, बताओ जरा, मैंने टर्म थिन और थिक यूज की है या मैंने टर्म यहाँ पे शॉर्ट एंड लॉन्ग यूज की है? कौन सी टर्म यूज की? थिन और थिक ना। इसका हिंदी में मतलब क्या होता है? पतला और मोटा। पतला और मोटा का मतलब हुआ कि अंतर लंबाई में कि डायमीटर में। तो अंतर किसमें है? डायमीटर में। ध्यान रखेंगे, थिन फिलामेंट और थिक फिलामेंट की लंबाई बराबर होती है। थिन फिलामेंट और थिक फिलामेंट की लंबाई बराबर होती है, केवल इनके डायमीटर में अंतर होता है। थिक फिलामेंट का डायमीटर ज्यादा होगा जबकि थिन फिलामेंट का डायमीटर कंपैरेटिवली कम रहेगा। तो हमने कहा फिलामेंट कितने तरीके हो गए? दो। एक कौन सा हुआ थिक और दूसरा कौन सा हो गया थिन फिलामेंट। अब ये जो फिलामेंट है, इनमें आप देखो, जो ये आपका थिन फिलामेंट है ये किससे जुड़ा हुआ है? जेड लाइन से। किससे जुड़ा? जेड लाइन के साथ जुड़ा है। डायग्राम देखते जाएँगे। थिन फिलामेंट किससे जुड़ा हुआ है? जेड लाइन के साथ। जेड लाइन के बारे में एनसीईआरटी कहती है कि जेड लाइन एक इलास्टिक, क्या कहा है समझते जाएँगे, इलास्टिक फाइब्रस मेम्ब्रेन है। तो रादर अपन यहाँ पे केवल इलास्टिक टर्म रखते हैं, ठीक। तो अपन रादर कहेंगे कि जो जेड लाइन है ये कैसी कही गई है कि साहब जेड लाइन इलास्टिक होती है। एनसीईआरटी में अंडरलाइन कर लेना, जेड लाइन कैसी है? इलास्टिक है। तो जेड लाइन के साथ कौन जुड़ा जाकर के? थिन फिलामेंट। थिन फिलामेंट किससे जुड़ा होता है? जेड लाइन के साथ। यानी कि यही जेड लाइन आपको यहाँ भी तो दिख रही है, देखो यहाँ पर भी तुमको क्या दिखा? जेड लाइन दिखाई दी। एक जेड लाइन तुमको यहाँ दिखाई दी है ना। जेड लाइन के साथ कौन जुड़ा? थिन फिलामेंट जुड़े। अब यहाँ बीच में कौन है? थिक फिलामेंट है। अब ये जो थिक फिलामेंट है ये हवा में ऐसे ही तैरते रहेंगे नहीं ना, इनको भी कहीं जोड़ोगे कि नहीं? जोड़ना है। अगर इनको जोड़ना है तो इनको आपस में जोड़ने वाली जो मेम्ब्रेन होती है, जिसको मैं यहाँ बना रहा हूँ, ये जो मेम्ब्रेन है जो कि इनको आपस में जोड़ती है, इस मेम्ब्रेन को बच्चों नाम क्या मिलता है? तो ये वाली मेम्ब्रेन आपकी कही जाती है, आ, एक मिनट, ये वाली जो मेम्ब्रेन है इसको बच्चों हम बोलते हैं एम लाइन। क्या कहा जाता है? एम लाइन कहा जाता है। तो थिक फिलामेंट आपस में किससे जुड़े होते हैं? एम लाइन के थ्रू। थिन फिलामेंट आपस में किससे जुड़े हैं? जेड लाइन, जेड लाइन से। एम लाइन के बारे में एनसीईआरटी में देखो, क्या एनसीईआरटी लिखती है एम लाइन के बारे में कि फाइब्रस है? एम लाइन कैसी है? फाइब्रस। जबकि वहीं पर जेड लाइन के बारे में क्या लिखा है कि ये कैसी है? इलास्टिक है। एम लाइन के साथ कौन जुड़ा? थिक फिलामेंट। जेड लाइन के साथ कौन जुड़ा? थिन फिलामेंट जुड़ता है। अब यहां देखिए, दो सक्सेसिव जेड लाइन के बीच का स्पेस एक सार्कोमियर कहा जाता है। तो सार्कोमियर कहां है? यहां से लेकर के यहां तक, यानी कि दो पास पास वाली जेड लाइन के बीच का स्पेस क्या कहा जाता है? Sarcomere. And this sarcomere is called as functional unit of muscle. तो इसी बच्चों सार्कोमियर को अपन क्या बोलते हैं? फंक्शनल यूनिट ऑफ मसल कहा जाता है। तो सार्कोमियर को आपने बोल दिया कि ये सब फंक्शनल यूनिट ऑफ मसल है। तो मसल की फंक्शनल यूनिट किसे कहा जाता है? सार्कोमियर को नाम देते हैं हम। तो सार्कोमियर हमारे पास क्या हुआ? फंक्शनल यूनिट ऑफ मसल। फिर से मैं रिवाइज कराऊं, एनाटॉमिकल यूनिट किसे कहा था अभी आपने? तो एनाटॉमिकल यूनिट आपने कहा था मसल फाइबर या मसल सेल को, जबकि फंक्शनल यूनिट होता है सार्कोमियर। देखें अब आगे, आगे आपने कहा कि ये जो सार्कोमियर है, अब इस सार्कोमियर के अंदर हमने कहा दो तरीके के फिलामेंट। यहां आप देखें, आपने क्या किया कि इधर से ठीक ऊपर से क्या किया बेटा, हमने डाली प्लेन पोलराइज्ड लाइट। कौन सी लाइट डाली? प्लेन पोलराइज्ड लाइट। टर्म को समझिएगा। अभी जो लाइट जैसे आ रही है ना, ये पूरी जो लाइट आ रही है, इस लाइट में अलग-अलग प्लेन में जो लाइट है वो अपने आप में आप जानते हैं कि एक वेव की तरह भी ट्रेवल करती है। तो जो वेव है वो अलग-अलग प्लेन में है। अगर आप यहां एक पोलराइज्ड ग्लास लगा दें तो वो केवल एक प्लेन की लाइट को ही परमिट करेगा, बाकी प्लेन्स की लाइट को वहां फिल्टर आउट कर देगा। तो तुमने क्या किया, यहां से लाइट डालना शुरू करी और यहां से देखना शुरू करा। तो क्या हुआ कि जिस रीजन के अंदर फिलामेंट जितने ज्यादा होंगे उस रीजन में एब्जॉर्प्शन या स्कैटरिंग भी उतनी ज्यादा होगी। जहां फिलामेंट जितने कम वहां पे एब्जॉर्प्शन या स्कैटरिंग भी उतनी कम होगी। बात समझ में आई कि नहीं?
लेट से तुम्हारी क्लास में बच्चों की तीन रो हैं। कितनी रो में बैठे हैं बच्चे? तीन। कोने वाली जो दोनों रो हैं उनमें मान लेता हूं कि 20-20 बच्चे बैठे हैं और बीच वाली जो रो है उसमें मान लेता हूं कि अस्सी बच्चे बैठे हैं। अब अगर इस तरीके से बच्चे बैठे हैं और पीछे से अगर लाइट डाली जाए तो क्या होगा कि बीच वाली रो से पार करके बहुत कम ही लाइट आएगी ना, क्योंकि ज्यादातर लाइट क्या होगा, रिफ्लेक्ट हो जाएगी, स्कैटर हो जाएगी, एब्जॉर्ब हो जाएगी। किनारे वाली दोनों रो के केस में क्या होगा, ज्यादा लाइट आ रही होगी। तो मतलब ज्यादा लाइट कहां आती है, जहां पे फिलामेंट हो कम, जहां फिलामेंट होंगे ज्यादा वहां पे लाइट आएगी कम। तो इसी बेसिस पर हमने यहां पर कहा कि जहां पर फिलामेंट ज्यादा थे वहां लाइट आई कम, जहां फिलामेंट कम थे वहां लाइट आई ज्यादा। समझिएगा, ये जो पोर्शन है कहां से कहां तक, यहां से यहां ध्यान, ध्यान से देखते जाना। इस पोर्शन के अंदर अगर आप देखें तो यहां पर आपको थिन और थिक दोनों तरीके के फिलामेंट दिख रहे हैं, यानी कुछ एब्जॉर्प्शन थिक फिलामेंट ने किया, कुछ थिन फिलामेंट ने एब्जॉर्प्शन किया, ज्यादा एब्जॉर्प्शन हुआ तो आपको इधर लाइट मिली कम, जहां पे लाइट मिली कम उसको आपने क्या कह दिया, ए बैंड। क्या नाम दे दिया उसको, ए बैंड आपने नाम दिया। अब ये जो ए बैंड है इसके नाम पर ध्यान देंगे, ए बैंड का पूरा नाम होता है एन आइसोट्रॉपिक। क्या कहा जाता है, एन आइसोट्रॉपिक या डार्क बैंड कहा जाता है। देखो biology बेटा पूरा टर्म्स का खेल है, अगर आपको टर्म के मतलब समझ में आते हैं ना तो Bio में हर चीज चुटकियों में होती है, और नहीं आती है तो आप ये बातें रटते रहो बैठ के। समझो टर्म को, एन मतलब नहीं है, आइसो मतलब बराबर, ट्रॉपिक। क्या हुआ, तुमने यहां जितनी लाइट डाली उतनी लाइट यहां नहीं मिल रही है, यहां जितनी लाइट डाली उतनी लाइट यहां नहीं मिल रही है, मतलब कि दोनों जगह की लाइट बराबर नहीं है। तो इसको क्या कहा, एन आइसोट्रॉपिक बैंड या डार्क बैंड कहा। कहां है, सार्कोमियर के सेंटर में है। वहीं पर आप देखिए, अगर आप देखेंगे जेड लाइन के दोनों तरफ का रीजन, तो यह आपको कंपैरेटिवली लाइट दिखाई देता है, यह आपको कंपैरेटिवली लाइट आपको दिखेगा। जो रीजन आपको कंपैरेटिवली लाइट दिखाई दे रहा है उस रीजन को बच्चों क्या कहा जाता है, I band कहते हैं। इसे अपन ने क्या कहा, I band. ये जो I band है इस टर्म को भी समझिएगा। I band का यहां मतलब होता है आइसोट्रॉपिक या लाइट बैंड। आई बैंड का पूरा नाम क्या है? आइसोट्रोपिक या लाइट बैंड। आइसो मतलब बराबर, जितनी लाइट यहाँ उतनी यहाँ, लाइट बराबर है तो आइसोट्रोपिक बैंड। लाइट यहाँ ज्यादा यहाँ कम तो एन आइसोट्रोपिक बैंड। तो बैंड कितने टाइप के हो गए? दो, आइसोट्रोपिक और एन आइसोट्रोपिक। तो आपने कहा कि यहाँ पर जो आई बैंड और ए बैंड है वो आपको दिखते हैं। अब देखो मैं तुम्हें एक शॉर्टकट तरीका बताऊँ, आई बैंड और ए बैंड याद कैसे किए जाते हैं, ध्यान देना। डार्क वर्ड में सेकेंड अल्फाबेट देखो क्या आता है, ए। लाइट वर्ड में सेकेंड अल्फाबेट क्या आता है, आई। तो आप देखिए क्या डार्क वाले बैंड का नाम ए बैंड ही है और लाइट वाले बैंड का नाम आई बैंड है। बताओ क्या आप कभी भूलोगे कि किसको ए बैंड और किसे आई बैंड कहा जाता है? याद रह जाएगा। ए बैंड कहां? सार्कोमियर के बीच में, आई बैंड किनारों पर। ध्यान दें, ये जो यहाँ पर बीच में जेड लाइन है वो पूरे आई बैंड को, भाई देखो आई बैंड आपका यहाँ से यहाँ तक था, ये पूरा आई बैंड था। ये इतना क्या था आपका? ए बैंड था। ये वाला क्या था? आई बैंड था। अब आई बैंड को जो जेड लाइन है वो बीच में से बाइसेक्ट कर रही है, और आपने कहा कि सार्कोमियर तो साहब यहाँ से लेकर के यहाँ तक होता है, है ना? तो इसका मतलब हुआ कि एक सार्कोमियर में इसके अंदर half I band plus A band plus half I band आता है। एक सार्कोमियर में half I band plus A band plus half I band आता है। इतनी जगह को मिलाकर के आप क्या बोलते हैं? सार्कोमियर। अब जरा देखिए, ए बैंड के भी सेंटर पे आते हैं। ए बैंड के सेंटर में इतने पोर्शन पे ध्यान दें, इस पोर्शन में केवल थिक फिलामेंट है, यहाँ पे थिन फिलामेंट नहीं है। केवल कौन सा फिलामेंट है? थिक फिलामेंट ही पाया जा रहा है। जब यहाँ पर केवल थिक फिलामेंट है तो इसका मतलब हुआ कि ये वाला जो रीजन होगा, इस रीजन के अंदर आपको लाइट का एब्जॉर्प्शन उतना ज्यादा नहीं होगा। मतलब कि पूरे ए बैंड के कंपैरिजन में ए बैंड का जो सेंट्रल पार्ट है वो सेंट्रल पार्ट कंपैरेटिवली लाइट कलर का रहेगा। आप देखो ये वाला जो पोर्शन है यहाँ से यहाँ तक, ये आपको कंपैरेटिवली हल्का दिख रहा है। ये जो कंपैरेटिवली लाइट पार्ट दिखाई देता है इसको अपन क्या बोलते हैं? एच जोन कहते हैं। क्या कहते हैं? एच जोन कहा जाता है। वैसे बच्चों जो जेड लाइन है, एम लाइन है, एच जोन है, इनके अपने पूरे नाम भी होते हैं। फ्रेंच लैंग्वेज के नाम है, जैसे जेड का मतलब होता है ज्विस्टेंस चीब, एम का मतलब होता है मिटलेस चीब, और एच जोन को हम बोलते हैं हेंसन जोन। पर आपको इनमें से किसी के पूरे नाम याद नहीं करने हैं। तो आपने कहा कि फिर से देखेंगे, आपने कहा एक सार्कोमियर दो जेड लाइन के बीच में, एक सार्कोमियर में दोनों तरफ का हाफ आई बैंड, बीच का ए बैंड, ए बैंड वाले रीजन में थिक और थिन दोनों तरीके के फिलामेंट हैं, देखो दिख रहे हैं ना। आई बैंड में केवल थिन फिलामेंट होते हैं, ए बैंड का जो सेंट्रल पार्ट है, सेंट्रल पार्ट में केवल थिक फिलामेंट होते हैं, यहां पे थिन फिलामेंट नहीं होते। क्या आपने को इतनी बात समझ में आई? सार्कोमियर की स्ट्रक्चर में इतनी बातें क्लियर? ध्यान रखो, अगर आपको सार्कोमियर की स्ट्रक्चर समझ में नहीं आती तो आप ये तय मान लीजिए कि आपको स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी कभी समझ में नहीं आने वाली है, क्योंकि वहां जब बात आएगी कि भाई ए बैंड घटेगा कि बढ़ेगा कि क्या करेगा, तो जब तक आपको ए बैंड ही क्लियर नहीं है तब तक आप समझाएंगे कैसे आगे बातें। तो अपने को अगर इतनी बात समझ में आती है तो आप मुझे फटाफट बताएं जिससे अपन और आगे बढ़ें। अच्छा, आई एंड ईयर के लिए एक बच्चे ने पूछा है और बालक का नाम है श्रेयस भाई। तो जैसे एक बार फटाफट मसल कंप्लीट करते हैं, फिर इसके बाद अगले one shot में आई एंड ईयर कंप्लीट कर लेते हैं। या एक काम करेंगे, एक one shot में आई, एक में ईयर, आसान सा काम। तो आगे बढ़ा जाए। देखिए अब बच्चों जब हम आगे बढ़ते हैं इससे आए तो हमें अब समझना है कि यहां पर जो कॉन्ट्रेक्टाइल प्रोटीन आएंगी, इन कॉन्ट्रेक्टाइल प्रोटीन्स की स्ट्रक्चर कैसी है। सो, अपने को बात करनी है अबाउट कॉन्ट्रेक्टाइल प्रोटीन। देखिए हमने कहा कि हमारे पास फिलामेंट दो तरह के हैं, एक है थिक फिलामेंट और दूसरा है थिन फिलामेंट। पहले हम इनमें से बात करने वाले हैं थिन फिलामेंट के बारे में।
जैसा कि हमने ऑलरेडी बात की कि थिन फिलामेंट को हम एक और नाम भी देते हैं, it is also called as actin filament. तो थिन फिलामेंट का एक और नाम क्या है? Actin filament. पहली बात, थिन फिलामेंट में प्रोटीन कितनी है? तीन, ट्रोपोनिन, ट्रोपोमायोसिन और एफ एक्टिन। सबसे पहले हम पूरी कहानी की शुरुआत करते हैं एफ एक्टिन से। इसको जब लेके आते हैं, देखिए अगर मैं बात करूँ तो एक प्रोटीन है जिसका नाम है जी एक्टिन। प्रोटीन का नाम क्या है बच्चों? जी एक्टिन। यहां जी स्टैंड्स फॉर ग्लोबुलर, तो जी वर्ड का मतलब क्या है? ग्लोबुलर। यानी कि ये जो प्रोटीन है, ये प्रोटीन कुछ ऐसी ग्लोब्यूल्स के फॉर्म में। तो प्रोटीन बच्चों किसके फॉर्म में है? ग्लोब्यूल के फॉर्म में प्रोटीन है। क्योंकि ये ग्लोब्यूल के फॉर्म में है तो इसीलिए आप इस प्रोटीन को नाम क्या दे रहे हैं? जी एक्टिन आपने नाम दिया। और हर जी एक्टिन के अंदर एक एक्टिव साइट पाई जा रही है। हर जी एक्टिन मॉलिक्यूल पर एक क्या मौजूद है? Active site. जी एक्टिन पर जो एक्टिव साइट है, जिसको मैं यहां पर लिख रहा हूं एक्टिव साइट, ये इसकी जो एक्टिव साइट है ये एक्चुअली है क्या? तो ये एक्टिव साइट इसकी एक्चुअली बच्चों मायोसिन बाइंडिंग साइट है। तो ये इसकी क्या है? मायोसिन बाइंडिंग साइट है, यानी कि यहां पर ये बाइंड करता है मायोसिन के साथ। जो जी एक्टिन है, ये आप ध्यान रखेंगे मोनोमर है। ये क्या है? मोनोमर। जी एक्टिन से फॉर्मेशन होता है एफ एक्टिन का। तो जी एक्टिन से बच्चों क्या बनता है? एफ एक्टिन बनता है। यहां पर जो एफ है इसका मतलब है फिलामेंटस। एफ वर्ड का मतलब क्या हुआ? फिलामेंटस। तो जी का मतलब क्या हुआ? ग्लोबुलर, जबकि एफ का मतलब क्या हुआ? फिलामेंटस। और जो एफ एक्टिन है यह है एक पॉलीमर। ये क्या है? पॉलीमर। ध्यान रखें जी एक्टिन मोनोमर है, जबकि एफ एक्टिन क्या है? पॉलीमर। अब देखिए एफ एक्टिन को एक बार देखते हैं। तो एफ एक्टिन के केस में क्या रहेगा? ऐसे करके कई सारे जी एक्टिन आपस में जुड़ते चले गए। जब ये कई सारे जी एक्टिन आपस में जुड़े तो इनके आपस में जुड़ने की वजह से एक फिलामेंट बना। जो फिलामेंट बना उस फिलामेंट का ही नाम क्या है? F actin. तो एफ एक्टिन का फॉर्मेशन किससे होता है? जी एक्टिन से फॉर्मेशन हुआ। अभी ये एफ एक्टिन का कितना स्ट्रैंड है आपके पास? एक है। कितना स्ट्रैंड है? एक। एक स्ट्रैंड है, ध्यान देंगे इस बात पर। देखो एफ एक्टिन का एक स्ट्रैंड ये आपको दिखा और एफ एक्टिन का दूसरा स्ट्रैंड आपको यहां दिखाई दिया। तो एफ एक्टिन के स्ट्रैंड कितने हो गए? दो। तो हमने कहा कि ये जो एक स्ट्रैंड है, अब ऐसे ही एफ एक्टिन के दो स्ट्रैंड आपस में मिलेंगे।
और ये दो स्ट्रैंड मिलकर के फॉर्मेशन करते हैं थिन फिलामेंट का। मतलब कि आपसे जब भी कहा जाएगा कि थिन फिलामेंट में एफ एक्टिन के कितने स्ट्रैंड होते हैं, तो हमेशा तुम्हारा आंसर क्या होगा? दो। एक थिन फिलामेंट में एफ एक्टिन के स्ट्रैंड कितने हैं? दो स्ट्रैंड होते हैं एफ एक्टिन के। तो अपन ने कहा कि एक अपने पास है जी एक्टिन और दूसरा कौन हो गया? F actin. अब ये जो जी और एफ एक्टिन है, इसमें से हम बात कर लेते हैं आगे। तो एक्टिन के बाद फिर आप आगे देखिए, अगली प्रोटीन आपके पास जो आती है, इस प्रोटीन का नाम होता है ट्रोपोमायोसिन। कौन सी प्रोटीन है? ट्रोपोमायोसिन। अच्छा मुझे बताओ, ये जो एफ एक्टिन है इसको क्या कहोगे, ग्लोबुलर प्रोटीन है कि फिलामेंटस है? एफ एक्टिन को क्या कहा जाए कि ये एफ एक्टिन फिलामेंटस प्रोटीन है। तो आपने कहा कि अगली प्रोटीन कौन सी आई? ट्रोपोमायोसिन। इसके बारे में भी देखें, ये जो ट्रोपोमायोसिन है ये भी बेटा फिलामेंटस होती है। ट्रोपोमायोसिन कैसी प्रोटीन है? फिलामेंटस प्रोटीन होती है। तो ये जो ट्रोपोमायोसिन है, this one is also a filamentous protein. तो जो फिलामेंटस प्रोटीन यहां पर है, इसको अपन ने नाम क्या दिया है? ट्रोपोमायोसिन हमने नाम दिया। अब ये जो ट्रोपोमायोसिन है, इसके भी स्ट्रैंड गिनो कितने हैं। देखो, एक ये गया, यहां से इधर पीछे चला गया, इधर आया यहां तक, फिर यहां पीछे चला गया, दूसरा यहां गया, इधर पीछे गया, ये निकल के आया, फिर यहां तक, फिर यहां से पीछे चला गया। तो अपन ने कहा कि यहां जो ट्रोपोमायोसिन है, इस ट्रोपोमायोसिन के भी कितने स्ट्रैंड होते हैं? दो। कितने स्ट्रैंड है? दो। अगला बताएं, ये जो ट्रोपोमायोसिन है ये थिन फिलामेंट के साथ यानी कि एक्टिन फिलामेंट के साथ कंटिन्यूअसली रन कर रही है या इंटरवल पर है? तो अपन ने, अपन क्या कहेंगे कि ये फिलामेंटस है, दो स्ट्रैंड है and it run continuously. Run कैसे कर रही है बच्चों? कॉन्टिन्यूअसली रन करती है। तो अपन ने कहा कि ये कंटिन्यूअसली रन कर रही है, पूरे पर मौजूद है, कोई भी भाग ऐसा नहीं है जहां पर यह ट्रोपोमायोसिन मौजूद ना हो। तो कितनी प्रोटीन की बात अभी तक करी? दो। पहली प्रोटीन का नाम क्या लिया अपन ने? एक्टिन। दूसरी प्रोटीन का नाम क्या हुआ? ट्रोपोमायोसिन। अब तीसरी प्रोटीन आती है जिसका नाम है troponin. Third protein is called troponin. तो अब ये जो ट्रोपोनिन है इसके बारे में आप देखिए, ये ट्रोपोनिन के बारे में अगर हम देखें तो पहली बात NCERT कहती है कि ट्रोपोनिन एक कॉम्प्लेक्स प्रोटीन है।
ट्रोपोनिन क्या है बच्चों? कॉम्प्लेक्स प्रोटीन है। क्यों कहा कॉम्प्लेक्स? गिनो जरा कितनी सब यूनिट है इसमें, एक दो तीन, कितनी सब यूनिट हुई? तीन। अगर इसके अंदर तीन सब यूनिट हैं तो इसे क्या कहा जाएगा? कॉम्प्लेक्स प्रोटीन। तो कॉम्प्लेक्स प्रोटीन क्यों कहा? क्योंकि इसके अंदर सब यूनिट कितनी है? तीन। अगली बात देखिए, जो अभी हमने ट्रोपोमायोसिन के केस में बात की थी कि क्या इंटरवल पर पाई जा रही है, रेगुलरली है, वो चीज अगर हम यहाँ भी देखें तो हम यहाँ पर क्या कहेंगे कि ट्रोपोनिन देखो रेगुलरली है कि इंटरवल पर है, बताओ जरा। ट्रोपोनिन रेगुलरली प्रेजेंट है या इंटरवल पर है? तो हम कहेंगे कि ट्रोपोनिन प्रेजेंट होती है रेगुलरली। तो अपन ने कहा कि जो ट्रोपोनिन है it is present at regular interval, तो ये प्रेजेंट होती है रेगुलर इंटरवल्स पर। तो ध्यान देंगे एक्टिन और ट्रोपोमायोसिन तो कंटिन्यूअसली थे, जबकि वहीं पर जो ट्रोपोनिन है ये रेगुलर इंटरवल पर पाई जाती है। अगली बात, एनसीईआरटी एक और लाइन लिखती है कि at resting state a sub unit of troponin, तो रेस्टिंग स्टेट में ट्रोपोनिन की एक sub unit mask the active site of actin, यानी कि एक्टिन की जो एक्टिव साइट है उसको मास्क करना, उसे कवर करना रेस्टिंग स्टेट में, यह काम किसका होता है? तो अपन ने कहा कि एक सब यूनिट ऑफ ट्रोपोनिन है। क्यों कहा सब यूनिट ऑफ ट्रोपोनिन? क्योंकि ट्रोपोनिन में सब यूनिट कितनी है? तीन। तो कहा तीनों सब यूनिट में से कोई एक सब यूनिट होगी जो कि एक्टिव साइट को मास्क करेगी या एक्टिव साइट को कवर कर रही होगी। तो कवर करने वाली कौन होगी? ट्रोपोनिन। हालाँकि देखिए, जब बात आती है कवर करने की तो अपना दिमाग इस बात पर भरोसा करता नहीं एनसीईआरटी की लाइन पे, क्योंकि जब अगर ये रेगुलर इंटरवल पर है तो हर, जब आपने कहा कि देखो ये सारे जी एक्टिन है ना, हर जी एक्टिन पर एक्टिव साइट, जब अगर ये यहाँ केवल मौजूद है तो यहाँ सब जगह की जी एक्टिन को कैसे ढक सकती है? तो वास्तव में जो होता है, जो हमें कॉलेजेस में पढ़ाया गया था या आप आगे चल करके मेडिकल कॉलेज में पढ़ेंगे, तो वहाँ ये कहा जाता है कि ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन मिलकर के एक बायोकेमिकल शीथ बनाते हैं, एक बायोकेमिकल कवरिंग बनाते हैं, और ये जो बायोकेमिकल कवरिंग है ये कवर कर रही होती है एक्टिव साइट ऑफ एक्टिन को।
तो यानी कि जब एनसीईआरटी कहती है कि रेस्टिंग स्टेट में ट्रोपोनिन की एक सब यूनिट एक्टिव साइट को मास्क करती है, तो यहाँ एनसीईआरटी ना तो पूरी तरीके से सही है और ना पूरी तरीके से गलत है। तो इसलिए एनसीईआरटी को हम दे देते हैं बेनिफिट ऑफ डाउट, और रादर बेनिफिट देने की बात ही नहीं है भैया, सीधी साफ सी बात, अगर करना है नीट तो जो कुछ एनसीईआरटी कहे उसको मानो, सही हो तो मानो, गलत हो तो दो बार मानो, तुम्हारे पास कोई विकल्प नहीं है। तुमसे या मुझसे ये नहीं कहा जाता है नीट में कि इस क्वेश्चन को एनालाइज करके बताओ क्वेश्चन सही है कि गलत है। आप नीट का प्रोस्पेक्टस पढ़ें बहुत अच्छे से, वो साफ-साफ कहता है कि हम आपको क्वेश्चन दे रहे हैं, क्वेश्चन के चार विकल्प दे रहे हैं, इन चार ऑप्शन में से आपको करेक्ट नहीं बताना है, आपको मोस्ट सुटेबल बताना है। सही गलत जो कुछ है वो हम बाद में देख लेंगे। तो भैया जहाँ एनसीईआरटी सही हो उसे याद करो एक बार, जहाँ भी आपके क्लास में कहा गया कि एनसीईआरटी में कहीं कंट्रोवर्सी है, कुछ कम ज्यादा है, गलत सही है, उसको एनसीईआरटी को याद करो दो बार कि भैया एनसीईआरटी में ये लिखा है और ऐसे ही लिखा है और हमें ऐसे ही याद करना है। तो हम याद क्या करेंगे कि at resting state a sub unit of troponin mask the active site of actin. तो यह अपन ने याद किया थिन फिलामेंट के बारे में। अब थिन फिलामेंट के बाद दूसरा फिलामेंट अपना कौन सा आएगा बच्चों? थिक फिलामेंट। तो एक बार जल्दी से मुझे बताएँ, क्या थिन फिलामेंट आपको समझ में आ गया है? इतने में बेटा इसमें कहीं कोई डाउट तो नहीं है किसी बच्चे को? जितने बच्चे ऑनलाइन है फटाफट बताओ, अगर कहीं डाउट है तो अपन हाथ के हाथ सॉल्व करें, नहीं आगे बढ़े। चलिए तो अब बच्चों अपन बढ़ते हैं आगे। जब हम बात करेंगे थिक फिलामेंट के बारे में कि भाई थिक फिलामेंट क्या है और थिक फिलामेंट के अंदर कौन-कौन सी चीजें यहाँ पर आ रही होती हैं। तो देखो ये जो अपन ने डायग्राम लिया ये है बच्चों थिक फिलामेंट का। तो थिन फिलामेंट के बाद second one is thick filament, और थिक फिलामेंट का दूसरा नाम होता है मायोसिन फिलामेंट। तो थिक फिलामेंट का दूसरा नाम क्या है बच्चों? मायोसिन फिलामेंट इसका नाम हो जाता है। तो थिक फिलामेंट को मैंने दूसरा नाम क्या दे दिया? मायोसिन फिलामेंट कहा। अब ये जो मायोसिन फिलामेंट है किससे जुड़ा था? एम लाइन से जुड़ा था ना।
यहां पर देखिए जो मायोसिन है, ये मायोसिन ये पॉलीमर है। मायोसिन क्या है बच्चों? पॉलीमर है। और मायोसिन का मोनोमर होता है मीरोमायोसिन। तो मीरोमायोसिन ये क्या है? मोनोमर। यानी कि मैं कह सकता हूं कि मायोसिन का फॉर्मेशन मीरोमायोसिन के पॉलीमराइजेशन से होता है। मायोसिन का फॉर्मेशन किससे होता है? मीरोमायोसिन के पॉलीमराइजेशन से। तो मीरोमायोसिन जब पॉलीमराइज होगा तो फॉर्मेशन किसका होगा? मायोसिन का। अब देखो यहां पर आपको स्ट्रक्चर दिखाई गई है एक मीरोमायोसिन की, रादर नाम मैं लिख लेता हूं ऊपर, तो मैंने कहा कि यहां पर आपको एक दिखाया है मीरोमायोसिन। अब देखिए लगभग ऐसे 300 मीरोमायोसिन एक साथ मिलते हैं और ये एक साथ मिलकर के फॉर्मेशन करते हैं एक थिक फिलामेंट का। अरेंजमेंट कैसे होता है समझेंगे। आ, मेरी बॉडी के जो सेंट्रल एक्सिस है, मेरी बॉडी के सेंट्रल एक्सिस को तो मान लो एम लाइन, ठीक। तो मेरी बॉडी का सेंट्रल एक्सिस क्या हुआ? M line. कुछ मायोसिन फिलामेंट ऐसे करके निकले हैं मीरोमायोसिन, कुछ मीरोमायोसिन ऐसे करके निकले हैं। और मान लो अगर मेरे जो है 150 हाथ इधर हो और 150 हाथ इधर हो और ऐसे ऐसे करके हाथ इधर उधर निकले हों, जो थोड़ी थोड़ी लंबाई पे आगे आगे की तरफ निकल रहे हो, जैसे रावण के 10 सिर थे ना, तो एक सेंटर वाला हुआ और फिर बग-, अगल बगल वाले भी हो गए। तो ऐसे ही मान लो अगर यहां पे इतने सारे निकले हो तो इनमें से हर इंडिविजुअल को मैंने क्या कहा? मीरोमायोसिन, और पूरे को मिला करके अपन ने क्या कहा? मायोसिन हमने नाम दे दिया। अब ये जो मायोसिन या मीरोमायोसिन हुआ, इसके अंदर अब आगे देखते हैं और क्या-क्या चीजें अपने को समझनी है। तो मीरोमायोसिन को जब बेटा हम ट्रिप्सिन के साथ डाइजेस्ट करते हैं, ट्रिप्सिन आप जानते हैं प्रोटियोलाइटिक एंजाइम है, ट्रिप्सिन इसे दो पार्ट के अंदर तोड़ता है, ट्रिप्सिन यहां से इसे डाइजेस्ट कर देता है। दो पार्ट जो बनते हैं, एक पार्ट बनाइए जिसे कहा जाता है टेल, ये वाला पार्ट टेल, ध्यान रखेंगे टेल जो है it run along thick filament, तो थिक फिलामेंट के साथ रन कौन करता है बच्चों? टेल रन करता है। तो हमने कहा कि टेल वाला पार्ट रन करता है थिक फिलामेंट के साथ। वहीं पर ये इतना जो पार्ट है, ठीक, ये पूरा पार्ट ये मिलाकर के कहा जाता है क्रॉस आर्म। तो इसको आपने मिलाकर के क्या कहा? क्रॉस आर्म। NCERT नाम लिखा भी है। क्रॉस आर्म के बारे में ध्यान रखेंगे। कहा कि project out At regular interval. तो ये बेटा प्रोजेक्ट करता है बाहर की तरफ रेगुलर इंटरवल्स पर। तो रेगुलर इंटरवल्स पर बाहर की तरफ प्रोजेक्ट करने वाला कौन है? Cross arm. तो अपन ने कहा कि एक तरफ टेल और दूसरी तरफ कौन हो गया? क्रॉस आर्म हो गई। तो टेल और क्रॉस आर्म वाला पार्ट, ये दो पार्ट इसके अंदर बने। टेल थिक फिलामेंट के साथ है जबकि क्रॉस आर्म बाहर प्रोजेक्ट कर रहा है। अब अगली बात समझिएगा, अगर मैं आपसे पूछूँ कि इन दोनों में से किसका मॉलिक्यूलर वेट कम और किसका ज्यादा होगा, तो ऑब्वियसली तुम कहोगे टेल का मॉलिक्यूलर वेट कम और क्रॉस आर्म का ज्यादा। जिसका मॉलिक्यूलर वेट कम उसे कहा जाता है लाइट मीरोमायोसिन। क्या बोलते हैं? लाइट मीरोमायोसिन कहेंगे, यानी कि शॉर्ट में हमने नाम दे दिया एलएमएम। और जिसका मॉलिक्यूलर वेट ज्यादा उसको मैंने बोल दिया कि यह है हैवी मीरोमायोसिन। तो ये कौन हुआ? हैवी मीरोमायोसिन हुआ। और ये जो हैवी मीरोमायोसिन है इसको शॉर्ट में आप बोल देते हैं एचएमएम। हैवी मीरोमायोसिन का नाम क्या हो जाता है? एचएमएम। तो पार्ट कितने हुए? दो। एक कौन हुआ? लाइट मीरोमायोसिन, और दूसरे को आपने क्या बोल दिया? हैवी मीरोमायोसिन। तो दो पार्ट इसके अंदर हो जाते हैं, the one is called light meromyosin and other is called as heavy meromyosin. Thick, thick filament के साथ रन कौन करने वाला है? लाइट। बाहर प्रोजेक्ट कौन करेगा? तो अपन ने कहा कि हैवी मीरोमायोसिन बाहर की तरफ प्रोजेक्ट कर रहा होगा। अब जो हैवी मीरोमायोसिन है इसके अंदर आपको बेटा यहां पर दो पार्ट दिखाई देते हैं। ये जो दो पार्ट आपको यहां दिखने वाले हैं इसमें ध्यान देंगे, ये इतना जो पार्ट है इस पार्ट को बच्चों कहा जाता है शॉर्ट आर्म। ध्यान से देखेंगे, इतने पार्ट को आपने क्या कहा? Short arm. और फिर ये वाला जो पूरा पार्ट है इस पूरे पार्ट को अपन बोलते हैं हेड। तो ये वाला पार्ट क्या हुआ? हेड। यानी कि शॉर्ट आर्म और हेड को मिला करके क्या बोलते हैं? Cross arm. यानी कि अगर मैं कहीं किसी भी जगह आपसे कहता हूं कि मीरो, मीरोमायोसिन के अंदर short arm and cross arm are the similar things, then they are the similar things? नहीं, ये सिमिलर बातें नहीं है, ये दोनों अलग-अलग कहानियां हैं। तो अपन ने कहा कि शॉर्ट आर्म और हेड को मिलाकर के क्या बोलते हैं? Cross arm. यहां जो हेड है इसके बारे में ध्यान रखेंगे, हेड होता है ग्लोबुलर। हेड कैसा है? ग्लोबुलर होता है। तो हेड के बारे में अपन ने याद किया ग्लोबुलर। हेड के पास दो तरह की साइट पाई जाती है। हेड के पास कितनी तरीके की साइट? दो। पहला आपको यहां दिखेगा एक्टिन बाइंडिंग साइट, जो देखो कहां है, ऊपर की तरफ है ना।
और दूसरा एटीपी बाइंडिंग साइट जो कहां पाई जा रही है, आगे की तरफ है। एटीपी बाइंडिंग साइट आगे, एक्टिन बाइंडिंग साइट ऊपर। कैसे याद रखें, तो जरा ध्यान देंगे। इसको याद रखने का तरीका यह है कि कौन सी साइट कहां होती है, इस चीज को याद रखना है तो ध्यान दो। इसे बेटा ऊपर जाके जुड़ना है ना एक्टिन के साथ, एक्टिन के साथ ऊपर जाके जुड़ेगा, मतलब कि इसके सिर पर होनी चाहिए एक्टिन बाइंडिंग साइट। बोलो हाँ कि ना? जबकि एटीपी से तो यहां नहीं जुड़ना है, एटीपी तो अगर यहां जुड़ेगा तो भी तो काम चल जाएगा ना अपना। मतलब आगे की तरफ कौन होनी चाहिए, एटीपी बाइंडिंग साइट, और सिर के ठीक ऊपर कौन होनी चाहिए, एक्टिन बाइंडिंग साइट। तो आप देखें डायग्राम में सिर के ठीक ऊपर कौन होता है, एक्टिन बाइंडिंग साइट, क्योंकि ठीक ऊपर एक्टिन से जुड़ेगा, जबकि आगे की तरफ कौन है यहां, एटीपी बाइंडिंग साइट। और ये जो एटीपी बाइंडिंग साइट है ये एक्चुअली एक एंजाइम है जिसका नाम है मायोसिन एटीपेज। ये क्या है बेटा, एक एंजाइम जिसका नाम क्या होता है, मायोसिन एटीपेज। यानी कि अगर आपसे कहा जाए कि मायोसिन का कौन सा पार्ट एंजाइमेटिक एक्टिविटी शो करता है, तो तुम्हारा आंसर क्या होगा, head. Head enzymatic activity show करता है, क्योंकि हेड जो है वहां पर मौजूद है मायोसिन एटीपेज। और ये मायोसिन एटीपेज क्या करेगा, ये बेटा एटीपी को तोड़ करके कन्वर्ट करने वाला है एडीपी में। तो ATP will be converted into ADP. जब ये एडीपी में कन्वर्ट होगा तो इसके एडीपी में कन्वर्ट होने पर एनर्जी रिलीज होगी, and this energy will be used in contraction of muscle. तो मसल कॉन्ट्रेक्शन में एनर्जी काम आती है। यहां तक अपन ने बात की जो थिक फिलामेंट के बारे में। जल्दी से फटाफट देखो और मुझे बताओ क्या आपने को इतनी बात अभी समझ में आई? जल्दी से कमेंट करके बताएं।
तो बच्चों फटाफट बज-, जल-, आ, जरा जल्दी से बताएं, क्या आपने को इतनी बात समझ में आई? क्या इसमें कहीं कुछ कंफ्यूजन है? चलो तो अपन बढ़ते हैं फटाफट आगे। अब आगे हम जो बात करेंगे वो हमें समझना है कि मसल कॉन्ट्रेक्शन होता कैसे है। तो जरा उस कहानी को हम समझने की तरफ आगे बढ़ते हैं कि मसल कॉन्ट्रेक्शन कैसे कैसे होगा। तो देखिए, बात करते हैं about mechanism of muscle contraction. तो बच्चों मसल कॉन्ट्रेक्शन को समझाने के लिए जो थ्योरी दी गई है, इस थ्योरी को नाम दिया जाता है स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी। तो थ्योरी का नाम क्या है? स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी कहा जाता है। So this theory is called as sliding filament theory. अब देखिए, पहले आपको समझ में आना चाहिए कि स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी आपसे कहती क्या है या स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी आखिर है क्या चीज। तो स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी ये कहती है कि जब मसल कॉन्ट्रेक्शन होता है तो कोई भी फिलामेंट छोटा नहीं होता। ये कहती है कि जब मसल कॉन्ट्रेक्शन होता है तो कोई भी फिलामेंट छोटा नहीं होता। इसका कहना सिर्फ इतना है कि जो थिन फिलामेंट है ये ग्लाइड करता है ओवर थिक फिलामेंट। समझे एक बात को, ध्यान देना, कैसे समझेंगे। इसने ये कहा कि जब मसल कॉन्ट्रेक्शन होगा तो मसल कॉन्ट्रेक्शन के टाइम ना तो ये छोटा होने वाला है, ना छोटा नहीं होगा, और ना ही ये छोटा होने वाला। क्या इन दोनों में से किसी की लंबाई घटेगी? नहीं। केवल क्या होगा, ये एक दूसरे के ऊपर स्लाइड करेंगे। ये एक दूसरे के ऊपर क्या करेंगे? स्लाइड। ध्यान देना, मान लो तुम्हारा वेट हो 45 किलो, कितना? 45, और तुम्हारे दोस्त का वेट हो 80 केजी। तुम उसको खींचो, वो तुमको खींचे। अपनी जगह स्टेशनरी कौन रहेगा, 45 वाला कि 80 वाला? बताओ।
तो स्टेशनरी कौन? 80 वाला। खींचेगा कौन? 45 वाला। तो इसका मतलब हुआ कि यहाँ पे स्लाइड कौन करेगा? थिन फिलामेंट। किसके ऊपर करेगा? थिक फिलामेंट। तो यहाँ पर थ्योरी क्या कह रही है? तो इस थ्योरी ने कहा कि मसल कॉन्ट्रेक्शन के दौरान कोई भी फिलामेंट अपनी लंबाई में कम नहीं होता। तो इसने कहा कि none of the filament shorten, कोई भी फिलामेंट छोटा नहीं होता। पहली बात, कभी भी किसी भी सूरत में ऐसा मत कर देना कि तुम थिन या थिक फिलामेंट को छोटा कर दो, ये पाप हो जाएगा तुमसे। तो पाप नहीं करना है अपने को, किसी फिलामेंट को छोटा मत करना। यहाँ पे कहा कि जो थिन फिलामेंट है दे ग्लाइड ओवर या स्लाइड ओवर थिक फिलामेंट। जब आप कहते हैं कि thin filament glide over thick filament, तो इसका मतलब हुआ कि अपनी जगह पे स्टेशनरी कौन? थिक। स्टेशनरी कौन है? थिक। और मूव कौन करने वाला है? थिन फिलामेंट मूव करने वाला है। इससे पहले कि हम इसे और आगे अच्छे से समझें, हमें जरा कुछ टर्म्स में अंतर पता होने चाहिए। जैसे एक टर्म NCERT यूज करती है बच्चों, मोटर यूनिट। देखो, आप अक्सर गलतियाँ कहाँ करते हैं कि आप एनसीईआरटी पढ़ते हैं पर आप पढ़ते टाइम ये ध्यान नहीं देते कि कहाँ सिंगुलर लिखा है, कहाँ प्लूरल लिखा हुआ है, कहाँ एस लगा है, कहाँ नहीं लगा है। आप बस चीजों को एक बस रट्टे में बस खींचे चले जा रहे हो, पढ़े चले जा रहे हो। तो भैया ऐसे पढ़ाई नहीं होती है, आपको चीजों पे ध्यान देना है। देखिए मोटर यूनिट के definition, a motor neuron and the muscle fibers attached to it या सप्लाइड बाय इट, चाहे अटैच कहें या सप्लाइड कहें, इसको मिलाकर के हम बोलते हैं एक मोटर यूनिट। जब मैं मोटर यूनिट को डिफाइन कर रहा हूँ तो मोटर न्यूरॉन का नंबर कितना लिया मैंने? एक, और मसल फाइबर का नंबर अनेक, कई सारे लिए हैं। समझिएगा, ये हमारा सीएनएस, ये क्या है? सीएनएस। ये सीएनएस से एक न्यूरॉन न्यूरॉन का साइटॉन ये हुआ, ये इसका एक्सॉन हुआ। एक्सॉन की यहाँ पर आकर के तीन एंडिंग बनी। मान लो एक्सॉन एंडिंग बनेगी ना आगे, आपको पता है कि यह साइनेप्टिक वेसाइकिल बनती है। तो क्या हुआ कि ये एक्सॉन एंडिंग यहाँ आकर के बनी। अब इस एक्सॉन एंडिंग पर क्या हुआ कि इसके साथ देखो बच्चों, एक मसल फाइबर ये जुड़ा, एक ये जुड़ा और एक ये जुड़ गया। तो देखो एक मसल फाइबर ये जुड़ा है ना, एक और मसल फाइबर ये जुड़ा, एक मसल फाइबर यहाँ जुड़ गया। तो ऐसे करके मसल फाइबर यहाँ पर कितने जुड़े? तीन। फिर से डेफिनेशन पढ़ो, एक मोटर न्यूरॉन, मोटर क्यों? क्योंकि ये न्यूरॉन इंफॉर्मेशन को सीएनएस से लेकर के आ रहा था दूर। तो जब सीएनएस को इंफॉर्मेशन भेजनी है मसल को तो मोटर न्यूरॉन ही काम में आएगा। अगर डेफिनेशन में सेंसरी कर दिया तो गलत हो जाएगी डेफिनेशन। तो एक मोटर न्यूरॉन और इससे अटैच्ड जो मसल फाइबर्स हैं उन्हें मिला करके आप क्या कहते हैं, एक मोटर यूनिट। क्यों कह रहे हो यूनिट, कारण क्या है? तो इसलिए कहा जाता है क्योंकि देखो जब भी इसके पास इंफॉर्मेशन आएगी ना तो ये तीनों के अंदर साइमल्टेनियसली या तीनों के अंदर एक साथ कॉन्ट्रेक्शन होने वाला है। इसके पास आएगी इंफॉर्मेशन तो तीनों में कॉन्ट्रेक्शन होगा साथ में। तो इसीलिए आपने कहा कि इसको मोटर यूनिट, आप मोटर यूनिट क्यों कहा? क्योंकि ये सारी चीजें एक यूनिट की तरह एक साथ काम कर रही हैं। हमने कहा कि ये, अपन ने कहा कि ये जो है मोटर यूनिट की तरीके से काम कर रही है या पूरे एक यूनिट के तरीके से मिलकर काम कर रही है। अब आगे हम देखते हैं, अगली जो डेफिनेशन आती है वो आती है मोटर एंड प्लेट। तो अगली डेफिनेशन आती है बेटा मोटर एंड प्लेट, या इसे बोलते हैं न्यूरो मस्कुलर जंक्शन। तो मोटर एंड प्लेट का दूसरा नाम क्या होता है? Neuromuscular junction. तो मोटर एंड प्लेट को और क्या कहा जाता है? न्यूरोमस्कुलर जंक्शन कहा जाता है। मोटर एंड प्लेट क्या है समझो। अब इसमें से मैं क्या करता हूँ, इतनी स्ट्रक्चर उठा लूँ, उठा लूँ ना, इसको लेके यहाँ आ जाए। जब यहाँ लेकर के आए तो अब ध्यान देंगे, देखिए ये एक्सॉन आया, ये एक्सॉन एंडिंग बनी, ये जो एक्सॉन एंडिंग बनी इसमें आपको पता है कि साइनेप्टिक वेसाइकल भरी होंगी। साइनेप्टिक ट्रांसमिशन के बारे में आपने उम्मीद है पढ़ रखा होगा। साथ में आप देखिए, आपने यहाँ पर कहा कि ये मसल फाइबर है, ये क्या है? मसल फाइबर, ठीक। तो ये मसल फाइबर है। अब यहाँ पर आकर के अगर आप देखो तो हो क्या रहा है कि ये है आपका न्यूरॉन, और ये है मसल, ये न्यूरॉन और ये क्या है? मसल। क्या यहाँ पे न्यूरॉन और मसल का मिलान हो रहा है? दोनों आपस में मिल रहे हैं? तो तुम कहोगे हाँ, दोनों आपस में मिल रहे हैं। जब अगर दोनों आपस में मिल रहे हैं तो इसका मतलब है कि यहाँ पे क्या बना? जंक्शन। क्या बना? जंक्शन। किस किस के बीच बना? तो न्यूरॉन और मसल के बीच जंक्शन बना। तो वो जंक्शन जो न्यूरॉन और मसल के बीच बनता है उसको क्या बोलते हो? न्यूरोमस्कुलर जंक्शन कहा जाता है। अब समझिएगा, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन का ही दूसरा नाम क्या है? Motor end plate. क्यों कहते हैं? मोटर सिग्नल आया, मोटर सिग्नल के आने की वजह से न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हुआ और यहाँ आकर के मोटर सिग्नल की समाप्ति, मोटर सिग्नल का काम खत्म। तो वो प्लेट जहाँ पे जाकर के मोटर सिग्नल खत्म हो गया उसको आपने क्या कहा? Motor end plate. क्योंकि यहाँ पे न्यूरॉन और मसल आपस में जुड़ते हैं तो इसलिए इस जगह को आपने क्या कह दिया है? न्यूरोमस्कुलर जंक्शन कहा है। तो अपन ने कहा न्यूरोमस्कुलर जंक्शन या मोटर एंड प्लेट वाली बात समझ में आई? समझिएगा, जब मैं यहाँ आपको समझा रहा था मोटर यूनिट, तो इसमें जरा देखो कि न्यूरोमस्कुलर जंक्शन कितने हैं, तो आपको दिखेगा न्यूरोमस्कुलर जंक्शन यहाँ कितने हैं? तीन। इसीलिए आपने कहा था एक मोटर न्यूरॉन और मसल फाइबर्स। जब आप कहते हैं मोटर एंड प्लेट तो उस टाइम पर कितने फाइबर की बात करोगे? एक। तो एनसीईआरटी साथ में देखते जाओ भैया, लाइन पढ़ो एनसीईआरटी की, लाइनों में समझो कि एनसीईआरटी क्या समझाना चाह रही है आपको। तो यहाँ अपन ने कहा कि जब एक न्यूरॉन एक मसल के साथ जुड़े तो जो स्ट्रक्चर बनेगी इसको क्या कहेंगे? Neuromuscular junction. बताओ जल्दी से, इतनी बात समझ में आई? बोलो, इतनी बात समझ में आई कि नहीं? चलिए तो अब जरा बढ़ जाया जाए आगे, जहाँ हम समझेंगे कि ये मसल कॉन्ट्रेक्शन आखिर हो कैसे रहा है, तो उसके बारे में जरा देख लिया जाए कि कैसे क्या-क्या चेंजेस आते हैं। और उसे समझने के लिए वापस से हम करते हैं कि वही जो अपन ने अभी डायग्राम बनाया था ना मसल फाइबर वाला, तो वही डायग्राम फिर से हम ले लेते हैं। इस डायग्राम को हम इस बार बनाएँगे यहाँ। बहुत ज्यादा डिटेलिंग पर मैं नहीं जाऊँगा इस बार, क्योंकि मैं आपको पहले समझा चुका हूँ।
तो अपन ने कहा कि यहाँ पर ये हो गई सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, जिसको मैंने लिख दिया एस आर, बाकी सारी चीजें आप जानते हैं। इधर क्या हुआ कि ये एक एक्सॉन, ये एक्सॉन एंडिंग, ये इसके अंदर भरी है साइनेप्टिक वेसिकल, जिनके अंदर भरा है न्यूरोट्रांसमीटर। ठीक, अब यहाँ पर ये कॉन्ट्रेक्शन कैसे होगा इसको अपने को समझना है। तो देखो सबसे पहले क्या होगा बच्चों, आने वाला एक मोटर सिग्नल। तो पहले क्या आया, मोटर सिग्नल आया। तो अपन ने कहा कि सबसे पहले क्या आया, एक मोटर सिग्नल आया। जब ये मोटर सिग्नल आएगा तो क्या होगा, हम जानते हैं ना कि जब ये मोटर सिग्नल आएगा तो अब यहाँ से न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज होगा ना। क्या रिलीज हुआ, न्यूरोट्रांसमीटर। किससे रिलीज हुआ, एक्सॉन एंडिंग से। यहाँ मोस्टली जो न्यूरोट्रांसमीटर इन्वॉल्व होता है वो कौन सा होगा, एसिटाइलकोलिन। तो मोटर सिग्नल आया और मोटर सिग्नल आने की वजह से there will be release of acetylcholine, और ये कहाँ रिलीज हो रहा है, तो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पर। तो न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पर रिलीज हुआ एसिटाइलकोलिन। एसिटाइलकोलिन क्या है, न्यूरोट्रांसमीटर है। अब ये न्यूरोट्रांसमीटर कहाँ काम करेगा, तो यहाँ न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पर ये मौजूद है बेटा एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर्स। ठीक, so these are receptors of acetylcholine. जब भी आपसे कहा जाएगा कि एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर्स कहाँ पाए जाते हैं, तो आप कहेंगे कि एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर्स मौजूद होते हैं सार्कोलेमा पर। कहाँ होंगे, सार्कोलेमा पर पाए जाते हैं एसिटाइलकोलिन के रिसेप्टर। तो एसिटाइलकोलिन रिलीज हुआ, रिलीज होने के बाद acetylcholine bind to its receptors, और रिसेप्टर्स कहाँ पाए जा रहे हैं, सार्कोलेमा या न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पर। जो रिसेप्टर्स मौजूद हैं इनके साथ बाइंड करेगा। अब जरा याद करो, साइनेप्टिक ट्रांसमिशन, एसिटाइलकोलिन के बाइंड करते ही क्या हुआ था कि पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन का डीपोल हो गया था। पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन में क्या हुआ था, डीपोलराइजेशन हुआ था। तो यानी कि जब एसिटाइलकोलिन यहाँ बाइंड कर जाएगा, then there will be depolarization of post synaptic मेम्ब्रेन, और यहाँ पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन का मतलब क्या है आपका? तो यहाँ पर इससे मतलब है सार्कोलेमा। तो भाई यहाँ पे अपना मतलब क्या है? सार्कोलेमा। तो सार्कोलेमा के अंदर क्या हो जाएगा? डीपोलराइजेशन हो जाएगा। सार्कोलेमा में जो ये डीपोल होगा, तो सार्कोलेमा में डीपोल की वजह से क्या होगा? There will be release of calcium ion from sarcoplasmic reticulum. ठीक, समझिएगा, यहाँ पे आया। अभी पहले कहानी क्या थी कि ये जो सार्कोलेमा थी ये रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल या पोलराइज्ड स्टेट में थी। जैसे ही यहाँ आकर के एसिटाइलकोलिन ने बाइंड किया, तो इसके बाइंड करते ही तुरंत क्या हुआ, बाहर से अंदर आ गया सोडियम आयन। सोडियम आयन कहां आया? अंदर। सोडियम के अंदर आने की वजह से अब इसके अंदर क्या हो गया? डीपोल। सोडियम के अंदर आते ही यहाँ पे क्या हुआ? डीपोलराइजेशन हुआ। सोडियम के अंदर आने से यहाँ जो डीपोलराइजेशन हुआ, उस डीपोलराइजेशन की वजह से अब जो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, इस सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम पर मैंने अभी आपको बताया था कि यहाँ चैनल और पंप पाए जाते हैं। उनमें से हमने कहा था कि कैल्शियम को बाहर लाने के लिए चैनल है। तो जैसे ही इसका होगा डीपोलराइजेशन, तो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से कैल्शियम निकल करके आ जाएगा बाहर। और ये कैल्शियम जैसे ही बाहर आया तो calcium level in sarcoplasmic, uh, in sarcoplasm, तो क्या होने वाला है बेटा? सार्कोप्लाज्म में जो कैल्शियम लेवल है ये कंपैरेटिवली क्या होगा? बढ़ जाएगा। तो अपन ने कहा कि सार्कोप्लाज्म में कैल्शियम लेवल क्या होने वाला है? बढ़ने वाला है। अब ये कैल्शियम बढ़ा तो करेगा क्या? ये कैल्शियम जाकर के बाइंड कर जाता है सब यूनिट ऑफ ट्रोपोनिन। तो किससे बाइंड कर रहा है बेटा? सब यूनिट ऑफ ट्रोपोनिन, ट्रोपोनिन के साथ जाकर के बाइंड कर जाता है। आप ध्यान दो, मैं एक भी ऐसा वर्ड नहीं कह रहा जो NCERT में ना हो। हम साफ शुद्ध NCERT की बात कर रहे हैं, एकदम NCERT के हिसाब से। बस मैं कोशिश कर रहा हूँ कि जो NCERT लंबे लंबे पैराग्राफ लिखे हैं वो पैराग्राफ तुम्हें आसानी से याद हो जाए, वो पैराग्राफ तुम्हें समझ में आए, तुम्हें रटने ना पड़े। बस हम इतनी कोशिश कर रहे हैं, बाकी हम NCERT के बाहर बिल्कुल कोई बात नहीं कर रहे हैं। तो देखिए, कैल्शियम ने बाइंड किसके साथ किया? Sub unit of troponin. Meanwhile आप मुझे बताएँ, यहाँ से जब सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम से कैल्शियम बाहर आया तो कैल्शियम का बाहर आना एक्टिव प्रोसेस थी या पैसिव? बताओ जरा कैसी प्रोसेस थी, वेदर इट वाज एक्टिव और पैसिव, जल्दी बताएँ फटाफट कमेंट बॉक्स में।
जल्दी बताओ फटाफट, मैं देख रहा हूँ। चलिए देखिए, जैसा अपन ने बात की कि कैल्शियम का यहाँ से बाहर आना पैसिव प्रोसेस ही चैनल्स के थ्रू बाहर आ जाता है। अब ये कैल्शियम जो बाहर आया, इसने आकर के ट्रोपोनिन के साथ बाइंड किया, रिजल्टेंट बच्चों ट्रोपोनिन की स्ट्रक्चर चेंज होगी। ट्रोपोनिन की स्ट्रक्चर चेंज होने पर ट्रोपोनिन का काम था कि ये ट्रोपो, अ, जो है एक्टिन की एक्टिव साइट को कवर करके रख रहा था एट रेस्टिंग स्टेट। यही तो एनसीईआरटी ने लिखा था कि at resting state a subunit of troponin mask the active site of actin. अब ये सब यूनिट ऑफ ट्रोपोनिन की स्ट्रक्चर तो गई बदल, बदल क्यों गई? क्योंकि इसने बाइंड कर लिया कैल्शियम से। तो कैल्शियम से बाइंड करने पर जो इसकी स्ट्रक्चर बदली, तो इस स्ट्रक्चर के बदलने की वजह से अब यहाँ पर क्या हुआ कि जो कैल्शियम ने यहाँ पर इस सब यूनिट के साथ बाइंड किया था, इसकी स्ट्रक्चर बदली, तो अब इसके बदलते ही एक्टिन की जो एक्टिव साइट है वो एक्सपोज हो गई कि नहीं? फिर से एनसीईआरटी को समझना, एनसीईआरटी ने क्या कहा? At resting state a subunit of troponin mask the active site of actin. अब भैया ट्रोपोनिन की स्ट्रक्चर तो बदल गई, तो जो मास्क करने वाला था यानी कि ढकने वाला था, वो ढकने वाले की ही स्ट्रक्चर बदल गई, तो एक्टिव साइट एक्सपोज हो गई कि नहीं? तो मैं लिख सकता हूँ ना, तो यहाँ मैं कहूँगा कि active site of actin is exposed. तो एक्टिन की जो एक्टिव साइट है वो अब यहाँ पर बच्चों क्या हो गया, एक्सपोज हो गई ना। तो एक्टिन की एक्टिव साइट अब यहाँ पर क्या हुआ, एक्सपोज हो गई। यानी कि कैल्शियम की वजह से चेंज किसमें आता है, थिन फिलामेंट या थिक फिलामेंट। तो आप हमेशा कहेंगे कि कैल्शियम की वजह से जो चेंज आता है वो आ रहा होता है किसके अंदर, थिन फिलामेंट में। क्या थिन फिलामेंट में जितने चेंजेस आते हैं उन चेंजेस के लिए आपको एटीपी की आवश्यकता है? नहीं, अभी तक एटीपी की कोई आवश्यकता नहीं है, कतई बिल्कुल जरूरत नहीं है। एटीपी की जरूरत अब पड़ेगी जब हम बात करेंगे थिक फिलामेंट के बारे में। पर पहले आप बताएँ, क्या थिन फिलामेंट वाली बात अपने को पल्ले पड़ रही है, समझ में आ रही है कि नहीं? बताओ जरा जल्दी से।
चलिए अब बढ़ते हैं फटाफट अपन आगे। आगे अगर हम बढ़ें तो अब अपने को बेटा बात करनी है कि थिक फिलामेंट में क्या-क्या चेंजेस आते हैं और कैसे चेंजेस आ रहे होते हैं। तो थिक फिलामेंट के चेंजेस को एक बार जरा देख लिया जाए। तो इसे समझने के लिए मैंने यहां पर हम एक डायग्राम बनाने वाले हैं, हम्म, और एक मिनट, हम्म, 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 हम्म। ये भी इस पे डायग्राम ठीक से नहीं बन पा रहा। देखिए यहां पे हम इस डायग्राम को जरा कुछ समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर मैं आपको समझाना क्या चाह रहा हूं। तो यहां पे मैं जो आपको समझाना चाह रहा हूं वो सिर्फ इतना है कि यहां पर आप इसे मान लो ये क्या है बेटा, जेड लाइन है। ये जो स्प्रिंग जैसा हमने बनाया ये हमारा थिन फिलामेंट है, और ये जो येलो कलर से मैंने बनाया ये हमारा थिक फिलामेंट है, ठीक। अब अगर आपको समझना है कि पूरे सार्कोमियर में क्या हो रहा है तो यहां पे आप एक मिरर रख दो और उसकी मिरर इमेज आप देखो उधर, तो पूरा आपको दिख जाएगा ना। जेड लाइन यहां दिखेगी, उधर की तरफ भी दिखेगी। फिर हमने कहा कि आपको थिक फिलामेंट इधर की तरफ भी दिखेगा, उधर भी दिखेगा, और ऐसे ही आपको थिन फिलामेंट भी दिखने वाला है। बीच में आपको एक जोन भी दिखाई दे जाएगी। तो बस आप ये मान लो कि यहां आपने मिरर रखा और पूरे सार्कोमियर का डायग्राम बन गया। अभी देखिए जो ये हमारा मायोसिन हेड है, इस मायोसिन हेड में अभी हमने कहा कि हमारे मायोसिन हेड के अंदर अभी यहां पे मौजूद है एटीपी। अभी इसके अंदर क्या है बच्चों, एटीपी मौजूद है। तो जब तक मायोसिन हेड में एटीपी रहेगा तब तक मायोसिन हेड is separate from actin. तो तब तक मायोसिन हेड क्या रहेगा बच्चों? ये सेपरेट रहेगा किससे? एक्टिन से। तो अपन ने कहा कि मायोसिन हेड एक्टिन से सेपरेट रहेगा। कब तक सेपरेट रहने वाला है? जब तक मायोसिन हेड के अंदर क्या मौजूद रहेगा? एटीपी। तब तक मायोसिन हेड जाकर के एक्टिन से बाइंड नहीं करेगा। अब क्या हुआ, इसमें जो मायोसिन एटीपेज था, मायोसिन एटीपेज ने इस एटीपी को तोड़ा। जब एटीपी को तोड़ा तो इसे कन्वर्ट कर दिया एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट में। कन्वर्ट किसमें किया? एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट के अंदर कन्वर्ट कर दिया। जब इसे कन्वर्ट किया एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट में, तो अब यहां पर हमने कहा कि जो एटीपी था, इस एटीपी को मायोसिन एटीपेज ने कन्वर्ट किसके अंदर किया? तो अपन ने कहा कन्वर्ट कर दिया एडीपी प्लस इनऑर्गेनिक फॉस्फेट में। तो एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट में टूटा, पर अभी ये एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट मायोसिन हेड के अंदर ही मौजूद है। ये एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट अभी मायोसिन हेड से बाहर नहीं गया है। इसीलिए आप देखिए, मैंने दिखाया है कि हेड के अंदर अभी एडीपी इनऑर्गेनिक फॉस्फेट है। जैसे ही ये एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट यहां पे बनेंगे तो इनके बनते ही अब यहां पे होंगे दो काम। पहला काम क्या होना है? तो पहला काम तो यह होगा कि मायोसिन हेड की जो स्ट्रक्चर है ये चेंज होगी, और ये कुछ ऐसे चेंज होगी कि अब ये जो मायोसिन हेड है ये जा करके बेटा बाइंड कर जाता है एक्टिन के साथ। तो मायोसिन हेड ने जाकर के अब बाइंड किससे कर लिया? एक्टिन से। इस टाइम पर भी इसके पास एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट है, ठीक। तो अपन ने कहा कि due to hydrolysis of ATP, तो अपन ने कहा कि हाइड्रोलाइसिस ऑफ एटीपी हुआ। यहां हमने कहा कि क्रॉस ब्रिज इज फॉर्म्ड। क्या बना? क्रॉस ब्रिज बन गया ना। जैसे ही यहां पर एटीपी का हाइड्रोलाइसिस हुआ तो एटीपी के हाइड्रोलाइसिस की वजह से फॉर्मेशन किसका हुआ? क्रॉस ब्रिज का फॉर्मेशन हुआ। क्रॉस ब्रिज का मतलब हुआ कि जब ये एक्टिन और मायोसिन आपस में मिलेंगे तो इनके मिलने पर जो कंपाउंड बनता है उसको बोलते हैं एक्टोमायोसिन। क्या बोलते हैं? एक्टोमायोसिन। पर ये नाम NCERT में नहीं है तो मैंने नाम लिखा भी नहीं है कि भाई एक्टोमायोसिन नाम की कोई चीज होती है। तो जब भी आपसे कहा जाएगा कि क्रॉस ब्रिज किसकी वजह से बनता है तो आप कहेंगे एटीपी के हाइड्रोलाइसिस से।
अब एटीपी के हाइड्रोलाइसिस में एनर्जी भी तो रिलीज होती है, वो जो एनर्जी रिलीज होगी वो एनर्जी कहां पे काम आएगी, तो उस एनर्जी के बारे में आप देखिए, वो जो एनर्जी यहां पर रिलीज हुई वो एनर्जी यहां पर बच्चों क्या करने वाली है कि वो इस मायोसिन की जो ये शॉर्ट आर्म थी ना, इसकी स्ट्रक्चर बदल देगी। स्ट्रक्चर जब चेंज होगी तो इसकी वजह से अब क्या होने वाला है, तो यहां पर आप देखो ये परिवर्तन आने वाला है। परिवर्तन क्या आ रहा है, तो उस परिवर्तन पर वैसे आपकी नजर पड़ गई होगी, अगर आपने अभी ध्यान नहीं दिया तो उसके बारे में जरा देख लेते हैं। अगर आप देखें तो जो चेंज आ रहा है वो ये है कि यहां पर due to hydrolysis of ATP हो क्या रहा है यहां पर बच्चों, हाइड्रोलाइसिस ऑफ एटीपी हो रहा है। आ, ये बोर्ड पता नहीं कुछ इशू क्रिएट कर रहा है थोड़ा सा, एक मिनट बच्चों मैं जरा देखता हूं कि भाई बोर्ड को कहां क्या दिक्कत परेशानी हो गई है। तो sorry for the interruption, board वापस से ठीक से काम करने लगा है। आ, चलिए, तो हमने यहां पर हम बात कर रहे थे बच्चों, जो वो अपन बात ये कर रहे थे कि यहां पे जो एटीपी का हाइड्रोलाइसिस हो रहा था, तो हमने कहा कि due to hydrolysis of ATP यहां पर अब एक प्रोसेस हुई जिसको हमने कहा स्लाइडिंग और रोटेशन, इसको अपन ने क्या कहा? स्लाइडिंग और रोटेशन अकर। तो क्या हो रहा है? स्लाइडिंग या रोटेशन हुई, तो इसकी वजह से क्या हो रहा है? स्लाइडिंग या रोटेशन हो रहा है। अब ये स्लाइडिंग या रोटेशन है क्या? तो इसमें अगर आप देखो, देखना ध्यान से, इधर जेड लाइन यहां, इधर जेड लाइन यहां, पहले ये जेड लाइन यहां थी तो दूसरी वाली जेड लाइन यहां थी। इधर क्या हुआ कि एक्टिन, पहले मायोसिन ने जाकर के एक्टिन के साथ जुड़ा, ये मायोसिन, ठीक, अपन कुछ ऐसे मान लेते हैं, ये मायोसिन, ये एक्टिन, मायोसिन जाकर के एक्टिन के साथ जुड़ा, जुड़ने के बाद फिर मायोसिन ने इसे खींचा अंदर की तरफ। किसने खींचा? मायोसिन ने। किसे खींचा? एक्टिन को। तो मायोसिन ने एक्टिन को अंदर की तरफ खींचा। जब मायोसिन ने एक्टिन को अंदर की तरफ खींचा तो एक्टिन से कौन जुड़ा है? जेड लाइन। तो ये जेड लाइन भी कहां आएगी? अंदर की तरफ। जेड लाइन कहां आने वाली है? अंदर की तरफ आने वाली है। तो आपने कहा कि जेड लाइन अंदर की तरफ आएगी। ये जो स्लाइडिंग या रोटेशन हो रहा है, तो इस स्लाइडिंग या रोटेशन की वजह से क्या होगा? अब आप मुझे बताते जाएंगे। यहां पर सार्कोमियर की जो लेंथ है ये बेटा घटेगी, बढ़ेगी या सेम रह जाएगी? बताओ जल्दी से। यहां पर लेंथ ऑफ सार्कोमियर में क्या चेंज आने वाला है? जल्दी से बताएं, फटाफट बताओ क्या चेंज आने वाला है। लेंथ ऑफ सार्कोमियर यहां पर क्या होने वाला है? कम। क्यों होगा लेंथ ऑफ सार्कोमियर कम? समझते जाएंगे जरा इस बात को। फटाफट मैं NCERT के डायग्राम से ही आपको समझाता जाता हूं। देखो ये वाला जो डायग्राम था, इधर क्या हुआ? ये मायोसिन हेड, ये क्या हुआ बच्चों? देखो मायोसिन हेड ये, ये जाकर के जुड़ा इसके साथ, जुड़ गया ना। जब ये इसके साथ जुड़ा तो इसने खींचा कहां? अंदर की तरफ। इसकी मिरर इमेज हमने बनाई इधर, ये यहां जुड़ा, इसने इसे कहां खींचा? अंदर की तरफ। ये वाली जेड लाइन कहां गई? अंदर। ये वाली जेड लाइन कहां गई? अंदर। दोनों जेड लाइन गई अंदर, तो सार्कोमियर हुआ छोटा। क्या होने वाला है? सार्कोमियर छोटा हो जाएगा। तो हमने कहा कि यहां पर सार्कोमियर की जो लेंथ है वो कंपैरेटिवली क्या होने वाली है? कम। तो अपन ने कहा कि लेंथ ऑफ सार्कोमियर यहां क्या होगा? घट जाएगी। अगला बताएंगे, बताओ जरा मुझे, यहां लेंथ ऑफ ए बैंड, ए बैंड जो है उसकी लेंथ में क्या चेंज आने वाला है, बताए जरा। ए बैंड की लेंथ में क्या चेंज आएगा? फिर से जरा एक बार डायग्राम देख लो भाई, और इसी डायग्राम में सोच करके बताना। तो देखो ए बैंड किसकी लंबाई थी? थिक फिलामेंट की लंबाई है ना। मैंने क्या कहा था कि किसी भी फिलामेंट की लंबाई कम करना पाप है, और ये पाप नहीं करना है अपने को। तो मतलब कि क्या हम ए बैंड की लंबाई कम कर सकते हैं? नहीं। तो हम क्या कहेंगे कि साहब जो लेंथ ऑफ ए बैंड है वो चेंज होगा क्या? नहीं। तो हमने कहा कि लेंथ ऑफ ए बैंड क्या रहने वाला है? Unchanged. In the same fashion आप मुझे बताएँ, सो, अपन ने कहा कि लेंथ ऑफ ए बैंड बच्चों क्या रहने वाला है? Change. Length of A band sorry unchange रहेगा, ठीक। अब अपन ने कहा कि length of A band unchange रहेगा। उसके अलावा अगली बात आती है कि जो लेंथ ऑफ आई बैंड है उसमें कहां चेंज आने वाला है। तो हम जरा देखते हैं कि लेंथ ऑफ आई बैंड में क्या चेंज आएगा। तो बताओ लेंथ ऑफ आई बैंड कम होगा, अनचेंज रहेगा या बढ़ जाएगी? तो बताओ जरा आई बैंड में क्या चेंज आएगा। तो आई बैंड की लंबाई क्या होने वाली है? कम। क्यों कम होने वाली है? याद करो आई बैंड जेड लाइन के दोनों तरफ वो स्पेस था जहां पे थिक फिलामेंट नहीं पाया जाता। तो आई बैंड किसी फिलामेंट की लंबाई तो नहीं है, तो इसलिए क्या होगा कि आई बैंड की लेंथ यहां पर क्या होने वाली है? कम। फिर आपने कहा कि लेंथ ऑफ आई बैंड कम हो जाएगा। लेंथ ऑफ आई बैंड के अलावा हम देखें लेंथ ऑफ एच जोन, यहां लेंथ ऑफ एच जोन घटेगी बढ़ेगी या सेम? तो लेंथ ऑफ एच जोन भी यहां क्या होने वाला है? कम। लेंथ ऑफ एच जोन क्या रह जाएगा? कम। अब ये तो हुआ कि अगर अपन रटें तो हम ऐसे रटें, अगर रटना ही है तो मैं और आसान बना देता हूं तुम्हारे लिए कि तुम और आसानी से याद कर लो। तो याद ये करना कि मसल कॉन्ट्रेक्शन में जो अपन याद करेंगे वो हम याद ये करेंगे कि मसल कॉन्ट्रेक्शन में लेंथ ऑफ फिलामेंट और ए बैंड के अलावा सब कम। क्या याद किया? मसल कॉन्ट्रेक्शन में लेंथ ऑफ फिलामेंट और ए बैंड के अलावा सब कम हो जाता है, ये याद करेंगे। ध्यान देना, यहाँ कायदे से तो अगर मैं बात करूँ तो मसल में एक जोन ऑफ ओवरलैप भी होता है जो बढ़ता है, पर मैं सिर्फ और सिर्फ उतनी ही चीजों की बात कर रहा हूँ जितनी चीजें NCERT के अंदर दी हैं, और ये चीजें NCERT में मेंशन्ड है। तो NCERT के हिसाब से हमने अपने लिए एक शॉर्टकट तरीका बनाया कि जब मसल कॉन्ट्रेक्शन हो रहा है तो मसल कॉन्ट्रेक्शन के टाइम पे सब कुछ कम हो जाएगा, किसे छोड़ करके लेंथ ऑफ फिलामेंट नहीं बदलनी चाहिए और ए बैंड नहीं बदलेगा। तो जो एटीपी का हाइड्रोलाइसिस हुआ उसकी वजह से काम कितने हुए? दो। पहला काम क्या हुआ इसकी वजह से? तो पहला काम था कि साहब यहाँ पे क्रॉस ब्रिज का फॉर्मेशन हुआ। दूसरा काम क्या हुआ? स्लाइडिंग या रोटेशन हुआ। ये स्लाइडिंग या रोटेशन के बाद फिर यहाँ पर अब अगला काम जो होना है वो अगला देखिए अब क्या होगा कि ये जो आपका मायोसिन हेड है, अब इस मायोसिन हेड से एटीपी या एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट चले जाते हैं बाहर। मतलब इससे अब क्या होगा कि एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट कहाँ जाने वाले हैं बच्चों? बाहर जाएँगे। तो अपन ने कहा कि यहाँ से एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट, देखो यहाँ मैंने एरो दिखाया बाहर की तरफ कि एडीपी और इनऑर्गेनिक फॉस्फेट कहाँ गए? बाहर। जैसे ही ये बाहर जाते हैं तो इनके बाहर जाते ही अब यहाँ पर क्या होगा कि फर्दर स्लाइडिंग या रोटेशन स्टॉप हो गया। तो फर्दर स्लाइडिंग या रोटेशन ये क्या हो गया बच्चों? स्टॉप। तो हमने कहा कि फर्दर स्लाइडिंग या रोटेशन होना यहाँ पर बंद हो गया। अब हमने कहा कि अगला काम क्या होगा, तो अब साहब एक नई एटीपी आकर के बाइंड करेगी। जब नई एटीपी आकर के बाइंड करेगी तो उसकी वजह से क्रॉस ब्रिज क्या होगा? टूट जाएगा। तो हमने कहा कि यार new ATP binds and cross bridge is broken.
और अब क्या होगा, क्रॉस ब्रिज क्या हो, जा, हो जाने वाला है बच्चों, टूट जाएगा। तो नई एटीपी ने आकर के बाइंड किया और नए एटीपी के बाइंड करते ही यहाँ पर क्रॉस ब्रिज क्या हुआ, टूटा। देखो पूरी कहानी को आसान भाषा में कम शब्दों में समझने के लिए तुम ये मान लो मेरा जो हाथ है ये मायोसिन हेड है, ठीक। हमें एक कुएँ से पानी निकालना है बाल्टी से। हमने बाल्टी में एक रस्सी बांधी और बाल्टी को हमने कुएँ में डाल दिया, पानी भर लिया उसके अंदर, अब हमें बाहर निकालना है। तो मेरे हाथ क्या है, मायोसिन। रस्सी जो है वो थिन फिलामेंट यानी कि एक्टिन फिलामेंट है। मेरा हाथ अभी ऐसे है, क्या मैं अभी रस्सी पकड़ सकता हूँ? नहीं, अभी मेरे हाथ में एटीपी है, ठीक। इसमें मौजूद एटीपी टूटी, एडीपी इनऑर्गेनिक फॉस्फेट बना, इसी के अंदर अभी है। इसने जाकर के पकड़ा और पकड़ने के बाद ये जैसे ही पकड़ा तो क्या बना, क्रॉस ब्रिज बना ना। मेरा हाथ और रस्सी दोनों के बीच में क्या बना, क्रॉस ब्रिज। दूसरा क्या हुआ, स्लाइडिंग या रोटेशन। रस्सी बोले तो जेड लाइन, वो जो बाल्टी है वो क्या है, जेड लाइन, और मैं क्या हूँ, एम लाइन। तो इधर क्या हुआ, मैंने जेड लाइन को एम लाइन की तरफ खींचा, पर एक बार इतना काम हुआ ना। ये दूसरा मायोसिन, ठीक, वही मायोसिन के अंदर कई सारे मीरोमायोसिन थे, ये दूसरा मीरोमायोसिन, इस मीरोमायोसिन ने जाकर के यहाँ पे अभी इसके अंदर एटीपी है, इसका एटीपी टूटा, एडीपी इनऑर्गेनिक फॉस्फेट बना, एडीपी इनऑर्गेनिक फॉस्फेट बनते ही इसने क्रॉस ब्रिज बनाया। मीनवाइल यहाँ क्या हुआ, एडीपी इनऑर्गेनिक फॉस्फेट बाहर निकला, तो फर्दर स्लाइडिंग या रोटेशन बंद। स्लाइडिंग या रोटेशन बंद होने के बाद यहाँ से स्लाइडिंग या रोटेशन हुआ। इस वाले हाथ ने क्या किया, एक नया एटीपी आया, नए एटीपी के आते ही अब ये हाथ वापस से सीधा हो गया। तो मतलब इसके बारे में पहले बात करें तो मैंने क्या कहा, अभी क्या है इसके अंदर, एटीपी पकड़ा, यानी कि अभी क्या है, एडीपी इनऑर्गेनिक फॉस्फेट। प्रोसेस को क्या कहा, क्रॉस ब्रिज फॉर्मेशन। खींचा, क्या कहा इसे, स्लाइडिंग या रोटेशन। अभी इसमें क्या है, ADP inorganic phosphate. ADP inorganic phosphate बाहर गया, तो इसके बाहर जाने पर फर्दर स्लाइडिंग बंद, फर्दर स्लाइडिंग बंद हो जाएगी। फिर क्या किया, दूसरा वाला मीरोमायोसिन, इसने इसे पकड़ा, इधर पकड़ने के बाद जब इसने पकड़ लिया है तो इधर आकर के क्या हुआ, एक नया एटीपी आकर के बाइंड किया। नए एटीपी के यहाँ बाइंड करने की वजह से अब ये हाथ क्या हुआ, सीधा हो गया फिर से, यानी कि अब ये एक्टिन के साथ नहीं जुड़ सकता। तो आप अपने साथ यही एक्सपेरिमेंट थोड़ी देर करके देखें दो चार बार, आपको खुद ब खुद अपने आप कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा कि मसल कॉन्ट्रेक्शन होता कैसे है। तो यहाँ पे जो भी ये कॉन्ट्रेक्शन हो रहा था इसको अभी अपन ने समझा।
अब यहाँ पर हम एक बात देखते हैं कि भाई एनसीईआरटी हमें डायग्राम से क्या बात कैसे समझाना चाहती है। तो अब यहाँ देखिए, एनसीईआरटी यहाँ पर आपको जो चीजें समझाना चाह रही है उसमें हम कहानी शुरू करते हैं यहाँ से, ठीक। अभी इसके अंदर क्या मौजूद है बेटा? एटीपी है। आप देखो तीन ट्रायंगल दिखाए हैं, तीनों ट्रायंगल रिप्रेजेंट किसे कर रहे हैं? आ, एक एक फॉस्फेट को, यानी कि एटीपी अभी इसके अंदर है। अब यहाँ पर क्या हुआ, जाकर के एटीपी का हाइड्रोलाइसिस हुआ, मतलब यहाँ आपको क्या दिख रहा है, एटीपी का हाइड्रोलाइसिस हुआ, और एटीपी हाइड्रोलाइसिस की वजह से क्या हुआ, क्रॉस ब्रिज का फॉर्मेशन हुआ। ध्यान दो, जब क्रॉस ब्रिज बना तो दो फॉस्फेट साथ में है, एक अलग है, मतलब एडीपी है, इनऑर्गेनिक फॉस्फेट है। क्या बना, Cross bridge. Cross bridge formation के साथ इसकी वजह से ही क्या होने वाला है, स्लाइडिंग या रोटेशन होता है। तो स्लाइडिंग या रोटेशन जब होगा तो स्लाइडिंग या रोटेशन किसकी वजह से हो रहा है, एटीपी के हाइड्रोलाइसिस की वजह से। जब एक बार स्लाइडिंग या रोटेशन हो जाता है, थ्योरी पढ़ना एनसीईआरटी के अच्छे से, जब एक बार स्लाइडिंग या रोटेशन हो जाता है तो उसके बाद स्लाइडिंग या रोटेशन बंद कब होगा, जब एडीपी इनऑर्गेनिक फॉस्फेट कहाँ चले जाएँगे, बाहर। पर क्या अभी क्रॉस ब्रिज टूटा? नहीं। क्रॉस ब्रिज टूटने के लिए एक नए एटीपी का यहाँ आकर के बाइंड करना जरूरी है। तो इस तरीके से हमने समझा कि एनसीईआरटी इस डायग्राम के अंदर हमें क्या बात समझाना चाहती है। जब हमें एनसीईआरटी का ये डायग्राम अगर समझ में आ जाता है कि एनसीईआरटी इस डायग्राम के अंदर हमें क्या समझाना चाहती है, तो ऑब्वियसली अब हम आगे बात कर सकते हैं। तो देखो, यही पूरी कहानी कंटिन्यू रहेगी, लगातार चलती रहेगी जब तक कि मसल में मैक्सिमम कॉन्ट्रेक्शन नहीं हो जाता। अब मैक्सिमम कॉन्ट्रेक्शन के बाद बात आती है कि अब मसल रिलैक्स कैसे करेगी, तो उस रिलैक्सेशन के बारे में देखें। तो अब देखिए फर्दर क्या होगा कि जो मोटर सिग्नल है जो किससे आ रहा था, सीएनएस से, तो सीएनएस से आने वाला मोटर सिग्नल क्या हो जाता है बच्चों, स्टॉप। तो सीएनएस से आने वाला मोटर सिग्नल यहाँ पे क्या हुआ, स्टॉप हो गया। अब सीएनएस से कोई मोटर सिग्नल नहीं आ रहा। जब सीएनएस से कोई मोटर सिग्नल नहीं आ रहा तो इस मोटर सिग्नल के ना आने की वजह से अब यहाँ पर क्या होगा कि release of acetylcholine at neuromuscular junction ये भी स्टॉप हो गया। जब एसिटाइल कोलिन का रिलीज नहीं हो रहा होगा तो अब उस टाइम पे जो सार्कोलेमा है, ये सार्कोलेमा किसमें चली जाएगी बच्चों? रीपोल में। तो सार्कोलेमा किसके अंदर चली गई? रिपोलराइजेशन में। जो सार्कोलेमा अभी तक डीपोलराइजेशन में थी वही सार्कोलेमा अब किसमें चली गई? रिपोलराइजेशन में। और सार्कोलेमा का जब रिपोलराइजेशन होगा तो इस सार्कोलेमा के रिपोलराइजेशन की वजह से release of calcium from sarcoplasmic reticulum to sarcoplasm, ये क्या होने वाला है बच्चों? स्टॉप। तो release of calcium from sarcoplasmic reticulum to sarcoplasm, ये क्या हो जाएगा? स्टॉप हो जाएगा। अब फर्दर ये बंद हो जाता है। जब ये कैल्शियम का रिलीज सार्कोप्लाज्म से सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में नहीं होगा, so now calcium is pumped back. Calcium को क्या किया जाएगा बच्चों? वापस से पंप किया जाएगा टू सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम। टर्म पर ध्यान देना, कहा कि पंप्ड बैक यानी कि पंप चलेगा। अगर यहां पंप काम करेगा तो क्या एनर्जी लगेगी? हाँ, मतलब कि मसल कॉन्ट्रेक्शन में एनर्जी लगी थी, हाँ, क्योंकि क्रॉस ब्रिज फॉर्मेशन के लिए आपको एटीपी हाइड्रोलाइसिस करना था। क्या मसल रिलैक्सेशन पैसिव प्रोसेस है? नहीं, मसल रिलैक्सेशन में कैल्शियम को वापस से भेजने के लिए आपको पंप की जरूरत पड़ती है और पंप बिना एनर्जी के काम नहीं करते हैं। जब ये कैल्शियम वापस से चला जाएगा सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में, तो अब क्या होगा कि कैल्शियम लेवल इन सार्कोप्लाज्म, ये बच्चों क्या हो जाने वाला है? कम। तो सार्कोप्लाज्म में कैल्शियम लेवल क्या हो जाएगा? कम। तो हमने कहा कि सार्कोप्लाज्म में आ, पूरा बेटा अगर कहीं लास्ट स्टेप में अगर कहीं कोई दिक्कत रह गई तो आप एक बार मुझे अलग से बता देना, तो मैं उसे बाद में क्लियर कर दूंगा। अभी अपन एक बार जरा समझ लेते हैं। देखिए, अपन ने कहा कि कैल्शियम लेवल सार्कोप्लाज्म में कम होने वाला है। जैसे ही कैल्शियम लेवल कम होगा तो इसके कम होते ही स्ट्रक्चर ऑफ ट्रोपोनिन will be back to normal. तो ट्रोपोनिन की स्ट्रक्चर तो क्या हुआ, नॉर्मल। और ये जो ट्रोपोनिन था यही तो मास्क कर रहा था एक्टिव साइट को, तो ट्रोपोनिन क्या करेगा, ये मास्क कर देगा एक्टिव साइट ऑफ एक्टिन को। तो इसने क्या किया, एक्टिन की एक्टिव साइट को मास्क कर दिया या एक्टिन की एक्टिव साइट को कवर कर दिया। तो एक्टिन की एक्टिव साइट को मास्क करना या कवर कर देना, ये काम किसने किया, ट्रोपोनिन ने। और एक्टिन की जो एक्टिव साइट यानी कि मायोसिन बाइंडिंग साइट थी, जब बेटा उसी को कवर कर लिया तो अब मायोसिन बाइंड कहां करेगा, और बाइंड नहीं कर पाएगा तो क्या फर्दर मसल कॉन्ट्रेक्शन होगा? नहीं, यानी कि मसल का क्या हो जाएगा, रिलैक्सेशन। तो मुझे आप बताएं, क्या मसल कॉन्ट्रेक्शन और मसल रिलैक्सेशन दोनों एक्टिव प्रोसेस हुए? तो हम कहेंगे हाँ, क्योंकि मसल कॉन्ट्रेक्शन में एटीपी हाइड्रोलाइसिस आपको चाहिए क्रॉस ब्रिज फॉर्मेशन के लिए, और रिलैक्सेशन में आपको कैल्शियम को पंप करने के लिए एनर्जी चाहिए। तो दोनों प्रोसेस एक्टिव हैं। कोरिलेट करें ब्रीदिंग चैप्टर के साथ। Breathing and exchange of gases में एनसीईआरटी कहती है कि इनहेलेशन एक्टिव प्रोसेस है क्योंकि इसमें मसल कॉन्ट्रेक्शन होता है, जबकि एक्सहेलेशन पैसिव प्रोसेस है क्योंकि इसके अंदर मसल रिलैक्सेशन होता है। पर यहां तो हम कहानी उल्टी ही पढ़ रहे हैं, यहां पढ़ रहे हैं कि भाई रिलैक्सेशन भी एक्टिव प्रोसेस है। तो ध्यान दें, वहां जब एनसीईआरटी ने एक्टिव और पैसिव डिफाइन किया है तो वहां एनसीईआरटी ने डिफाइन करते टाइम एनर्जी की बात नहीं की है, वहां एनसीईआरटी ने सिर्फ यह बात की है कि क्या इसमें मसल कॉन्ट्रेक्शन हो रहा है या नहीं, उसके बेसिस पर। दूसरा, आप एनसीईआरटी का तरीका समझें। एनसीईआरटी जनरली करती है कि जो भी चैप्टर्स आपको पहले पढ़ा चुकी है उनके बारे में समराइज्ड आपको आगे के चैप्टर्स में बताती है, या आगे के चैप्टर में अगर कोई चीज डिटेल में पढ़ाई जाने वाली है तो उसके बारे में बस थोड़ा बहुत हिंट पहले के चैप्टर्स में दे दिया। तो एनसीईआरटी ने वहां पर एक्टिव और पैसिव जो लिखा है ब्रीदिंग वाले चैप्टर में, वो सिर्फ मसल कॉन्ट्रेक्शन को ध्यान में रखते हुए लिखा है, एनर्जी को ध्यान में रखते हुए नहीं लिखा। यहां जब एनर्जी आपको समझाई है तो फिर आपको बताया है कि कॉन्ट्रेक्शन भी एक्टिव प्रोसेस है और रिलैक्सेशन भी एक्टिव प्रोसेस ही होती है। तो क्या बच्चों अपने को मसल कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन की जो मैकेनिज्म है वो समझ में आ जाती है? अगर आती है तो हम फटाफट रेड और व्हाइट मसल फाइबर्स के बारे में बात कर लेते हैं। मैं तब तक एक बार देखता हूं किसी बच्चे को कहीं कोई डाउट।
देखिए एक बार इसे फिर वापस से देखते हैं। अपन ने कहा कि सीएनएस से मोटर सिग्नल आना बंद। जब सीएनएस से मोटर सिग्नल नहीं आ रही तो इसकी वजह से न्यूरोमस्कुलर जंक्शन पे एसिटाइलकोलिन का रिलीज भी बंद। अब जो सार्कोलेमा है वो किसमें चली जाएगी? रिपोलराइजेशन में। सार्कोलेमा में रिपोलराइजेशन होते ही कैल्शियम क्या होगा कि, अ, जो सार-, अ, जो कैल्शियम यहाँ पे था सार्कोप्लाज्म में, वो पंप करके वापस से कहाँ भेज दिया जाएगा? सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में। जब अगर सार्कोप्लाज्म के अंदर कैल्शियम कम हो जाएगा तो कैल्शियम ही तो वो चाबी थी जो कि ट्रोपोनिन को हटाई थी एक्टिव की एक्टिव साइट से, और कैल्शियम रही नहीं। जब कैल्शियम नहीं है तो ट्रोपोनिन आकर के फिर से एक्टिन की एक्टिव साइट को ढक देगा, और एक्टिन की एक्टिव साइट को आकर के इसने ढक दिया तो क्या मायोसिन यहाँ बाइंड कर पाएगा? नहीं, मायोसिन अब यहाँ पर बाइंड नहीं कर पाएगा। अब देखिए आगे, एनसीईआरटी बेटा एक और चीज की बात करती है रेड और व्हाइट मसल फाइबर्स के बारे में। तो वो जो रेड और व्हाइट मसल फाइबर्स वाली कहानी है वो भी अपन एक बार देख लेते हैं। तो हमारे पास जो स्केलेटल मसल है ये दो तरीके की होती हैं। The one is called as red muscle fibre and other is called as white muscle fibre. तो ये कितने टाइप का होता है? दो, रेड और व्हाइट मसल फाइबर। देखिए व्हाइट अपने आप में कोई कलर तो है नहीं, रेड तो कलर है, और कलर है तो मतलब कोई ना कोई पिगमेंट है। पिगमेंट यहाँ मसल में कौन होता है? मायोग्लोबिन। तो यानी कि रेड मसल फाइबर में कौन पाया जाना चाहिए? मायोग्लोबिन। और जबकि यहाँ पर व्हाइट के अंदर मायोग्लोबिन शुड बी एब्सेंट, तो मायोग्लोबिन इसके अंदर क्या रहेगा? एब्सेंट। अब देखो मायोग्लोबिन आप जानते हैं कि ऑक्सीजन के साथ बाइंड करने में मदद करता है। जैसे हमारे अंदर ब्लड में हीमोग्लोबिन है, वैसे मसल के पास मायोग्लोबिन है। तो मायोग्लोबिन बाइंड किसके साथ करता है? ऑक्सीजन के साथ। इसका मतलब हुआ कि रेड मसल फाइबर के पास ऑक्सीजन ज्यादा, जिसके पास ऑक्सीजन होगी ज्यादा उसमें रेस्पिरेशन कैसा होगा? एरोबिक या एनारोबिक? तो ऑब्वियसली एरोबिक होना चाहिए। यानी कि यहाँ पर जो रेस्पिरेशन है वो मेनली कैसा हो रहा होगा? Aerobic respiration.
जबकि व्हाइट के अंदर जो रेस्पिरेशन होगा ये कैसा रहेगा बच्चों? एन एरोबिक रेस्पिरेशन होगा। तो एरोबिक रेस्पिरेशन हुआ जबकि आपने बात की रेड के बारे में, और एनारोबिक जबकि आपने बात की किसके बारे में? व्हाइट के बारे में। देखो जब एनारोबिक रेस्पिरेशन होता है तो फॉर्मेशन होता है बच्चों लैक्टिक एसिड का, मतलब जो पायरुविक एसिड बनता है ना वो बाद में जाकर के कन्वर्ट होता है लैक्टिक एसिड में। And lactic acid is responsible for muscle fatigue. किसके लिए जिम्मेदार है? मसल फटीग के लिए। तो अगर यहाँ एरोबिक रेस्पिरेशन हो रहा है तो मतलब लैक्टिक एसिड कम बनेगा। अगर लैक्टिक एसिड कम बनेगा तो यहाँ पर जो फटीग है ये कंपैरेटिवली डिलेड रहेगा, यानी कि फटीग उतना जल्दी यहाँ पर नहीं आएगा। जबकि यहाँ हमने कहा कि दे सून गेट फटीग्ड, इनके अंदर फटीग कंपैरेटिवली क्या होगा? जल्दी आ जाएगा। तो हमने कहा कि फटीग जल्दी कहाँ आता है? व्हाइट के अंदर। अगला देखिए, आपने जब एरोबिक एनारोबिक रेस्पिरेशन की बात की तो आप इसे माइटोकॉन्ड्रिया से भी जोड़ सकते हैं कि रेड के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर ज्यादा होगा। भाई माइटोकॉन्ड्रिया की जरूरत आपको केवल एरोबिक रेस्पिरेशन में ही होती है ना, एनारोबिक में तो जो ग्लाइकोलाइसिस है वो तो साइटोप्लाज्म में हो जाएगा। तो इसका मतलब हुआ कि माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर यहाँ पर कंपैरेटिवली क्या रहने वाला है? कम। तो हमने कहा कि माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर कम होगा किसके अंदर? व्हाइट में, जबकि रेड के अंदर ज्यादा। अब देखो एक सेल है, सेल के अंदर का स्पेस है, तुम चाहे उसमें मायोग्लोबिन और माइटोकॉन्ड्रिया भर लो या उसके अंदर सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम भर लो, इच्छा तुम्हारी है। रेड वाले ने कहा कि हमें साहब मायोग्लोबिन चाहिए, तो फिर आ, हमने कहा कि ठीक है सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कम मिलेगा। रेड ने कहा ठीक है। तो हमने ऐसे करके कोरिलेट किया कि यहाँ पर सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कम डेवलप्ड होगा, तो इसके पास सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम कंपैरेटिवली क्या पाया जाएगा बच्चों? कम। जबकि वहीं पर व्हाइट में हमने कहा कि यहाँ पर जो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम है ये कंपैरेटिवली क्या रहेगा बच्चों? ज्यादा होगा। तो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम यहाँ पर कंपैरेटिवली ज्यादा। Now sarcoplasmic reticulum can be correlated to calcium. तो इसका मतलब क्या हुआ कि यहाँ कैल्शियम सप्लाई कम, यहाँ पे ज्यादा। इसका मतलब है कि यहाँ जो कॉन्ट्रेक्शन होंगे वो कंपैरेटिवली काफी ज्यादा क्विक होंगे।
और जबकि वहीं पर जब हम इधर बात करते हैं रेड में, तो यहाँ पर जो कॉन्ट्रेक्शंस हैं ये कंपैरेटिवली कैसे रहेंगे, स्लो। मतलब कि अब आपको रेड मसल फाइबर तो ऐसी जगहों पर चाहिए जहाँ पर आपको कॉन्ट्रेक्शन भले धीमे हो पर ज्यादा लंबे टाइम तक काम कर पाए। फॉर एग्जाम्पल जैसे बैक मसल, मान लो हम जितने टाइम तक हम सीधे बैठे हैं, खड़े हैं, तो हमारा जो पूरा बॉडी पोस्चर है वो बैक मसल मेंटेन कर रही है। बॉडी में सबसे ज्यादा MUSCLES हमारी पीठ में ही पाई जाती हैं, तो यहाँ की जो MUSCLES हैं वो रेड मसल फाइबर हुए। वहीं पर आईलिड की जो MUSCLES हैं, आईलिड की MUSCLES को एक बार कॉन्ट्रैक्ट किया फिर रिलैक्स करने के लिए अच्छा खासा टाइम मिलता है, तो यहाँ मसल फाइबर कैसे होंगे, वाइट। मान लो एक माइग्रेटरी बर्ड है जिसको सैकड़ों किलोमीटर, सैकड़ों मील उड़ करके जाना है, उसमें रेड मसल फाइबर होने चाहिए। वहीं स्पैरो जैसी कोई, गौरैया जैसी कोई छोटी बर्ड है जो एक बार में यहाँ से वहाँ, वहाँ से वहाँ, बस ऐसे ही उसको उड़ना है, तो उसके अंदर व्हाइट मसल फाइबर होने चाहिए। यानी कि the whole thing depends on the requirement. फिर से आप NCERT की लाइन याद रखेंगे, structure of the cell depends on function, यानी कि मेन बात क्या होती है, फंक्शन, स्ट्रक्चर नहीं। तो बच्चों मसल वाले पार्ट में हमें यहाँ तक पढ़ना था। अब इसके आगे का जो पोर्शन आता है चैप्टर में वो आता है आपका स्केलेटन का। ऐसे ही one shot में मैं अगला टॉपिक आपको कौन सा कराऊं वो सारी चीजें आप मुझे कमेंट बॉक्स के अंदर बता सकते हैं। हालाँकि हमारी टीम कमेंट बॉक्स देखेगी, साथ में मैं भी इंडिविजुअली कोशिश करूँगा कि थोड़ा बहुत तो देखूँ जितना समय मिल पाए। साथ में अगर आपको ये वीडियो, ये लेक्चर, ये एफर्ट्स अगर ठीक लगे हों तो आप हमारे वीडियो को फर्दर लाइक करें, शेयर करें, आप हमारे वीडियो को आगे सब्सक्राइब, अ, जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने जो भी नियर एंड डियर वन या आपके जो कलीग्स, आपके फ्रेंड्स हैं, अपने फ्रेंड्स को भी इन सारी चीज़ों के बारे में बताएँ जिससे कि उनको भी बेनिफिट हो। तो आज के वीडियो के लिए अभी इतना।